Hello Friends, फिर से आपका स्वागत है एक नए लेक्चर में। कुछ बातें हमेशा की तरह कि ये जो हम लेक्चर आपको कंडक्ट करवा रहे हैं यह एग्ज़ाम के ठीक पहले ज़रूर आपको देखना है। यह लेक्चर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा एग्ज़ाम से ठीक पहले। इस लेक्चर को हम 100% नहीं मान सकते। इस लेक्चर में कोई भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं किए जाएंगे, नई स्टॉक मार्केट की आपको बातें बताई जाएगी और नहीं आपको डेरिवेशन और लॉजिकल एनालिसिस जो हम क्लास में करके देते हैं वो बताई जाएगी। तो इस लेक्चर में क्या बताई जाएगी? इस लेक्चर में आपको सारे कॉन्सेप्ट्स जितने भी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में है उसका एक क्विक रिव्यू करवाया जाएगा, फॉर्मुलेस को रीड करवाया जाएगा, फॉर्मुलेस के साथ उसका क्या रिलेशन है वो बताया जाएगा, ताकि एग्जाम में जब आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें तो आपको ये सारे कॉन्सेप्ट्स हूबहू लग जाएं। सो ये सोच बिल्कुल जरूरी है क्लास शुरू करने से पहले, क्योंकि यही मेरा मानना है कि आपने एक बार पूरा रिवीजन अच्छे से पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का कर लिया है एंड तब आप ये लेक्चर कर रहे हैं। फाइन, अगर आपने अभी तक रिवीजन नहीं किया है अपने पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का, मेन लेक्चर्स का, सारे क्वेश्चन, सारे कॉन्सेप्ट्स, कहीं से भी आपने क्लास लिया हो, किसी भी टीचर से आपने क्लास लिया हो, बस आपका एक रिवीजन मस्ट है इस लेक्चर को सुनने से पहले। सो I hope ये सारे असम्पशंस आपको पता होंगे। आइए शुरू करते हैं। आपको स्क्रीन से ही पता चल चुका होगा कि हम किस चैप्टर को आज रिवाइज कराने वाले हैं। हम रिवाइज कराने वाले हैं पोर्टफोलियो मैनेजमेंट चैप्टर को। Yes friend, portfolio management chapter और portfolio management chapter is a very very interesting chapter और ये बिल्कुल स्टॉक मार्केट से बिल्कुल ये लिंक्ड करता हुआ चैप्टर है। अपनी मेन क्लास में तो मैंने आपको एक एक personalities like Rakesh Jhunjhunwala, mister Warren Buffett, mister Ramdev Agarwal, इन सब के हमने पोर्टफोलियो को रिसर्च किया, एनालाइज करवाया और आपको प्रैक्टिकली एग्जाम के क्वेश्चंस भी करवाए। आइए हम शुरू करते हैं इसका क्विक रिवीजन पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के कॉन्सेप्ट का। आइए सर, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सबसे पहले समझते हैं पोर्टफोलियो क्या होता है। पोर्टफोलियो मतलब होता है कॉम्बिनेशन ऑफ सिक्योरिटीज। मतलब इस चैप्टर में हमें यह बताया जाएगा कि अगर हम एक से ज्यादा सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करेंगे तो हमारा रिस्क और रिटर्न क्या होगा। इस चैप्टर का दूसरा नाम है रिस्क एंड रिटर्न। बहुत जगह इस चैप्टर को रिस्क एंड रिटर्न नाम से भी जाना जाता है। हम क्या करने वाले हैं, हम इस चैप्टर में हर एक सिक्योरिटी की रिस्क और रिटर्न को एनालाइज करने वाले हैं। हम यह देखने वाले हैं कि अगर हम पोर्टफोलियो बनाते हैं तो हमें क्या फायदा होता है या क्या नुकसान होता है, पोर्टफोलियो बनाने से क्या रिस्क होता है और क्या रिटर्न आता है। सो, यहां पर है portfolio means combination of securities.
जो वर्ल्ड का नंबर वन इन्वेस्टर है वॉरेन बफेट, वॉरेन बफेट उन्होंने भी ये बात कही थी कि do not put all your eggs in one basket. इसका ये मतलब होता है कि हमें सारे इन्वेस्टमेंट एक जगह नहीं करने चाहिए, हमें अपने इन्वेस्टमेंट्स अलग-अलग जगह करने चाहिए। आपके भी पेरेंट्स ने कुछ इन्वेस्टमेंट्स इक्विटी में किया होगा, इक्विटी में भी कोई शेयर रिलायंस का लिया होगा, कोई मारुति का शेयर लिया होगा, कुछ म्यूचुअल फंड, कुछ प्रॉपर्टी, कुछ गोल्ड, कुछ आपके बॉन्ड्स, बहुत सारे अलग-अलग एवेन्यूज हैं। आजकल तो क्रिप्टो करेंसी में भी लोग इन्वेस्ट करने के लिए आगे रहते हैं, क्योंकि ये भी आपका एक पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन का एक रूल है जहां पर आप हर एक जगह इन्वेस्ट करना चाहते हैं ताकि आपका रिस्क कम हो और रिटर्न ज्यादा हो। Fine sir, no problem at all. तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि रिटर्न एक इंडिविजुअल सिक्योरिटी का कैसे कैलकुलेट किया जाता है। एक इंडिविजुअल सिक्योरिटी का रिटर्न कैलकुलेट करने का इक्वेशन है price at the end, price at the beginning, any income divided by price at the beginning, price end minus price beginning plus any income divided by price beginning. Fine. So ये आपका है रिटर्न कैलकुलेट करने का एक तरीका, बहुत ही सिंपल है, जो हमने पहले भी आपको जब इक्विटी और बॉन्ड चैप्टर करवाया गया था तब भी आपको ये होल्डिंग पीरियड रिटर्न का इक्वेशन बताया गया था, P one minus P zero plus D one upon में P zero, price end minus price beginning, तो ये आपका कैपिटल गेन हो गया, प्लस एनी इनकम चाहे डिविडेंड हो चाहे इंटरेस्ट हो अपॉन प्राइस बिगनिंग, तो ये आपका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का फॉर्मूला हो गया। ऊपर आपने लिखा रिटर्न का फिगर और नीचे आपने लिखा इन्वेस्टमेंट का फिगर, तो ये रिटर्न ऑफ इंडिविजुअल सिक्योरिटी आपने निकाल दिया। अब रिटर्न दो प्रकार का हो सकता है, या तो वो एवरेज रिटर्न हो सकता है या तो वो एक्सपेक्टेड रिटर्न हो सकता है। रिटर्न दो प्रकार के हो सकते हैं, या तो एवरेज रिटर्न या तो expected return. Average return past data पे बेस्ड होता है, हमारे पास पुराने ईयर्स के डाटा होंगे, उसको हम ऐड कर कर एवरेज कर देंगे तो हमारा आएगा एवरेज रिटर्न। और एक्सपेक्टेड रिटर्न फ्यूचर डाटा पे आधारित होता है, जहां पर प्रोबेबिलिटी लगता है। फ्यूचर क्योंकि आउटकम अनसर्टन होता है, फ्यूचर आउटकम पता नहीं होता किसी को भी कि भैया आगे क्या होने वाला है, तो हम प्रोबेबिलिटी लगा देते हैं। तो यहां पर जब भी प्रोबेबिलिटी लगता है एक्सपेक्टेड रिटर्न आता है, जब भी पास्ट डाटा की बात आती है एवरेज रिटर्न आता है। फाइन सर, अब सवाल ये उठता है कि पास्ट डाटा से हम एवरेज रिटर्न कैसे कैलकुलेट करें और फ्यूचर डाटा या प्रोबेबिलिटी से हम एक्सपेक्टेड रिटर्न कैसे कैलकुलेट करें। तो एवरेज रिटर्न निकालने का बहुत सिंपल तरीका है, आप वीडियो पॉज कीजिए और यहां पर इस क्वेश्चन एग्जाम्पल का एवरेज रिटर्न निकालकर मुझे दीजिए।
फाइन, तो मेरे ख्याल से सभी स्टूडेंट्स ने इसका एवरेज रिटर्न बिल्कुल सही निकाला होगा। एवरेज रिटर्न कुछ भी नहीं है, टोटल कर दीजिए सबको और डिवाइडेड बाय 5 कर दीजिए तो आपका आ जाएगा एवरेज रिटर्न, तो आपका आ जाएगा एवरेज रिटर्न। फाइन सर, अब हमारा आता है, यहां पर कोई प्रोबेबिलिटी की चर्चा नहीं हो रही है, अब आता है एक्सपेक्टेड रिटर्न। जब भी एक्सपेक्टेड रिटर्न आएगा या फ्यूचर डाटा आएगा, फ्यूचर डाटा तो हम सर्टनिटी से नहीं बोल सकते, तो वहां पर प्रोबेबिलिटी आ जाएगा, अनुमान आ जाएगा, संभावना आ जाएगी। तो अब आप मुझे इस एग्जाम्पल को देख के बताइए, इस एग्जाम्पल में what will be my expected return. आप वीडियो पॉज कर कर इस पूरे का एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालिए। चलिए, बिल्कुल सही है, आपने निकाला होगा। सिंपल है, हर एक रिटर्न को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कीजिए, हर एक रिटर्न को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कीजिए और अकॉर्डिंगली एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालिए। So expected return is 30.50%। Expected return is 30.50%। Fine, hopefully आपने बिल्कुल सही निकाला होगा। जो भी रिटर्न है उसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न आ जाएगा। याद रखिएगा टोटल और प्रोबेबिलिटी हमेशा याद रखिएगा, टोटल और प्रोबेबिलिटी हमेशा इक्वल्स टू 1 होता है। आप देख सकते हैं यहां पर भी जब मैंने क्वेश्चन पुटअप किया तो यहां पर टोटल और प्रोबेबिलिटी 1 होगा, क्योंकि आप खुद ही सोचिए अगर मैं कहता हूं कि आज बारिश होगी, उसकी चांसेस है 80%, तो बारिश नहीं होने के चांसेस कितनी हो गई 20%। तो sum of the event will always be 100% और 1। फाइन सर, आप पास होने के चांसेस अगर 90% है, आप बोलेंगे यार मैं तो आज पास, इस बार पास हो रहा हूं 90% यकीन के साथ मैं कह रहा हूं, तो इसका मतलब 10% यकीन ये है कि आप पास नहीं भी होंगे। तो 90 प्लस 10 100% या 0.9 प्लस 0.101 आप बोल सकते हैं। सम ऑफ द प्रोबेबिलिटी हमेशा 1 होगा। ठीक है, फाइन सर। अब हमने रिस्क को समझना है, रिस्क क्या होता है। अभी तक हमने रिटर्न को समझा, रिटर्न दो प्रकार का होता है, फिर से रिपीट कीजिए, एवरेज रिटर्न और एक्सपेक्टेड रिटर्न। अब हम रिस्क को समझते हैं कि ये रिस्क क्या होता है। रिस्क अगेन तीन प्रकार का होता है। ऑफ एन इंडिविजुअल सिक्योरिटी, अभी हम सिर्फ एक सिक्योरिटी का रिस्क निकाल रहे हैं, तो स्टैंडर्ड डेविएशन भी रिस्क मानते हैं, वेरिएंस को भी रिस्क मानते हैं, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस भी एक रिस्क का मेजर है। Standard deviation, variance and coefficient of variation, इसको शॉर्ट में हम एस डी बोलेंगे या इसका एक सिग्मा साइन है, इसको हम सिग्मा स्क्वायर बोलेंगे और ये होगा सीवी कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। तो अब हमें तीनों चीज समझना है कि ये स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, ये वेरिएंस क्या होता है और ये कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या होता है। ये सारे जो स्टैटिस्टिक्स के पार्ट हैं ये ऑलरेडी आपने क्लास 11, 12, सीपीटी, फाउंडेशन, जो भी आपका बेसिक एजुकेशन रहा होगा उसमें आपने जरूर ये किया होगा। फिर भी अपने मेन क्लास में हम सब चीजों का अच्छे से लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग करके पूरा डेरिवेशन देकर आपको एक एक टर्म समझाते हैं। फाइन सर, तो अब सवाल उठता है स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है। So standard deviation again based on past data. Past data अगर दिया हो, अभी हमने एक पास्ट डाटा का भी क्वेश्चन किया और एक प्रोबेबिलिटी वाला भी क्वेश्चन किया। अगर पास्ट डाटा दिया हो तो स्टैंडर्ड डेविएशन हम कैसे निकाल सकते हैं? Standard deviation of individual security. So standard deviation क्या होता है? Standard deviation is a measure of total risk. अगर किसी कंपनी का टोटल रिस्क निकालना है तो आपको क्या कैलकुलेट करना होगा? स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करना होगा। Higher the standard deviation higher the risk. जितना ज्यादा स्टैंडर्ड डेविएशन होगा हम यह मानेंगे कि उस कंपनी की रिस्क उतनी ही ज्यादा है, टोटल रिस्क उतनी ही ज्यादा है। तो इसका इक्वेशन क्या होता है? इसका इक्वेशन आपके सामने है। गिवन रिटर्न, रिटर्न दिया हुआ रहेगा जो भी कंपनी का रिटर्न है पास्ट ईयर से, given return minus average return, given return minus average return. Average return क्या होता है अभी अभी मैंने बताया, इसको कहते हैं deviation. Given return minus average return, इसे कहते हैं डेविएशन। डेविएशन ये पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, क्योंकि रिस्क कभी नेगेटिव नहीं होता है। तो हमने इसको किया स्क्वायर और इस पूरे डेविएशन के स्क्वायर को हमने टोटल कर दिया, तो ये हमारा हो गया टोटल डेविएशन। रिस्क मतलब क्या होता है? डेविएशन। जो जितना डेविएट करेगा, जो जितना फ्लैक्चुएट करेगा, जिसमें जितनी उतार चढ़ाव होगी उतना ही वो रिस्की कहलाएगा। तो ये आपका हो गया total deviation divided by N, तो आपका हो गया ये एनुअल डेविएशन, और हमने वापस इसको अंडर रूट कर दिया तो ये आपका हो गया standard deviation. This is as per Karl Pearson, इसे हम कार्ल पियर्सन स्टैंडर्ड डेविएशन भी कहते हैं। काफी पॉपुलर है, पूरी दुनिया इस स्टैंडर्ड डेविएशन के इक्वेशन को मानती है। तो फिर से रिपीट कर रहे हैं, given return minus average return, deviation को स्क्वायर कर दिए और उसका टोटल कर दिए, तो ये टोटल डेविएशन आ गया डिवाइडेड बाई एन, तो ये आपका हो गया एवरेज डेविएशन। अगर हम इसको अंडर रूट नहीं करते हैं तो वह कहलाता है वेरिएंस, वो भी एक तरह का रिस्क है, लेकिन अगर हम अंडर रूट कर देते हैं तो ये कहलाएगा standard deviation. Fine, standard deviation कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, हमेशा ध्यान रखिएगा, वो जीरो तो हो सकता है लेकिन नेगेटिव नहीं हो सकता। ठीक है sir, no problem at all. तो स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने का तरीका आपको आ गया है।
इसकी प्रैक्टिस अच्छी होनी चाहिए क्योंकि एग्जाम में देखा गया है कि बच्चे स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने का तरीका ही भूल जाते हैं। ठीक है सर, अब हम standard deviation based on probability निकाल रहे हैं। प्रोबेबिलिटी का टोटल 1 होता है, तो ऑब्वियस ही बात है यहां पर इक्वेशन आएगा given return minus expected. Expected return कैसे कैलकुलेट होता है अभी अभी आपने बताया, अभी अभी मैंने आपको सिखाया। इस ये बोलते डेविएशन, डेविएशन का हमने किया स्क्वायर और हर एक डेविएशन को प्रोबेबिलिटी के साथ मल्टीप्लाई कर दिया तो आ गया एक्सपेक्टेड डेविएशन, और फिर टोटल कर दिया तो ये टोटल डेविएशन आ गया। स्टैंडर्ड डेविएशन मतलब डेविएशन, फ्लैक्चुएशन, जितना जो फ्लैक्चुएट करेगा, जिसकी जितनी डेविएशन होगी उसकी उतनी रिस्क होगी। और वापस हमने अंडर रूट कर दिया तो ये आपको आ गया स्टैंडर्ड डेविएशन, ये आपको आ गया स्टैंडर्ड डेविएशन। तो given return minus expected return को हमने स्क्वायर किया, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया, टोटल किया तो टोटल डेविएशन आ गया, अंडर रूट किया तो ये आपका आ गया standard deviation. Fine sir, no problem at all. तो हमने प्रोबेबिलिटी के थ्रू भी स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना सीखा और हमने पास्ट डाटा के बेसिस पे भी स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना सीखा। एक क्वेश्चन इसके ऊपर जरूर होना चाहिए एग्जाम से पहले, ताकि आपका बिल्कुल अच्छे से रिवीजन हो जाए। इन सब चीजों में आपको गलती नहीं करना है। ठीक है सर। वेरिएंस, वेरिएंस मतलब क्या होता है? It is a measure of risk. Variance मतलब होता है मेजर ऑफ रिस्क। ये भी एक तरह का रिस्क का मेजर है। हायर द वेरिएंस, जितना ज्यादा वेरिएंस होगा उतना ही ज्यादा रिस्क मानेंगे। वेरिएंस मतलब होता है standard deviation square. Standard deviation को जब हम स्क्वायर कर देंगे तो वेरिएंस कहलाएगा। मतलब वेरिएंस कुछ भी नहीं है, ये स्टैंडर्ड डेविएशन स्क्वायर है। मतलब साफ-साफ ये पता चल रहा है कि वेरिएंस भी एक तरह का रिस्क का मेजर है। स्टैंडर्ड डेविएशन रिस्क को स्क्वायर करेंगे तो रिस्क ही तो आएगा और डिसीजन भी सेम रहेगा। आप देख सकते हैं, मान लीजिए अगर मैं कहता हूं कि टाटा मोटर का रिस्क है 10 और रिलायंस का रिस्क है 5, तो बताइए रिस्क किसकी ज्यादा है? रिस्क है टाटा मोटर की ज्यादा। तो अगर हम वेरिएंस भी करते हैं तब भी तो टाटा मोटर की ही वेरिएंस ज्यादा होगी, क्योंकि हम इसी को तो स्क्वायर कर रहे हैं और इसको हम स्क्वायर कर रहे हैं। तो कहने का क्या मतलब है सर कि स्टैंडर्ड डेविएशन और वेरिएंस सेम डिसीजन देता है। स्टैंडर्ड डेविएशन और वेरिएंस एक्चुअल में सेम ही होता है, एक स्क्वायर फॉर्म में होता है और एक अंडर रूट फॉर्म में होता है। ठीक है, फाइन, कोई दिक्कत नहीं है। स्टैंडर्ड डेविएशन हमने निकालना सीख ही लिया था, बस उसको स्क्वायर कर देंगे तो वेरिएंस हो जाएगा। चलिए sir, coefficient of variation. Coefficient of variation मतलब risk per unit of return. Risk per unit of return, आप खुद ही ब्रेक करिए, पर यूनिट ऑफ रिटर्न आएगा। मतलब ये होगा, आपको मैं एग्जांपल दे रहा हूं, आप मुझे इसके सीवी को निकाल के दीजिए। Risk per unit of return, आप ए की सीवी निकालिए, बी की सीवी निकालिए।
वीडियो पॉज करते हुए आप इन दोनों की सीवी निकालिए। तो I hope आपने निकाल दिया होगा, बहुत ही सिंपल होगा। रिस्क ऊपर लीजिए, risk per unit of return, return नीचे रहेगा, रिस्क ऊपर रहेगा, रिटर्न नीचे रहेगा, risk per unit of return, risk per unit of return. ठीक है, तो ये आपका वन हो गया और ये आपका टू हो गया। फाइन, I hope कि आपका भी यही निकला होगा। और बताइए रिस्क किसकी ज्यादा है, रिस्क किसकी ज्यादा है, इसको हम कैसे इंटरप्रेट करेंगे? हर एक रुपए कमाने में, हर एक यूनिट को कमाने में यह कंपनी, यह शेयर एक का रिस्क ले रही है, और यहां पर हर एक कमाने में दो का रिस्क लिया जा रहा है, risk per unit of return. तो कौन सा ज्यादा रिस्की हो गई? It means for earning one unit I am taking risk of one, और इसका मतलब it means for earning one unit I am taking risk of two. तो risk per unit of return, risk per unit of return. Fine, no problem at all, कोई दिक्कत नहीं है। B limited is taking high risk, हम ये कह सकते हैं कि बी लिमिटेड ज्यादा रिस्क ले रही है, और हम कह सकते हैं higher the CV higher the risk, जितना ज्यादा सीवी होगा उतना ही ज्यादा रिस्क होगा, नो प्रॉब्लम एट ऑल। और फाइनल इक्वेशन आपका क्या होगा सीवी का? CV is equals to standard deviation upon average return. Fine, CV का बिल्कुल सिंपल इक्वेशन है, रिस्क अपॉन रिटर्न। इसी तरह से अगर प्रोबेबिलिटी होगा तो एवरेज रिटर्न की जगह क्या हो जाएगा, यहां पर आप देख सकते हैं मैंने क्या यूज किया था, एवरेज रिटर्न। ठीक है, तो एवरेज रिटर्न भी निकालना आता है, और यहां पर हमने सेव किया है expected return, so expected return भी हमें निकालना आता है, risk upon return. Fine sir. So अब आपका रूल ऑफ डोमिनेंस होता है कौन किसको डोमिनेट कर रहा है। तो rule number one, rule number one, आप खुद बोलिए कि यहां पर आप किसे सेलेक्ट करेंगे। आप इस रिस्क और रिटर्न के फिगर को देखते हुए बताइए कि आप यहां पर किसे सेलेक्ट करना चाहेंगे। वीडियो पॉज कीजिए और आंसर दीजिए, इसमें कौन सा आपको बेटर लग रहा है। ऑब्वियसली इसमें आपको बेटर लग रहा होगा Tata motor. Tata motor risk कम ले रहा है लेकिन रिटर्न ज्यादा दे रहा है, इनफैक्ट सेम दे रहा है जितना रिलायंस दे रहा है। तो सेम रिटर्न पे अगर हमारा कम रिस्क आ रहा है तो वही अच्छा रहेगा ना। तो यहां पर टाटा मोटर हमारे लिए बेटर रहेगा। रूल का सेंटेंस क्या रहेगा, when return of both securities are same, जब रिटर्न दोनों सिक्योरिटी की सेम होगी तो हमें किसे चूज करना चाहिए, वह सिक्योरिटी जिसमें रिस्क लोअर है, वह सिक्योरिटी जिसमें रिस्क लोअर है हमें वह सेलेक्ट करना चाहिए। फाइन, अगर return of both security same है तो लोअर रिस्क को प्रेफरेंस देना चाहिए। और रूल नंबर टू, आप यहां बताइए कौन सा आप सेलेक्ट करना चाहेंगे, कौन सी कंपनी को सेलेक्ट करना चाहेंगे।
वीडियो पॉज करते हुए आंसर दीजिए, डेफिनेटली आपका आंसर बिल्कुल सही होना चाहिए। आपका यहां पर आंसर होगा अगेन टाटा मोटर। यहां पर रिस्क दोनों की सेम है लेकिन रिटर्न इसकी ज्यादा है, तो रूल क्या बनेगा? रूल बनेगा अगर दोनों सिक्योरिटी का जो रिस्क है वो सेम है, दोनों सिक्योरिटीज की रिस्क अगर सेम है तो हमें वह सिक्योरिटी सेलेक्ट करना चाहिए जिसकी रिटर्न हायर है। तो अगर रिस्क सेम है तो हायर रिटर्न को सेलेक्ट करना चाहिए, और अगर रिटर्न सेम है तो लोअर रिस्क को हमें प्रेफरेंस देना चाहिए। Fine, rule number one, rule number two आपको पता है। आइए अब रूल नंबर थ्री का मुझे बताइए, यहां पर आप किसे सेलेक्ट करना चाहेंगे? यहां पर आप किसे सेलेक्ट करना चाहेंगे यह बताइए। सो यहां पर रिस्क भी अलग है और रिटर्न भी अलग है, तो यहां बेटर होता है सीवी कैलकुलेट करना, risk upon return, risk upon return. Fine, CV, CV क्या होता है? Higher the CV higher the risk. Risk numerator में है, higher the CV higher the risk. तो यहां पर रिस्क किसकी ज्यादा है? रिस्क यहां पर रिलायंस की ज्यादा निकली, तो यहां पर टाटा मोटर यहां पर सेलेक्ट करना चाहिए। तो डिसीजन क्या होगा, रूल क्या होगा? अगर रिस्क और रिटर्न फिगर दोनों का सेम नहीं है तो हमें डिसीजन लेना चाहिए on the basis of CV, और उस केस में हमें क्या सेलेक्ट करना चाहिए? Lower the CV lower the risk. उस केस में हमें क्या सेलेक्ट करना चाहिए? Lower the CV lower the risk. Fine sir, no problem at all. तो रूल ऑफ डोमिनेंस भी हमें समझ में आ गया, same return lower risk, same risk higher return. अगर डिफरेंट है तो सीवी निकाल लीजिए और जिसका कम सीवी होगा उसे सेलेक्ट कर लीजिए। फाइन, तो हमने सीवी भी समझ लिया, हमने स्टैंडर्ड डेविएशन भी समझ लिया, हमने वेरिएंस भी समझ लिया। Fine sir. So Friends, ऐसा करते हैं, यहां तक कि एक रिवीजन आपको मैं फॉर्मूला रिवीजन का एक मैं आपका असाइनमेंट दे रहा हूं जो अभी का भी आपको करना है। एक ब्लैंक पेपर निकालेंगे तो आप सबसे पहले मुझे बताइए रिटर्न का फॉर्मूला क्या होता है, आप यहां पर लिखेंगे। आप मुझे बताएंगे टाइप्स ऑफ रिटर्न, कितने प्रकार के रिटर्न होते हैं आप मुझे बताएंगे। आप मुझे बताएंगे एवरेज रिटर्न कैसे कैलकुलेट करते हैं। आप मुझे बताएंगे एक्सपेक्टेड रिटर्न कैसे कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, फाइन। आप मुझे बताएंगे कि कितने प्रकार के रिस्क के वेरिएंट्स हैं।
जब हम सिक्योरिटी की बात करते हैं, आप मुझे बताएंगे स्टैंडर्ड डेविएशन का इक्वेशन क्या होता है पास्ट डाटा के साथ। आप मुझे बताएंगे स्टैंडर्ड डेविएशन प्रोबेबिलिटी से क्या होता है। आप मुझे बताएंगे वेरिएंस क्या होता है, और आप मुझे बताएंगे कि कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या होता है पास्ट डाटा से, और कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या होता है प्रोबेबिलिटी से। क्योंकि अगर हम इतना नहीं समझ पाएंगे तो आगे नहीं बढ़ पाएंगे। ये एक सिक्योरिटी का सारा मेजरमेंट है, ये आप समझ लीजिए स्टैट्स का रिवीजन है। सो आप इसको फटाफट हाथ से लिखेंगे और रीचेक करेंगे वापस प्रीवियस जो भी अभी तक मैंने क्लासेस ली है, जितनी भी मैंने क्लासेस ली है, ताकि एक बार ये पूरा माइंड में बैठ जाए, मेमोराइज्ड हो जाए, रिटेन्ड हो जाए, परमानेंट मेमोरी में हमेशा के लिए बैठ जाए। क्योंकि ये छोटी बातें हैं, छोटी-छोटी बातें हैं, लेकिन इसमें बहुत ज़बरदस्त गलती होती है स्टूडेंट्स की। एग्जाम हॉल में बैठकर बच्चे ये सोचते हैं कि स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे कैलकुलेट होगा। एक क्वेश्चन स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेशन का आ ही जाता है। तो मेरा तो बस आपको इतना ही कहना है कि आप इसको पूरा क्लियर करेंगे। मेरे ख्याल से आपने लगभग सब कुछ सही लिखा होगा। वीडियो पॉज कीजिए, सारा मेजरमेंट लिखिए and then again video play कीजिए और पीछे जाइए और ये सारे चीजों को आप रीचेक करेंगे तो आपको अकॉर्डिंगली आंसर आ जाएगा। फाइन, तो चलिए फटाफट मैं ही बता देता हूं। P one minus P zero plus D one upon P zero return इस तरह से कैलकुलेट होता है। रिटर्न दो प्रकार के होते हैं, average return, expected return. Average return में क्या होता है, हर एक साल का रिटर्न, हर एक साल का रिटर्न को हम क्या करते हैं, गिवन रिटर्न वन अगर दो साल का है, given return two divide by two कर देंगे तो ये मेरा एवरेज रिटर्न आ जाएगा। एक्सपेक्टेड रिटर्न में क्या करते हैं, given return into probability, given return two into probability, so ये मेरा एक्सपेक्टेड रिटर्न आ जाएगा। टाइप्स ऑफ रिस्क होगा एच डी, वेरिएंस और कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। एच डी क्या होता है, given return minus average return का square summation divided by N under root. So ये मेरा हो गया आपका पास्ट डाटा से।
प्रोबेबिलिटी होगा तो क्या होगा, गिवन रिटर्न, एक्सपेक्टेड रिटर्न और इसका स्क्वायर, इसका प्रोबेबिलिटी के साथ मल्टीप्लिकेशन और ये अंडर रूट, ये आपका हो गया probability with past data. Variance क्या होता है, स्टैंडर्ड डिविएशन स्क्वायर होता है। ये क्या होगा, H D upon average return और ये क्या होगा, H D upon expected return. Fine, no problem at all. So ये सारे मेजरमेंट हो गए, return, types of return, average return, expected return, types of risk, H D past data, H D probability, variance, CV past data, CV probability. ठीक है, आइए अभी तक हम क्या कर रहे थे, हम एक सिक्योरिटी का मेजरमेंट कर रहे थे कि सिक्योरिटी का सारा क्या मेजर्स होता है वो हम चेक कर रहे थे। अब हम Portfolio में आते हैं कि Portfolio का क्या मेजर हो सकता है यहाँ पर। ठीक है, तो तैयारी करते हैं, Portfolio के मेजर्स को हम शुरू करते हैं। अभी तक हम इंडिविजुअल सिक्योरिटीज के मेजर्स की बात कर रहे थे। आइए आइए अब हमारा नेक्स्ट कंसेप्ट होगा Portfolio. अब हम Portfolio की बातें करेंगे। अब हम सबसे पहले क्या निकालेंगे, रिटर्न ऑफ Portfolio निकालेंगे। अभी तक हमने क्या किया, अभी तक हमने रिलायंस का रिटर्न निकालना सीखा और हमने टाटा का सेपरेटली रिटर्न निकालना सीखा। अब हम मिलाकर रिलायंस प्लस टाटा, अब हम रिलायंस प्लस टाटा का रिटर्न निकालना सीखेंगे। रिटर्न ऑफ Portfolio कहते हैं इसे। तो अगर मान लीजिए आपके पास एक लाख रुपए इन्वेस्ट करने के लिए है और चालीस हजार रुपए आपने टाटा मोटर्स में लगाए और साठ हजार रुपए आपने रिलायंस में लगाए और टाटा मोटर का रिटर्न है दस परसेंट और रिलायंस का रिटर्न है पंद्रह परसेंट, तो आप मुझे बताइए रिटर्न ऑफ Portfolio क्या होगा। वीडियो पॉज करिए और आंसर दीजिए, रिटर्न ऑफ Portfolio क्या होगा। तो I hope आपने सबने सही आंसर दिया होगा। रिटर्न ऑफ Portfolio होगा, पहले तो वेट्स निकालेंगे, वेट्स निकलेगा चालीस परसेंट टाटा में पैसा लग रहा है और रिलायंस में साठ परसेंट पैसा लग रहा है। आप पॉइंट फोर और पॉइंट सिक्स जीरो भी बोल सकते हैं। तो रिटर्न ऑफ Portfolio होगा weighted average return, return of Portfolio होगा weighted average return. Fine sir, so return of Portfolio होगा टेन परसेंट, चालीस मीन्स पॉइंट फोर वेट्स है और फिफ्टीन परसेंट का पॉइंट सिक्स वेट्स है, तो फाइनल रिटर्न ऑफ Portfolio होगा थर्टीन परसेंट। आप ये सेंटेंस एकदम माइंड में एकदम बैठा लीजिए, return of Portfolio is weighted average return, return of Portfolio is weighted average return, return of Portfolio is weighted average return. So ये आपके पास इक्वेशन आ गया, return of Portfolio is weighted average return. Fine, A R A into W A, A R B into W B, return of Portfolio is weighted average return, A R A into W A plus A R B into W B, और अगर सिक्योरिटीज होंगे तो अकॉर्डिंगली और ऐड होता रहेगा वेट्स अकॉर्डिंगली। सो ये आपका रिटर्न ऑफ Portfolio आ गया। Return of portfolio is weighted average return. दोनों का रिटर्न ए आर ए और ए आर बी कैसे निकलेगा, पहले हमने निकाल दिया है, सिक्योरिटी का रिटर्न हमें निकालना आ गया है। अब सिर्फ आपको वेट से मल्टीप्लाई करना है और वेटेड एवरेज रिटर्न आ जाएगा। Return of portfolio is weighted average return. Return of portfolio is weighted average return where A R is average return. So ये सेंटेंस हमेशा ध्यान रखेंगे, return of portfolio is weighted average return of individual security. Return of portfolio is weighted average return of individual security. एक चीज और हमेशा ध्यान रखेंगे, सम ऑफ वेट्स, वेट्स का जो टोटल होगा वो हमेशा वन होगा। ये यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट है, कोई भी चैप्टर में ये लगेगा, हर एक जगह लगेगा। वेट्स का टोटल हमेशा वन होगा। तो हमने रिटर्न ऑफ Portfolio निकालना भी सीखा। Return of portfolio is weighted average return, return of portfolio is weighted average return. So जिस तरह से ये हमने पास्ट डाटा का बोला, return of portfolio based on past data, उसी तरह से अगर प्रोबेबिलिटी होगा तो पहले हम क्या निकालेंगे, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालेंगे, और फिर क्या होगा, ए आर की जगह क्या हो जाएगा, expected return A into W A, expected return B into W B. Return of portfolio will be weighted average return. Past data से क्या निकलता है, एवरेज रिटर्न निकलता है, और प्रोबेबिलिटी से क्या होता है, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकलता है। दोनों आपको निकालना आ गया है। आगे बढ़ते हैं, तो हमें रिटर्न ऑफ Portfolio निकालना आ गया है। अब हम चलते हैं रिस्क ऑफ Portfolio की ओर कि रिस्क ऑफ Portfolio क्या होता है। Risk of portfolio, we will study risk of portfolio under the following head. अब हमें रिस्क ऑफ Portfolio कुछ हेड्स में करने हैं। सबसे पहला है हमें समझना है स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ Portfolio क्या होता है, coefficient of correlation of portfolio क्या होता है, और कोवेरियंस ऑफ Portfolio क्या होता है। तो तीन मेजर्स और आ गए आपके Portfolio के, standard deviation of portfolio, coefficient of correlation of portfolio, covariance of portfolio. तो सबसे पहले समझते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ Portfolio क्या होता है। स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ Portfolio का एक इक्वेशन है, standard deviation A plus B का एक इक्वेशन है और वो आपके सामने है जो आपको नजर आ रहा है। Standard deviation A plus B, standard deviation A plus B मेरे साथ बोलिएगा, standard deviation A square W A square, standard deviation B square W B square plus two, standard deviation A, standard deviation B, W A, W B, R A और बी का।
Standard deviation A square W A square, standard deviation B square W B square, two standard deviation A standard deviation B W A W B R A and B का, और इन सब का अंडर रूट। ये जाना पहचाना इक्वेशन है, सारे क्वेश्चन में लगभग ये यूज होता है, इसको आपको डेफिनेटली रिटेन करना होगा, नहीं तो काफी आपको मार्क्स यहां पर डिडक्ट हो जाएगा अगर आप इस फॉर्मूले को गलत यूज कर कर आते हो एग्जाम में। तो फिर से रिपीट कर रहा हूं, standard deviation A square W A square. अच्छा, स्टैंडर्ड डिविएशन ए कहां से कैलकुलेट होगा, वो हमने पहले ही सिक्योरिटी के केस में कैलकुलेट कर लिया होगा। Standard deviation A square W A square, standard deviation B square W B square plus two standard deviation A standard deviation B W A W B R A and B और अंडर रूट, तो मेरा आ जाएगा standard deviation A plus B. तो हमने रिस्क ऑफ Portfolio सीख लिया। अब रिस्क ऑफ Portfolio जब हमने करा तो हमने देखा कि यहां पर एक आर यूज हो रहा है। What is R? ये आर क्या होता है? आर मतलब होता है कोरिलेशन, आर मतलब होता है कोरिलेशन, कोरिलेशन कोफिशिएंट। आर मतलब होता है कोरिलेशन, कोरिलेशन आर ए और बी। इसका क्या इक्वेशन होता है? Covariance A and B upon standard deviation A into standard deviation B. मेरे साथ रिपीट करेंगे, covariance A and B upon standard deviation A into standard deviation B. अब अगेन कोरिलेशन यूज करते वक्त मेरा कोवेरियंस यहां पर कैलकुलेट होगा कि कोवेरियंस क्या होता है। फिर से पहले हम आर समझ लेते हैं, कोरिलेशन क्या होता है। Covariance A and B upon standard deviation A into standard deviation B. Fine sir, no problem at all. अब देखते हैं कि कोवेरियंस क्या होता है। कोवेरियंस होता है summation deviation A into deviation B upon N. Summation deviation A into deviation B upon N based on past data. तो इसके दो होंगे, एक बेस्ड ऑन पास्ट डाटा का अलग होगा और बेस्ड ऑन प्रोबेबिलिटी का अलग होगा। जहां पर एन यूज हो रहा है तो डेफिनेटली वहां पर एक प्रोबेबिलिटी भी आएगा, क्योंकि total of probability is always equals to one, और वहां पर हम प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई करते हुए अपना आंसर निकालते हैं। ठीक है, कोई नहीं, अभी तो पास्ट डाटा है। Deviation A into deviation B summation upon N. D A is deviation of A, deviation, deviation मतलब क्या होता है? Given return minus average return. कौन कितना डेविएट कर रहा है मीन से, उसे डेविएशन कहते हैं। और डेविएशन बी क्या होता है? Given return B minus average return B. ये सब इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में दिया हुआ होगा, या आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो कोवेरियंस हो गया summation D A into D B upon N.
और यही अगर प्रोबेबिलिटी होगा तो summation probability into DA into DB, summation probability into DA into DB. और डेविएशन क्या होता है? मीन। यहाँ पे मीन क्या होगा? एक्सपेक्टेड रिटर्न, ईआर, क्योंकि एवरेज का तो कॉन्सेप्ट होगा नहीं, क्योंकि प्रोबेबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी से क्या कैलकुलेट होता है? एक्सपेक्टेड रिटर्न कैलकुलेट होता है। तो ऑब्वियस ही बात है DA is equal given return A minus expected return A, given return B minus expected return B, DA deviation A, DB deviation B, fine, no problem at all. लेकिन ऐसे बात नहीं बनेगी जब तक आप इसके ऊपर एक क्वेश्चन नहीं कर लेते तब तक बात नहीं बनेगी। तो मैं ऐसा करता हूं, पहले एक बार Portfolio के मेजर्स को आपको एक बार रिपीट करवाता हूं, कितना आपके माइंड में आ गया है, आप ब्लैंक पेपर निकालेंगे और लिखेंगे, ठीक है। तो अब हम Portfolio का मेजर कर रहे हैं। अभी तक हमने सिक्योरिटी का मेजर किया था, Portfolio का मेजर कर रहे हैं। आप बताइए, आप बताइए पास्ट डाटा से, पास्ट डाटा से Portfolio रिटर्न क्या होगा और प्रोबेबिलिटी से Portfolio रिटर्न क्या होगा। आप बताइए रिस्क को कितने प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं, यहां पर रिस्क को कितने प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं Portfolio में। आप बताइए standard deviation A plus B क्या होगा। आप मुझे बताइए आर ए और बी क्या होगा। आप मुझे बताइए कोवेरिएंस ए और बी क्या होगा पास्ट डाटा से, और आप मुझे बताइए कोवेरिएंस ए और बी क्या होगा प्रोबेबिलिटी से। ठीक है, ये सारा चीज आ गया आपके, fine, no problem at all. So आप वीडियो पॉज कीजिए और फटाफट इसको कैलकुलेट करके दीजिए। अगर आप ये नहीं कैलकुलेट करना जानेंगे तो आगे बढ़ना नाइंसाफी है, आगे बढ़ना जस्टिफाइड ही नहीं है। Portfolio में हमें 100 से ज्यादा हम कॉन्सेप्ट करते हैं, लेकिन ये तो बेसिक है ना, हर क्वेश्चन में ये चीज आएगा। तो वीडियो पॉज कीजिए और इसके मेजर्स को लिखें, अपने हाथ से लिखें। फिर अभी मैं आपको एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी दूंगा, आप कैलकुलेट भी करिएगा। Then तब मैं मानूंगा कि हाँ Portfolio में आप तैयार हैं Portfolio Chapter शुरू करने के लिए। अभी तो हमने Portfolio शुरू नहीं किया, ये सब मेजर्स आपको करने ही हैं।
चलिए, मुझे लगता है कि अब आपने कर लिया होगा। एक बार फटाफट मैं देख लूं। Past data A R A into W A, return of portfolio is weighted average return. Return of portfolio is weighted average return. जहां पास्ट डाटा है तो वहां एवरेज रिटर्न, जहां प्रोबेबिलिटी है वहां एक्सपेक्टेड रिटर्न। रिस्क तीन प्रकार का होता है, standard deviation A plus B, standard deviation, correlation and covariance. जैसे कि नीचे भी लिखा हुआ है, standard deviation A plus B क्या होगा, standard deviation A square W A square, standard deviation B square W B square, two standard deviation A standard deviation B W A W B R A N B का। कोरिलेशन क्या होगा, correlation A and B, correlation होता है कोवेरियंस ए एंड बी का upon standard deviation A into standard deviation B. Covariance क्या होता है, summation D A into D B upon N, और ये होगा summation probability into D A into D B, summation probability into D A into D B. Fine, no problem at all. So ये आपका पूरा हो गया। ये चीज आपका गलत नहीं होना चाहिए, मैं बार-बार कह रहा हूं, नहीं तो आप फिर से रिपीट वीडियो देखेंगे, इस चीज को पूरा क्लियर करेंगे तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं आपको एक क्वेश्चन करवा रहा हूं, प्रैक्टिकल क्वेश्चन, क्योंकि डेफिनेटली टाइम लगेगा तो आप टाइम लेकर ही बैठे हैं। मेरा ये मानना है कि आप बिल्कुल हड़बड़ी में नहीं है, ठीक है, लेकिन आपको ये वाला क्वेश्चन जरूर करना है, क्योंकि इतने सारे कॉन्सेप्ट होने के बाद अगर आप एक क्वेश्चन कर लेंगे और वो भी सही कर लेंगे तो इसका मतलब आप PORTFOLIO MANAGEMENT शुरुआत कर सकते हैं, आप PORTFOLIO MANAGEMENT स्टार्ट कर सकते हैं। अदरवाइज PORTFOLIO MANAGEMENT आगे इतने सारे फॉर्मुलेज होंगे कि आपका मैनेज करना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो क्वेश्चन आपके सामने है, देख लीजिए, पूरा क्वेश्चन आपके सामने है। अब ये क्वेश्चन को आपको करना है, ठीक है। ए और बी दो कंपनी के रिटर्न्स दिए हुए हैं, 2003 2004 के, 2004 2005 के। आपको एवरेज रिटर्न निकालना है, ए का अलग बी का अलग, स्टैंडर्ड डिविएशन निकालना है, ए का अलग बी का अलग, वेरिएंस निकालना है, ए का अलग बी का अलग, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकालना है, ए का अलग बी का अलग। फिर आपको पोर्टफोलियो बनाना है जहां पर वेट्स 50-50 होंगे। फिर आपको कोवेरियंस निकालना है, फिर आपको कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकालना है, फिर स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो निकालना है जहां पर वेट्स 50-50 होंगे। अगर आप ये कर लेते हैं, डेफिनेटली आपने किया ही होगा, आपने PORTFOLIO MANAGEMENT एक बार फुल फ्लेज्ड कर कर ही आप ये लेक्चर देख रहे हैं, क्योंकि एकदम से ब्लैंक आप ये लेक्चर देखेंगे तो आपके लिए बेकार रह जाएगा और आपका आगे के कॉन्सेप्ट बिल्कुल बेकार हो जाएंगे, क्योंकि आपका एक बार कॉन्फिडेंस जब हिल जाता है तो फिर वो तो पूरा ही खराब हो जाता है। तो आपका ये पूरा एक बार आपने पोर्टफोलियो कर लिया है, पूरे इसके क्वेश्चन सॉल्यूशन कर लिए हैं, पूरा कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग लेकर आप ये लेक्चर कर रहे हैं।
ठीक है, तो वीडियो पॉज करिए और ये वाला पूरा कैलकुलेट करके मुझे दीजिए। मुझे लगता है कि ये 5 मिनट्स, मैक्सिमम 5 मिनट में आप ये कैलकुलेट कर सकते हैं, मैक्सिमम 5 मिनट। Your time starts now. तो आई होप आपने ये क्वेश्चन कर लिया होगा। आइए क्वेश्चन को टैली करते हैं, क्वेश्चन के आंसर को समझते हैं। एवरेज रिटर्न आपको सबसे पहले दिया गया था, तो दोनों को ऐड कर दीजिए। दोनों रिटर्न जो दिया हुआ है ए का ऐड कर दीजिए डिवाइडेड बाई 2, तो एवरेज रिटर्न आ गया ए का 14% और बी का एवरेज रिटर्न आ गया 14%। तो एवरेज रिटर्न बहुत ही सिंपल है, जो भी गिवन रिटर्न उसको ऐड कर दीजिए और डिवाइड बाई लाइफ कर दीजिए, तो एवरेज रिटर्न आ जाएगा। स्टैंडर्ड डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन में हम क्या लिखते हैं, गिवन रिटर्न, ये तो दिया हुआ है गिवन रिटर्न, और एवरेज रिटर्न अभी अभी आपने कैलकुलेट किया, तो हम क्या करते हैं, given return minus average return, तो ये आपका आ जाएगा minus three and plus three. Deviation हमेशा जीरो होगा। जब भी हम पास्ट डाटा से आंसर निकाल रहे हैं तो डेविएशन का टोटल हमेशा जीरो होगा, क्योंकि डेविएशन कोई प्लस है कोई माइनस है, डेविएशन मतलब ही रिस्क होता है। जितना ज्यादा जो डेविएट करेगा उसका उतना रिस्क होगा। तो हमने उसको डेविएशन स्क्वायर किया, हमने डेविएशन को स्क्वायर कर दिया तो नाइन नाइन आ गया, नेगेटिव साइन हट गया, टोटल डेविएशन आ गया। ये 18 क्या है, ये डेविएशन है, ये 18 क्या है, ये फ्लैक्चुएशन है। तो हमने एवरेज निकाल दिया 18 बाई दो, तो ये 9 आ गया, लेकिन हम वापस इसको अंडर रूट करेंगे तो आपका फाइनल आंसर 3 आ गया। Standard deviation of security A हमारा 3 स्टैंडर्ड डेविएशन यहां पर आ गया है। और सेम इसी तरह से बी का करेंगे, given return minus average return, so deviation जो आएगा उसको स्क्वायर करेंगे, total deviation, total deviation upon N, तो आपका 36 आ गया एवरेज एनुअल डेविएशन, और उसको अंडर रूट कर कर हमारा फाइनल डेविएशन आ जाएगा जो कि 6 है। ये 6 क्या है, ये डेविएशन है, स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है, नाम पे ही उसका काम लिखा हुआ है, डेविएशन निकालने का तरीका है। तो हम कह सकते हैं ये 3 डेविएट करता है, ये 6 डेविएट करता है, तो ये ज्यादा डेविएट कर रहा है, तो इसका मतलब इसका रिस्क ज्यादा होगा। ठीक है, fine sir, no problem at all. Variance, variance क्या होता है, standard deviation square. So standard deviation square आपका होगा 3 into three nine and six into six thirty six. Variance is very simple. Coefficient of variation क्या होता है, risk upon return, risk upon return. तो ये बहुत ही सिंपल है, रिस्क आपने निकाल दिया, रिटर्न आपको पता है, risk upon return, coefficient of variation. Coefficient of variation क्या कहता है कि हर एक यूनिट ऑफ रिटर्न में कौन कितना रिस्क ले रहा है, higher the CV higher the risk. So ये ज्यादा रिस्क ले रहा है 0.4286, यहां पर ज्यादा रिस्क माना जाएगा।
Return of portfolio, return of portfolio is weighted average return, weights लगा दीजिए और रिटर्न ऑफ portfolio पता ही था, तो return of portfolio will be weighted average return. Covariance, covariance क्या होता है? डेविएशन ए, डेविएशन अभी आपने निकाला था पहले स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने के समय, deviation A into deviation B, so ये आपका हो गया total deviation upon N, so ये आपका हो गया कोवेरियंस। दो सिक्योरिटी के बीच में क्या रिलेशन है ये बताता है covariance, deviation A into deviation B upon N, summation. So यहां पर हमने टोटल कर दिया और ये हमारा आ गया minus eighteen. Covariance, coefficient of correlation क्या होता है? Covariance upon standard deviation A into standard deviation B, covariance minus eighteen, standard deviation A into standard deviation B, so ये आपका हो गया minus one. Coefficient of correlation, coefficient of correlation. अब हमारा मेन फॉर्मूला लग जाएगा स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ portfolio का, जो होता है standard deviation A square W A square, दोनों चीज दिया हुआ है, standard deviation B square W B square two, standard deviation A standard deviation B W A W B R A और बी का, इन सबको आप यूज करते हुए फाइनल आंसर निकाल देंगे, जो कि निकलेगा one point four five zero, one point five zero मेरा फाइनल आंसर यहां पर निकल गया। सो, अगर मैं इसका एक एनालिसिस करूं क्वेश्चन का, तो एनालिसिस बहुत ही ज्यादा सिंपल है। एनालिसिस ये है कि रिटर्न जब मैं सिंपल ए में इन्वेस्ट कर रहा हूं तो 14 आ रहा है, बी में इन्वेस्ट कर रहा हूं तो 14 आ रहा है, और ए प्लस बी में भी कर रहा हूं तो 14 आ रहा है वेटेड एवरेज रिटर्न। लेकिन रिस्क यहां 3 है, यहां 6 है और यहां 1.5 है। तो आप ही बताइए बेस्ट कॉम्बिनेशन, बेस्ट सिचुएशन कौन सा हुआ? आप ही मुझे बताइए बेस्ट सिचुएशन कौन सा हुआ? बेस्ट सिचुएशन हुआ ए प्लस बी का, बेस्ट सिचुएशन हुआ ए प्लस बी का। फाइन, जहां पर रिटर्न तो मेरा सेम निकल कर आ रहा है लेकिन रिस्क मेरा काफी कम हो रहा है। जो कम डेविएट करेगा उसका कम रिस्क होगा, डेविएशन मतलब ही रिस्क, ठीक है, फाइन। सो ये हमने बहुत जबरदस्त एक मेजर किया जहां पर हमने एक क्वेश्चन भी सॉल्व की, पास डाटा था ये, लेकिन हम एक क्वेश्चन और सॉल्व कर सकते हैं विथ प्रोबेबिलिटी। अगर आप ये भी क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे तो जितना भी डर है जो PORTFOLIO MANAGEMENT से स्टूडेंट को रहता है वो पूरा डर समाप्त हो जाएगा। आइए हम क्या करते हैं, हम portfolio के ऊपर भी एक मेजर करते हैं और देखते हैं कि फाइनली आपको सब कुछ समझ में आ गया कि नहीं आ गया। हाँ, जिसका भी सबसे पहले आंसर आएगा वो मुझे डेफिनेटली व्हाट्सएप या कहीं पे भी कमेंट करके मुझे मैसेज करेगा ताकि ये पता चल जाए कि इस स्टूडेंट ने सबसे पहला आंसर किया है और डेफिनेटली वो हमेशा के लिए रहेगा। सो, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं ऑब्वियसली ये उन्होंने पहली बार अगर ये क्लासेस देखी हो उनका पहला ही आंसर आएगा। लेकिन चलिए कोई नहीं, कंपटीशन का भावना रखें और ये क्वेश्चन आपके सामने है, इसका आंसर फटाफट निकाल कर दें। Return of A, return of B दिया हुआ है, उसके साथ प्रोबेबिलिटी दी हुई है और आपको वो सारे मेजर्स निकालने जो हमने पहले निकाले थे। सेम क्वेश्चन है पहले की तरह, बट यहां पर प्रोबेबिलिटी है। वीडियो पॉज कीजिए और आंसर निकालिए। आंसर निकालने में के लिए सिर्फ पांच मिनट ही काफी है। Fine sir. Expected return, expected return यहां पर क्या है? A limited and B limited. Fine, I hope आप सभी ने सही आंसर दिया होगा। तो जो भी आपको रिटर्न दिया हुआ है, गिवन रिटर्न जो भी दिया हुआ है, उससे प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न आ जाएगा, जो कि यहां पर आएगा दोनों ही केस में ट्वेंटी परसेंट। फाइन, जैसा डाटा होगा वैसा ही आंसर आएगा, जरूरी नहीं कि सेम ही रहेगा आंसर हमेशा, अलग-अलग भी हो सकते, जैसा डाटा वैसा answer. Standard deviation, standard deviation क्या होता है? Given return minus expected return square, और उसको फिर हम प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करते हैं, समेशन करते हैं और अंडर रूट करते हैं, तो मेरा स्टैंडर्ड डेविएशन आ जाता है। बस यहां पर एन नहीं होता और प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई हो जाता है। ठीक है, तो गिवन रिटर्न आपको दिया हुआ है, गिवन रिटर्न दिया हुआ है और आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया हुआ है, तो आपने डेविएशन निकाल दिया। इस डेविएशन का टोटल जरूरी नहीं है कि हमेशा जीरो होगा। अगर हम प्रोबेबिलिटी यूज करते हैं तो जरूरी नहीं है कि टोटल डेविएशन जीरो ही होगा। फिर डेविएशन का हमने स्क्वायर किया और हमने प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके पीडी स्क्वायर किया तो टोटल आया, टोटल डेविएशन। ये क्या है? फोर्टी क्या है? डेविएशन ही है। डेविएशन को ही तो हम स्क्वायर कर रहे हैं, प्रोबेबिलिटी से इंटू कर रहे हैं, तो डेविएशन ही आएगा। और जब हमने इसका अंडर रूट किया तो हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन आया six point three two five percent, six point three two five percent. Standard deviation हमारा आया six point three two five percent. Fine sir, same इसी तरह से हम बी का भी करेंगे। गिवन रिटर्न, एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया हुआ है, डेविएशन हमने निकाला, डेविएशन का स्क्वायर किया, प्रोबेबिलिटी से इंटू किया, आया पीडी स्क्वायर। टोटल को हम लोग फिर अंडर रूट करेंगे तो आएगा six point three two five percent. फिर हमसे पूछा वेरिएंस, वेरिएंस ए लिमिटेड का standard deviation square, variance B limited का स्टैंडर्ड डेविएशन स्क्वायर। तो हमारा वेरिएंस भी आ गया, वेरिएंस हमारा आया फोर्टी एंड फोर्टी। फिर हमारा कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन आएगा risk upon expected return, risk upon expected return, जो कि यहां सेम आ रहा है क्योंकि डाटा कुछ इस तरह से है कि आंसर सेम आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है।
कोवेरियंस, कोवेरियंस क्या होता है? Probability into DA into DB, summation probability into DA into DB, DA आपने ऊपर निकाला, डीबी आपने ऊपर निकाला और प्रोबेबिलिटी तो दिया हुआ ही है, तो probability into DA into DB, तो टोटल आपका आ गया माइनस फोर्टी, कोवेरियंस आपका आ गया माइनस फोर्टी। कोरिलेशन क्या होता है? Covariance upon standard deviation A into standard deviation B, तो कोवेरियंस आपका माइनस फोर्टी है, स्टैंडर्ड डिविएशन ए और स्टैंडर्ड डिविएशन बी आपने निकाल लिया है, तो आपका आर आ गया माइनस वन, आर आपका आ गया माइनस वन। स्टैंडर्ड डिविएशन क्या होता है? Standard deviation A square W A square, standard deviation B square W B square plus two standard deviation A standard deviation B W A W B R A और बी का, तो ये आपका टोटल आ गया 1.265%। तो आपका स्टैंडर्ड डिविएशन ऑफ पोर्टफोलियो भी आ गया। लास्ट में क्या पूछा है? Return of portfolio. Return of portfolio होता है वेटेड एवरेज रिटर्न, वेट्स 0.4 था ए का, 0.6 था बी का, तो return of portfolio weighted average return होता है, तो ये आपका आ गया 20%। तो आप देख सकते हैं रिटर्न तो दो तीनों ही केस में सेम निकला, लेकिन रिस्क आप देख सकते हैं पोर्टफोलियो कॉम्बिनेशन में सबसे कम निकल रहा है। तो हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि portfolio combination is the best combination. So हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि portfolio combination is the best combination. Fine, no problem at all, कोई दिक्कत नहीं है। सो ये अगर यहां तक आप पहुंच गए, सेफली आप लैंड कर गए यहां तक, तो आगे का रास्ता बहुत आसान हो जाएगा PORTFOLIO MANAGEMENT का। यहां तक की जो लैंडिंग है, यहां तक की जो प्लेटफॉर्म हमने क्रिएट किया है वो बहुत जरूरी है। आप बार-बार यहां तक की रिवीजन करेंगे, क्योंकि ये जो दो क्वेश्चन आपने किए हैं, ये दो क्वेश्चन एक तरह का मस्ट रिवाइज है बिफोर एग्जाम। अब मेरे ख्याल से आगे बढ़ने का समय आ गया है। अभी भी अगर आपको जरा सा भी डाउट है इन यहां तक की क्लास में, तो प्लीज आप एक बार रिव्यू करिए, प्लीज एक बार आप फिर से इस क्लास को देखिए, या फिर आप बेसिक अपने क्लास मटेरियल को देखिए जहां से सारे कॉन्सेप्ट निकल कर आ रहे हैं। चाहे आपने कहीं से भी क्लास लिया हो, ये सारी चीजें तो सभी करते हैं। ये बेसिक स्टैट्स है जिसके बिना आप PORTFOLIO MANAGEMENT शुरू नहीं कर सकते। फाइन सर, तो आई होप आपको पास डाटा के सारी कैलकुलेशंस आ गई। आई होप आपको प्रोबेबिलिटी की सारी कैलकुलेशन आ गई है, सारे फॉर्मुलेज आपके मेमोरी में फिट हो गए हैं और आपने एक क्वेश्चन अच्छे से कर लिया है। आइए आगे बढ़ते हैं, कॉन्सेप्ट ऑफ रिस्क रिडक्शन।
Concept of risk reduction. So एक बात बताइए, पोर्टफोलियो बनाने से रिस्क तो कम होता है। अभी अभी आपने देखा, अभी अभी मैंने दोनों केस बताए जहां पर पोर्टफोलियो में रिस्क सबसे कम आ रहा था। सो यह बात तो बिल्कुल पता चल गया कि पोर्टफोलियो बनाने से रिस्क कम होता है, लेकिन मैं क्या एक बेंचमार्क मानूं? एक बेंचमार्क होना चाहिए कि तब मैं मानूंगा कि हाँ रिस्क कम होता है। तो मेरा बेंचमार्क रहेगा वेटेड एवरेज स्टैंडर्ड डेविएशन का। मेरा बेंचमार्क रहेगा वेटेड एवरेज स्टैंडर्ड डेविएशन का। सर कहने का क्या मतलब है? कहने का मतलब यह है, आप क्वेश्चन नंबर वन की ही बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर वन की बात कर लेते हैं। आप देखिएगा वहां पर standard deviation of security A का रिस्क आ रहा था थ्री और स्टैंडर्ड डेविएशन बी का रिस्क आ रहा था सिक्स और वेट्स था पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव। तो वेटेड एवरेज क्या है? वेटेड एवरेज मेरा क्या आया था फोर पॉइंट फाइव। तो हम क्या कहेंगे फोर पॉइंट फाइव। ये फोर पॉइंट फाइव क्या है? मेरा वेटेड एवरेज है, और लेकिन मेरा रिस्क कितना आ रहा था वन पॉइंट फाइव। सो जहां मेरा फोर पॉइंट फाइव आना चाहिए था, मेरा रिस्क आ रहा था वन पॉइंट फाइव। तो इसका मतलब मैं क्या मानूंगा कि मेरा रिस्क कम हुआ है। तो फिर से एक बार रिपीट कीजिए, कब आप मानेंगे कि रिस्क कम हुआ है? पोर्टफोलियो बनाने से कब मुझे फायदा होगा? पोर्टफोलियो बनाने से तब मुझे फायदा होगा जब weighted average, weighted average standard deviation, जब वेटेड एवरेज स्टैंडर्ड डेविएशन मेरा कम होगा स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो से। जहां पर मेरा वन पॉइंट फाइव निकला, होना क्या चाहिए था फोर पॉइंट फाइव। सो मैं मानूंगा रिस्क रिडक्शन हुआ है। सेम यहीं पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर टू ए में जो आपने किया, यहां पर स्टैंडर्ड डेविएशन ए का था सिक्स पॉइंट थ्री टू फाइव, वेट्स लगा दिया, स्टैंडर्ड डेविएशन बी का सिक्स पॉइंट थ्री टू फाइव, weights लगा दिया। तो मेरा वेटेड एवरेज स्टैंडर्ड डेविएशन कितना आया सिक्स पॉइंट थ्री टू फाइव, लेकिन मेरा एसडी ऑफ पोर्टफोलियो कितना था एक्चुअल में वन पॉइंट टू सिक्स फाइव आपने कैलकुलेट किया अभी। तो मैं ये मानूंगा कि यस मेरा रिस्क कम हुआ है। तो रिस्क कम होने का क्राइटेरिया क्या है? अगर आपसे कोई पूछे कि भाई पोर्टफोलियो बनाने से रिस्क कम होने का क्राइटेरिया क्या है, तो आप क्या बोलोगे? अगर मेरा वेटेड एवरेज एसडी से, फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर मेरा वेटेड एवरेज स्टैंडर्ड डेविएशन से मेरा एसडी ऑफ पोर्टफोलियो कम रहा, अगर मेरा एसडी ऑफ पोर्टफोलियो कम रहा वेटेड एवरेज एसडी से, तो यह मैं मानूंगा कि हां मैंने रिस्क रिडक्शन अचीव कर लिया है, अचीव किया है। Fine sir, no problem at all. So how we can achieve risk reduction, ये पूरा मैंने कॉन्सेप्ट बताया। एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, आगे चलकर मैं आपको प्रूफ भी करके दिखाऊंगा, जब आर मेरा प्लस वन होगा ना, जब आर मेरा प्लस वन होगा ना, तो कोई रिस्क कम नहीं होता।
ये क्या मतलब हुआ सर? अभी थोड़ी देर बाद मैं इसे प्रूफ करके दिखाऊंगा, बस आप ये ध्यान रखेंगे कि जब आर मेरा प्लस वन होगा तो मेरा रिस्क कम नहीं होगा। ठीक है, इतना बात तो ध्यान रखेंगे कि रिस्क कब कम नहीं होगा, जब मेरा आर प्लस वन होगा तो उस समय हम क्या मानेंगे कि मेरा रिस्क कम नहीं हुआ है। चलिए, इतना बात तो आप मानेंगे ही मानेंगे। चलिए सर, फाइन। सो आगे बढ़ते हैं। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन मेरे सामने है जहां पर मैंने हर एक आर पे रिस्क निकाला है। सो जरा ये देखते हैं कि सबसे ज्यादा रिस्क किस आर पे आ रहा है। सो यहां पर आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन में कोई भी क्वेश्चन हो सकता है जो आर जब प्लस वन है तो रिस्क सबसे ज्यादा है। तो मैं क्या कहता हूं, जब आर प्लस वन होता है तो अभी भी मैंने कहा कि रिस्क रिडक्शन नहीं होता है, चाहे आप पोर्टफोलियो बना लीजिए रिस्क में कमी नहीं होती है, और आर माइनस वन में रिस्क सबसे कम है। और गौरतलब बात यह है कि आर की जो रेंज है वो plus one to minus one ही रहती है। एज पर स्टैटिस्टिक्स आर की range plus one to minus one रहती है, ये एज पर स्टैटिस्टिक्स है। तो आर प्लस वन से ऊपर तो कुछ हो ही नहीं सकता, तो आर प्लस वन में आपको यहां पर मैक्सिमम रिस्क मिल रहा है और आर माइनस वन में यहां पर आपको मिनिमम रिस्क मिल रहा है। रिस्क कैसे निकलता है? वही वाला equation, standard deviation A square W A square standard deviation B square W B square plus two standard deviation A standard deviation B W A W B R A और बी का, और इन सब का under root. Fine sir, no problem at all. So अब समझते हैं कि ये आर मतलब होता क्या है, आर प्लस वन को हम कैसे डिफाइन करें, आर माइनस वन को हम कैसे डिफाइन करें और आर बराबर जीरो को हम कैसे डिफाइन करें। आइए अब थोड़ा डिटेल में समझते हैं आर का मतलब। Concept number 20, decision on the basis of R. R का मतलब होता है कोरिलेशन। सो यहां पर अभी अभी हमने देखा कि अगर आर कम होगा तो रिस्क कम होगा और आर अगर ज्यादा होगा तो रिस्क ज्यादा होगा। Lower the R lower the risk, higher the R higher the risk. Fine sir. Range of R हमेशा माइनस वन टू प्लस वन में रहेगा। ये सब छोटी छोटी बातें हैं लेकिन काम की बातें हैं जो आपको ध्यान रखना है। Minus one to plus one range of R रहेगा। Fine sir, no problem at all. Meaning of R is equal to plus one. R is equal to plus one का मतलब क्या होता है? R is equal to plus one का मतलब होता है परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन।
इसका मतलब होता है मैक्सिमम पॉसिबल रिस्क, जो कि मैंने अभी अभी आपको दिखाया भी कि आर प्लस वन में रिस्क सबसे ज्यादा होता है। इसका एक और मतलब निकल कर आता है कि जो रिटर्न ऑफ सिक्योरिटीज है वो सेम डायरेक्शन में मूव कर रही है। Return of securities are moving in same direction, मतलब एक सिक्योरिटी अगर बढ़ रही है तो दूसरी सिक्योरिटी भी बढ़ रही है, एक सिक्योरिटी अगर गिर रही है तो दूसरी भी गिर रही है। आर प्लस वन का मतलब होता है कि दोनों सिक्योरिटीज की जो डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट है वो सेम है। तो जब R is equal to plus one होता है तो हमारा जाना पहचाना equation standard deviation A square W A square, standard deviation B square W B square, two standard deviation A standard deviation B W A W B R A and B का और इन सब का अंडर रूट। फाइन। तो यहां पर आर हम क्या मान रहे हैं, आर को हम प्लस वन मान रहे हैं। तो जब आर प्लस वन होगा तो किस फॉर्म में आ जाएगा, A square plus B square plus two A B. A square plus B square plus two A B, वो क्या होता है, A plus B square, A plus B square होगा और ए प्लस बी स्क्वायर बाहर आ जाएगा क्योंकि अंडर रूट है, तो ये आपका बन जाएगा standard deviation A W A plus standard deviation B W B. मतलब जब आर प्लस वन होता है तो जो मेरा रिस्क होता है वो वेटेड एवरेज ही होता है। आर प्लस वन होता है तो मेरा रिस्क वेटेड एवरेज ही होता है। This is weighted average risk, hence prove that जब आर प्लस वन होता है तो there is no risk reduction. जब आर प्लस वन होता है तो रिस्क मेरा वेटेड एवरेज ही हो जाता है, तो इसका मतलब कोई रिस्क में कमी नहीं होती। रेदर आर प्लस वन में मेरे को जो रिस्क मिलता है वो मैक्सिमम पॉसिबल रिस्क मिलता है। सबसे ज्यादा रिस्क किसमें होता है, कब होता है, जब आर मेरा प्लस वन होता है तो सबसे ज्यादा रिस्क उसे कहते हैं जब आर प्लस वन होता है। तो same goes for R minus one. R minus one को बोलते हैं नेगेटिव कोरिलेशन। इसका मतलब होता है मिनिमम पॉसिबल रिस्क। जैसा कि मैंने बताया था जब आर माइनस वन था तो मैथमेटिकली मैंने आपको दिखाया कि सबसे कम रिस्क आ रहा है। इसका मतलब दो सिक्योरिटीज का जो रिटर्न है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है और इसका जो शॉर्टकट फॉर्मूला बनेगा A square plus B square minus two A B, तो ये बन गया A minus B. A minus B मतलब वेटेड एवरेज की जगह ये माइनस हो गया, तो आप समझ सकते हैं माइनस मतलब ही रिस्क यहां पर कम आ रहा है, रिस्क यहां पर सबसे कम आएगा। और ये शॉर्टकट आप लगा सकते हैं, जब r is equal to minus one हो तो आप ये शॉर्टकट लगा सकते हैं। Fine, no problem at all. अब r बराबर जीरो, r बराबर जीरो मतलब क्या होता है? नो रिलेशन। इसका मतलब कोई रिलेशन स्टैब्लिश नहीं हो पा रहा है, हम कुछ नहीं कह सकते। अच्छा बताइए, दोनों एक ही डायरेक्शन में मूव कर रहा है, दोनों एक ही डायरेक्शन से गिर रहा है, तो r क्या होगा? प्लस वन होगा। एक बढ़ रहा है तो दूसरा गिर रहा है, r क्या होगा? माइनस वन होगा। और जब कोई रिलेशन हम नहीं बता पा रहे हैं, जब कोई रिलेशन की बात नहीं यहां पर समझ में आ रही है, तो r उस केस में होगा जीरो। हम कहेंगे there is no relation. Fine sir, no problem at all. So जब r is equal to zero होता है तो एक शॉर्टकट फॉर्मूला भी आप लगा सकते हैं। हमारा मेन फॉर्मूला क्या है? Standard deviation A square W A square plus standard deviation B square W B square plus two standard deviation A standard deviation B W A W B R A और बी का। और आर में क्या मान रहा हूं यहां पर? जीरो मान रहा हूं, तो ये पूरा पार्ट जीरो हो जाएगा और बचेगा सिर्फ ये पार्ट और रह जाएगा ये part standard deviation A square W A square plus standard deviation B square W B square. ये तब होगा, ये जब r is equal to zero होगा तब हम ये इक्वेशन शॉर्टकट यूज कर सकते हैं, क्योंकि थर्ड पार्ट तो इनफैक्ट जीरो ही हो जाएगा। फाइन सर, तो r plus one का हमने शॉर्टकट देखा, r minus one का हमने शॉर्टकट देखा, r बराबर जीरो का हमने शॉर्टकट देखा। R मतलब को रिलेशन, एक सिक्योरिटी का दूसरे सिक्योरिटी के साथ क्या रिलेशन है वो r कहलाता है। फाइन सर, अब इसी तरह से हम तीन सिक्योरिटीज का भी रिस्क निकाल सकते हैं। फाइन, सो रिस्क निकालने के लिए आपको याद करने की जरूरत नहीं है, आप क्या करेंगे, पेयर्स बना लेंगे। Standard deviation A plus B plus C. So सबसे पहले पेयर बनाएंगे ए बी, बी सी और सी ए। यहां पर तीन पेयर बनेगा। अच्छा, सी ए और ए सी एक ही चीज है, बी सी और सी बी एक ही चीज है, ए बी और बी एक ही चीज है। तो यहां पर ए बी, बी सी और सी ए तीन पेयर बनेगा। सबसे पहले पेयर्स बना लीजिए, उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद आप वही इक्वेशन यूज करेंगे, standard deviation A square W A square मेरे साथ बोलेंगे, standard deviation B square W B square plus standard deviation C square W C square plus two standard deviation A standard deviation B W A W B R A और बी का ए बी हो गया कॉम्बिनेशन। अब बी सी आएगा two standard deviation B standard deviation C W B W C आर बी और सी का, अब सी ए आएगा, two standard deviation C standard deviation A, W C W A, R C और ए का, और इन सब का अंडर रूट, तो आपका आ जाएगा standard deviation A plus B plus C. इसका एक शॉर्टकट भी हो सकता है, जब आर प्लस वन होगा तो इसका एक शॉर्टकट यूज कर सकते हैं, और शॉर्टकट आपका जो निकल कर आएगा वो आएगा standard deviation A W A, standard deviation B W B, standard deviation C W C, मतलब weighted average. R is equal to plus one मतलब वेटेड एवरेज ही यहां पर लग जा रहा है। आर माइनस वन का कोई एज सच यहां पर शॉर्टकट इस केस में थ्री सिक्योरिटी के केस में नहीं बन पाएगा। तो आर प्लस वन का ये शॉर्टकट है, ध्यान रखेंगे, और मेन आप इक्वेशन ध्यान रखेंगे, आप पेयर्स बना लीजिए और अकॉर्डिंगली आपका बहुत आसान हो जाएगा सॉल्यूशन। फाइन सर, इसी तरह से चार सिक्योरिटीज का आप खुद बनाएंगे pairs, A B, B C, C D, D A, A C, B D. आप देखिए इसमें टोटल छह पेयर्स बन रहे हैं, इससे ज्यादा आपके पास पेयर्स नहीं बनेंगे। इसमें टोटल छह पेयर्स बन रहे हैं, इससे ज्यादा आपके यहां पर केसेस नहीं बनेंगे। फाइन सर, टोटल यहां पर छह केसेस बन रहे हैं, A B, B C, C D, D A, A C, B D. चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। याद मत कीजिएगा, याद करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। सिंपल पेयर्स बना लीजिए पहले। अब देखिए स्टैंड मेरे साथ बोलेंगे, standard deviation A square W A square, standard deviation B square W B square, plus standard deviation C square W C square, plus standard deviation D square W D square, two standard deviation A standard deviation B, W A W B, R A और बी का, two standard deviation B standard deviation C, W B W C, R B और सी का, two standard deviation C standard deviation D, W C W D, R C और डी का, two standard deviation D standard deviation A, W D W A, R D और ए का, two standard deviation A standard deviation C, W A W C, R A और सी का, two standard deviation B standard deviation D, W B W D, R B और डी का। फाइन, नो प्रॉब्लम, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ज्यादा आसान है, मतलब आपको याद नहीं करना है, बस पेयर्स बना लेना है। यहां पर छह पेयर्स बने, ए बी का एक पेयर, बी सी का एक पेयर, सी डी का एक पेयर, डी ए का एक पेयर, ए सी का एक पेयर, बी डी का एक पेयर। फाइन, और यहाँ A B, B C, C D, D A, A C, B D, no problem at all. यहां पर भी शॉर्टकट लग जाएगा, जब आर प्लस वन है तो यहां पर एक शॉर्टकट लग सकता है, weighted average, standard deviation A W A, standard deviation B W B, standard deviation C W C, standard deviation D W D. Fine, जब आर माइनस वन है तो कोई शॉर्टकट नहीं लग सकता, there can not be any shortcut.
फाइन, चले आगे, चलिए सर, फाइन सर। अब यहां पर होता है, अब स्टैंडर्ड डेविएशन में रिस्की सिक्योरिटी भी हो सकता है और रिस्क फ्री सिक्योरिटी भी हो सकता है। रिस्क फ्री सिक्योरिटी का रिस्क क्या होगा? जीरो होगा। सो अगर मेरे पोर्टफोलियो में, ध्यान से सुनेंगे, अगर मेरे पोर्टफोलियो में एक रिस्की सिक्योरिटी है और एक रिस्क फ्री सिक्योरिटी है तो उसका क्या बनेगा? उसका मेरा standard deviation A plus B क्या बनेगा? उसका standard deviation A plus B बनेगा standard deviation A W A. Simple. वो कैसे आया भला आप समझेंगे। एक सिक्योरिटी है मेरी रिस्क फ्री है, एक सिक्योरिटी मेरी रिस्क फ्री है और एक सिक्योरिटी रिस्की है, तो जिसकी रिस्क फ्री है उसका तो जीरो हो जाएगा, तो ये इंटायर पार्ट जीरो हो गया, और इसमें भी स्टैंडर्ड डेविएशन भी है तो ये भी इंटायर पार्ट जीरो हो गया, बचा सिर्फ एक पार्ट, और उसको अगर हम बाहर निकालेंगे तो आएगा standard deviation A W A. तो अगर एक सिक्योरिटी में रिस्क फ्री सिक्योरिटी है और एक सिक्योरिटी में रिस्की सिक्योरिटी है, तो ये बचेगा standard deviation A W A. तो ये आपका हो गया रिस्क ऑफ सिक्योरिटी पोर्टफोलियो, जहां पर एक रिस्क फ्री है और एक रिस्की है। चलिए sir, when we take borrowing for investment in stock market, कभी-कभी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए लोग बोरो भी करते हैं, तो मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, आप मुझे बताइएगा उसका रिस्क और रिटर्न क्या होगा। मान लीजिए मैंने बोरो किया है risk free borrow, risk free से बोरो किया है मतलब जहां पर मेरी लायबिलिटी लिमिटेड है, जहां पर मेरा रिस्क नहीं है, ठीक है। मान लीजिए मैंने पच्चीस हजार रिस्क फ्री से बोरो किया है और मेरा अपना पैसा था एक लाख, मेरा अपना पैसा एक लाख था और मैंने मार्केट में इन्वेस्ट किया है लेट से एक लाख पच्चीस हजार, ठीक है, फाइन। पॉइंट समझ में आ गया, बात समझ में आ गई। याद रखिएगा वेट्स हमेशा बराबर वन होता है। अगर मान लीजिए रिटर्न, अगर मान लीजिए रिटर्न ऑफ मार्केट है लेट से ट्वेंटी परसेंट और आपने रिस्क फ्री से बोरो किया है लेट से सिक्स परसेंट, सो आप मुझे बताइए रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो, और अगर रिस्क भी यहां पे जोड़ देते, लेट से रिस्क यहां पर है टेन परसेंट और रिस्क फ्री बोरो का रिस्क तो जीरो परसेंट होगा, तो आप मुझे रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो बताइए एंड आप मुझे रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो बताइए। मैं आपको कुछ सेकंड्स दे रहा हूं, वीडियो पॉज कर दीजिए और इसका आंसर ढूंढिए। मेरे पास एक लाख रुपए था, मैंने एक लाख पच्चीस मार्केट में इन्वेस्ट किया, पच्चीस हजार मैंने बोरो किया, नो प्रॉब्लम एट ऑल, और रिटर्न आपको दिया हुआ है, रिस्क फ्री बोरो का रिटर्न दिया हुआ है और रिस्क इसका जीरो होगा। आप मुझे स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो और रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो बताइए। वीडियो पॉज करिए और आंसर दीजिए।
तो I hope आपने सही आंसर निकाला होगा। सबसे पहले तो हमें वेट्स निकालना होगा। सबसे पहले वेट्स यहां पर बनेगा 1.25 और यहां पर बनेगा minus point two five. Weights must always be equals to 1। यहां पर आपका एक पच्चीस, टोटल कितने थे, 1 लाख थे, तो वेट्स आपका बन गया 1.25, 25 और आपका हो गया अपॉन 1 लाख, तो हो गया 0.25। फाइन फाइन, तो वेट्स आपका आ गया है 1.25 एंड माइनस 0.25, ठीक है। Total weights will always be equals to 1। अब रिटर्न ऑफ PORTFOLIO क्या होता है? Return of portfolio is weighted average return. So return of portfolio is weighted average return. So 20% into 1.25 minus 6%, minus क्यों हो रहा है? क्योंकि हम यहां पर बोरो कर रहे हैं। सो ये आपका फाइनल आंसर आएगा रिटर्न ऑफ PORTFOLIO का। और रिस्क ऑफ PORTFOLIO क्या होगा? एक सिक्योरिटी रिस्क फ्री है तो रिस्क ऑफ PORTFOLIO होगा आपका 10% इंटू 1.25, 1.25। अभी अभी मैंने आपको शॉर्टकट बताया था, 10% इंटू 1.25, तो ये आपका हो गया 12.5 रिस्क ऑफ PORTFOLIO। और रिटर्न ऑफ PORTFOLIO हो गया 20 इंटू 1.25, तो ये आपका हो गया 25 माइनस 6 इंटू 0.25, ये आपका हो गया 1.5। सो फाइनल आंसर आपका आ गया 25 माइनस 1.5, सो ये आपका हो गया 23.5%, 23.5%। No problem at all. I hope सबका आंसर यही आया होगा। तो ये कब होता है? जब हम बोरो कर कर इन्वेस्ट करते हैं। जब हम बोरो करके इन्वेस्ट करते हैं तो ये सिचुएशन आपका आएगा। फाइन, चले आगे। चलिए सर, CAPM बहुत ही पॉपुलर नाम है ये, आप लोग इस नाम को इंटर लेवल से भी सुन रहे हैं, कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल। यह हमें क्या सिखाता है? यह हमें फेयर रिटर्न निकालना सिखाता है। यह हमें फेयर रिटर्न निकालना सिखाता है। CAPM क्या होता है? बिल्कुल सिंपल इसका इक्वेशन है, आरएफ प्लस बीटा। इसका इक्वेशन आपके सामने है, RF plus beta of security into RM minus RF, RF plus beta of security into RM minus RF. Very simple. हमेशा ध्यान रखेंगे जब भी आरएम, आरएफ या बीटा का डाटा दिया हुआ है क्वेश्चन में, 100% गारंटी है कि वहां पर CAPM लगेगा ही लगेगा। CAPM के लगाने के ऊपर आपको डेफिनेटली यहां पर मार्क्स मिलते हैं। इवन if अगर आपका फाइनल आंसर सही नहीं है, स्टेप मार्किंग मिलते हैं। CAPM निकालना बहुत आसान तरीका है, RF plus beta security into RM minus RF. Fine sir.
Market risk premium, market risk premium मतलब क्या होता है? मार्केट रिस्क प्रीमियम मतलब होता है आरएम माइनस आरएफ। अगर सिर्फ market risk premium word use किया गया है तो इसका मतलब आरएम माइनस आरएफ। फाइन। सो बहुत बार रिस्क प्रीमियम दे देता है तो उसका मतलब होता है आरएम माइनस आरएफ। और सिक्योरिटी रिस्क प्रीमियम, अभी हमने क्या कहा, मार्केट रिस्क प्रीमियम या सिंपली रिस्क प्रीमियम भी बोला गया है, तो हम मार्केट रिस्क प्रीमियम ही अज्यूम करेंगे। और अगर सिक्योरिटी रिस्क प्रीमियम के लिए बोला जा रहा है तो आरएम माइनस आरएफ तो होगा ही होगा, into beta security, into beta security. Risk premium, premium मतलब एक्स्ट्रा। सिक्योरिटी में जब हम पैसा लगाते हैं तो मुझे एक्स्ट्रा क्या मिल रहा है, आरएफ तो कोई भी दे देगा। आप सीएपीएम को अगर तोड़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा आरएफ तो मुझे कहीं से भी मिल जाएगा, अगर मैं बैंक में भी जमा करूंगा तो मुझे आरएफ मिल जाएगा मुझे, लेकिन ये जो मुझे एक्स्ट्रा मिल रहा है ये रिस्क लेने की वजह से मिल रहा है। Security risk premium beta security into RM minus RF. Fine sir. How to calculate market return, RM कैसे कैलकुलेट करें, ये बताने वाली यहां पर बात जरूर है कि इंडिया में सेंसेक्स और निफ्टी को मार्केट का रिप्रेजेंटेशन माना जाता है। इंडिया में सेंसेक्स एंड निफ्टी मार्केट का रिप्रेजेंटेशन माना जाता है। मार्केट रिटर्न मतलब टोटल बेसिस पे बात हो रही है, पूरे मार्केट की बात हो रही है, पूरे इंडियन जो स्टॉक मार्केट में जो रिप्रेजेंटेटिव कंपनीज हैं उनकी बात हो रही है। सेंसेक्स में 30 कंपनीज का ये ग्रुप है, निफ्टी 50 कंपनीज का ग्रुप है। तो मार्केट रिटर्न हमेशा टोटलिटी में कैलकुलेट किया जाता है। तो how to calculate market return, हम पहले ले लेंगे टोटल P1, जितने भी कम मार्केट में सिक्योरिटीज हैं, निफ्टी के कंपोनेंट्स हैं या सेंसेक्स के कंपोनेंट्स हैं, हम उन टोटल को ले लेंगे, टोटल P0 को ले लेंगे। सेम वही पुराने वाला equation P1 minus P0 plus D1 upon P0, बस यहाँ टोटलिटी में होगा। ये टोटलिटी में हमें सारे मार्केट में जितने भी गिवन इंफॉर्मेशन होंगे क्वेश्चन में सबके P1 add कर दीजिए, सबके P0 add कर दीजिए, सबके डिविडेंड ऐड कर दीजिए, डिवाइडेड बाई सबके P0 आप डिवाइड कर दीजिए, तो आपका आ जाएगा रिटर्न, आपका आ जाएगा रिटर्न। फाइन सर, जैसे कि आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन में हमने टोटल जितने भी सिक्योरिटीज दिए हुए थे हमने टोटल P1 कर दिया, P0 कर दिया, D1 कर दिया और फाइनली हमने RM कैलकुलेट कर दिया 26.33%। RM हमेशा टोटल बेसिस पे कैलकुलेट किया जाता है।
सीएपीएम और एक्चुअल रिटर्न, हमने पहले भी रिटर्न कैलकुलेट किए थे, तो उन दोनों में क्या अंतर है? तो सीएपीएम तो आपको बता ही दिया गया है, RF plus beta security into RM minus RF, ये इसको बोलते हैं मिनिमम डिजायर्ड रिटर्न, इसको हम फेयर रिटर्न भी बोलते हैं। और एक्चुअल रिटर्न जो एक्चुअली कंपनी हमें देता है अर्न करके, उसको हम एक्चुअल रिटर्न कहते हैं। कभी-कभी एक्चुअल रिटर्न को क्वेश्चन में एक्सपेक्टेड रिटर्न भी बोला जाता है, एवरेज रिटर्न भी बोला जाता है। एक्सपेक्टेड रिटर्न और एवरेज रिटर्न मैंने आपको पहले ही समझा दिया है। एवरेज रिटर्न टोटल कर कर पास्ट डाटा से जो निकलता था और एक्सपेक्टेड रिटर्न जो प्रोबेबिलिटी से निकलता था। तो फिर से एक बार रिवाइज करते हैं, रिटर्न दो प्रकार के होते हैं, सीएपीएम रिटर्न जो कि अभी भी बताया मैंने आपको, और एक्चुअल रिटर्न मतलब जो कंपनी एक्चुअली दे रही है, इसको हम एवरेज रिटर्न भी बोलते हैं या एक्सपेक्टेड रिटर्न भी बोलते हैं। इन दोनों को अलग से मैंने कॉन्सेप्ट में समझा दिया है, कैलकुलेट करके बता दिया है और आपने ही इसका आंसर दिया था। एवरेज रिटर्न पास्ट डाटा से होता है, expected return with using probability होता है। Fine sir, no problem at all. Overvalued and undervalued concept, कभी-कभी ओवरवैल्यूड और अंडरवैल्यूड कॉन्सेप्ट भी यहां पर पूछा जाता है, तो हमेशा ध्यान रखेंगे ये सीएपीएम को बेस मानकर ये किया जाता है, सीएपीएम को बेस मान के किया जाता है। अगर सीएपीएम ज्यादा है, सीएपीएम मतलब फेयर रिटर्न, इतना मिलना चाहिए, इतना मिलना चाहिए, फाइन, इतना मिलना चाहिए और एक्चुअल में इतना मिल रहा है, इतना मिलना चाहिए और एक्चुअल में इतना मिल रहा है तो अच्छा नहीं है कंपनी। एक्सप्रेशन आप देख लीजिए, ऐसी कंपनी को आप सेल करेंगे क्योंकि सीएपीएम रिटर्न ज्यादा है तो हम ओवर वैल्यूड कहेंगे। यहां पर सीएपीएम रिटर्न को बेस मानकर हम डिसीजन लेते हैं। सीएपीएम ज्यादा तो ओवर वैल्यूड, सीएपीएम कम तो अंडर वैल्यूड, सीएपीएम बराबर तो करेक्टली वैल्यूड। सीएपीएम ज्यादा तो ओवर वैल्यूड, ओवर वैल्यूड को हम सेल करते हैं, अंडर वैल्यूड को हम बाई करते हैं, करेक्टली वैल्यूड को हम होल्ड करते हैं। सीएपीएम मेरा फेयर रिटर्न है, मतलब इतना मिलना चाहिए, इतना मिलना चाहिए, और एक्चुअल में जो मुझे मिल रहा है आप कंपैरिजन आराम से कर सकते हैं। यहां पर 20% आपको एक्चुअली मिल रहा है, लेकिन मिलना चाहिए था as per CAPM return, fair return 5%, it's a very good situation. आप बाई करेंगे, अंडर वैल्यूड बोल देंगे क्योंकि सीएपीएम रिटर्न कम है। सो फाइनली सर कैसे आप इस चीज को समराइज करेंगे? सीएपीएम रिटर्न कम तो अंडर वैल्यूड, सीएपीएम रिटर्न ज्यादा तो ओवर वैल्यूड, सीएपीएम रिटर्न बराबर तो करेक्टली वैल्यूड, अंडर वैल्यूड को बाई करेंगे, ओवर वैल्यूड को सेल करेंगे, करेक्टली वैल्यूड को होल्ड करेंगे। Fine sir.
टाइप्स ऑफ टोटल रिस्क। अब टोटल रिस्क कितने प्रकार के होते हैं? टोटल रिस्क दो प्रकार के होते हैं, सिस्टमेटिक रिस्क और अनसिस्टमेटिक रिस्क। हमने टोटल रिस्क पढ़ा है स्टैंडर्ड डेविएशन, हमने स्टैंडर्ड डेविएशन पढ़ा, हमने स्टैंडर्ड डेविएशन को कैलकुलेट करना सीखा, हमने बहुत सारी बातें यहां पर करी। अब टोटल रिस्क दो प्रकार के होते हैं, सिस्टमेटिक रिस्क और अनसिस्टमेटिक रिस्क। सिस्टमेटिक रिस्क क्या होता है और अनसिस्टमेटिक रिस्क क्या होता है, जरा देखते हैं। सिस्टमेटिक रिस्क क्या होता है? जो रिस्क कभी कम नहीं किया जा सकता, एलिमिनेट नहीं किया जा सकता by the company. Let's say Covid situation, let's say terrorist strike, RBI policy, taxation policy, rupee dollar movement, international war, जो ट्रेड वॉर होती है दो कंट्री के बीच में, ये सब हमारे बस का नहीं है, हम नहीं कंट्रोल कर सकते। जो रिस्क कंपनी कंट्रोल नहीं कर सकती उसे हम सिस्टमेटिक रिस्क कहेंगे, और जो रिस्क कंपनी कंट्रोल कर सकती है उसे अनसिस्टमेटिक रिस्क कहा जाएगा। जो कंपनी कंट्रोल कर सकती, जैसे कि लेबर प्रॉब्लम, लॉकआउट, स्ट्राइक, ये सब रिस्क कंपनी कंट्रोल कर सकती है। तो सिस्टमेटिक रिस्क जो कंट्रोल नहीं हो सकता, अनसिस्टमेटिक रिस्क जो कंट्रोल हो सकता है, ये कंट्री स्पेसिफिक रिस्क माना जाता है, सेक्टर स्पेसिफिक रिस्क माना जाता है, ये कंपनी रिलेटेड रिस्क होता है। इसको हम डाइवर्सिफाई नहीं कर सकते, इसको हम रिस्क कम नहीं कर सकते, इसको हम डाइवर्सिफाई कर सकते हैं। ये कैन not be avoided है, ये can be avoided है। Terrorist strike, surgical strike, political instability, interest RBI policy, inflation, rupee dollar movement, GDP slow down, taxation policy, ये कोई भी कंपनी के बस का नहीं है कंट्रोल करना। Labour problem, delay in salary payment, की मैनेजर रेजिग्नेशन, ये सब कंपनी अपने आप कंट्रोल कर लेती है। ये कंपनी की प्रॉब्लम है, ये किसी कंट्री की प्रॉब्लम नहीं है। तो यहां पर अगेन दो प्रकार के रिस्क हो गए, एक सिस्टमेटिक रिस्क और एक अनसिस्टमेटिक रिस्क। आप सिर्फ इतना ही समझो, जो रिस्क कंट्रोल नहीं हो सकता किसी कंपनी से उसे सिस्टमेटिक रिस्क कहेंगे, और जो रिस्क कंपनी कंट्रोल कर सकती है उसे अनसिस्टमेटिक रिस्क कहेंगे। अब सवाल उठता है कि बीटा कैसे कैलकुलेट किया जाए। How we can calculate beta of security. Beta of security को मार्केट सेंसिटिविटी इंडेक्स भी कहते हैं, इसे बीटा कोफिशिएंट भी कहते हैं। Beta is a measure of systematic risk. इसको चार बार पढ़ेंगे ताकि माइंड में फिट हो जाए। Beta is a measure of systematic risk. Systematic risk को कौन मेजर कर सकता है? बीटा मेजर कर सकता है। बीटा एक स्टैटिस्टिकल टर्म है जो कि हम लोग स्टैट्स में भी पढ़े हैं, लेकिन यहां पर जो हमारे फाइनेंस में जो इसको बोला जाता है वो बीटा बोला जाता है। ये एक तरह का स्लोप है, ठीक है। आगे चलकर हम इसको भी समझेंगे। बीटा हमेशा ध्यान रखेंगे, बीटा ऑफ सिक्योरिटी हमेशा मार्केट के रेस्पेक्ट पे कैलकुलेट होता है।
बीटा ऑफ सिक्योरिटी हमेशा मार्केट के रेस्पेक्ट पे कैलकुलेट होता है। जैसे कि सेंसेक्स और निफ्टी से टाटा लिमिटेड बीटा कैलकुलेट कर रही है, अगर टाटा लिमिटेड बीटा कैलकुलेट करेगी तो मार्केट के रेस्पेक्ट पे करेगी, अगर रिलायंस लिमिटेड करेगी तो वो भी मार्केट के रेस्पेक्ट पे करेगी। Beta of security is always calculated with respect to market. तो हमने अभी तक क्या समझा, beta is a measure of systematic risk और बीटा हमेशा मार्केट के रेस्पेक्ट पे कैलकुलेट होता है। डिसीजन ऑफ बीटा क्या होगा, higher the beta higher the risk. जितना ज्यादा बीटा होगा उतना ज्यादा रिस्क होगा। तो आप देख सकते हैं हमेशा हायर और बेटर ही आ रहा है, जैसे higher standard deviation higher the risk, higher CV higher the risk, higher variance higher the risk, higher correlation higher the risk, higher beta higher the risk. Fine sir. Interpretation of beta, beta को हम कैसे इंटरप्रेट करें, बीटा को हम कैसे इंटरप्रेट करें? Fine sir. Beta reflect relationship between security movement and market movement. Beta security movement और मार्केट मूवमेंट के बीच में रिलेशनशिप बताता है कि मार्केट कितना मूव कर रहा है तो मैं कितना मूव करूंगा, मार्केट कितना बढ़ रहा है तो मैं कितना बढ़ूंगा, मार्केट कितना गिर रहा है तो मैं कितना गिरूंगा। बीटा रिलेशंस बताता है एक सिक्योरिटी का मार्केट के साथ। मार्केट एक बहुत बड़ा टर्म है जिसमें सारे सिक्योरिटीज का एक ग्रुप होता है। हमने आपको पहले ही बताया है कि इंडिया में निफ्टी और सेंसेक्स को मार्केट का दर्जा दिया गया है। सर जैसे कि अगर मान लीजिए बीटा दो है, तो अगर मैं कहता हूं बीटा दो है तो इसका क्या मतलब है? बीटा दो है तो इसका यह मतलब है कि मेरी कंपनी, मान लो टाटा लिमिटेड की बीटा दो है, तो इसका यह मतलब निकल कर आएगा कि टाटा लिमिटेड जो रिस्क ले रहा है वो two times higher than market ले रहा है। टाटा लिमिटेड का रिस्क टू टाइम्स हायर है मार्केट से। इसका और क्या मतलब निकल कर आएगा कि अगर मार्केट दस परसेंट बढ़ता है, अगर मार्केट दस परसेंट बढ़ता है तो टाटा लिमिटेड बीस परसेंट बढ़ेगा, और मार्केट अगर दस परसेंट गिरता है तो टाटा लिमिटेड बीस परसेंट गिरेगा। फाइन सर, सो बीटा का इंटरप्रिटेशन आपको समझ में आ गया है, कोई दिक्कत नहीं है। बीटा हमेशा मार्केट के रेस्पेक्ट पे कैलकुलेट होता है। हम यह देखते हैं कि मार्केट बढ़ रहा है तो मैं कितना बढ़ रहा हूं, मार्केट गिर रहा है तो मैं कितना गिर रहा हूं। अगर बीटा दो है तो इसका यह मतलब निकल कर आएगा, अगर मार्केट दस परसेंट बढ़ रहा है तो टाटा लिमिटेड कितना परसेंट बढ़ेगा, मार्केट अगर दस परसेंट गिर रहा है तो टाटा लिमिटेड कितना परसेंट गिरेगा। बीटा हमेशा मार्केट के रेस्पेक्ट पे कैलकुलेट किया जाता है। Higher the beta higher the risk. जितना ज्यादा फ्लक्चुएशन, रिस्क मतलब फ्लक्चुएशन। अगर दस परसेंट बढ़ रहा है तो मैं बीस परसेंट बढ़ रहा हूं, लेकिन दस परसेंट गिर रहा है तो मैं बीस परसेंट गिर रहा हूं, तो बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन है। जितना ज्यादा फ्लक्चुएशन होगा उतना ज्यादा रिस्क माना जाएगा।
अब बीटा के कितने प्रकार होते हैं? एक पॉजिटिव बीटा होता है। पॉजिटिव बीटा मतलब क्या होता है? सेम डायरेक्शन, मार्केट बढ़ रहा है मैं बढ़ रहा हूं, मार्केट गिर रहा है मैं गिर रहा हूं, तो इसको बोलेंगे पॉजिटिव बीटा। फाइन। अच्छा, नेगेटिव बीटा क्या बोलेंगे? ऑपोजिट डायरेक्शन, मार्केट बढ़ रहा है मैं गिर रहा हूं, मार्केट गिर रहा है मैं बढ़ रहा हूं, मतलब ये बीटा मार्केट से ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है, तो इसे नेगेटिव बीटा कहेंगे। जीरो बीटा में हम कोई डायरेक्शन नहीं बना सकते हैं, कोई भी हम रिलेशन स्टैब्लिश नहीं कर पाएंगे जीरो बीटा में। नॉर्मली जो रिस्क फ्री सिक्योरिटी की बीटा होती है वो जीरो मानी जाती है, आगे चलकर हम इसे भी आपको बताएंगे। फाइन सर, तो positive beta same direction, negative beta opposite direction, zero beta no direction. क्या बीटा नेगेटिव हो सकता है? हाँ बिल्कुल हो सकता है, लेकिन नॉर्मली ऐसा होता नहीं है, बहुत रेयर है कि सारी सिक्योरिटी बढ़ रही है लेकिन मैं गिर रहा हूं, पूरे इंडिया की स्टॉक मार्केट बढ़ रही है लेकिन मैं गिर रहा हूं, नॉर्मली ऐसा नहीं होता। एक आध कंपनी में तो ऐसा देखा जा सकता है लेकिन सब कंपनी में से ऐसा देखा नहीं जा सकता। तो बीटा नॉर्मली नेगेटिव नहीं होता है, it is highly unlikely. Fine, कोई दिक्कत नहीं है। एज पर कॉन्सेप्ट क्या होता है, अगर सेंसेक्स बढ़ रहा है तो इसका मतलब शेयर प्राइस बढ़ रहे हैं, सेंसेक्स गिर रहा है तो शेयर प्राइस गिर रहे हैं, तो पॉजिटिव बीटा नजर आ रहा है यहां पर। लेकिन कभी-कभी नेगेटिव बीटा भी हो जाता है, कभी-कभी यहां पर ऐसा भी हो जाता है कि मार्केट तो बढ़ रहा है लेकिन सिक्योरिटीज गिर रही है, तो can beta be negative? Yes, beta can be negative, but it is highly unlikely because as per the concept market बढ़ रहा है तो सिक्योरिटी बढ़ रही है, मार्केट गिर रहा है तो सिक्योरिटी गिर रही है। Can beta be zero? Yes, beta can be zero. Again it is highly unlikely. Unlikely जरूरी नहीं कि बीटा जीरो ही हो, क्योंकि मार्केट के साथ कोई ना कोई तालमेल तो होगा ही होगा। लेकिन नॉर्मली जो रिस्क फ्री सिक्योरिटीज होते हैं, रिस्क फ्री सिक्योरिटीज होते हैं जैसे government securities, bank deposits, cash and cash equivalent, उनकी जो बीटा होती है वो जीरो होती है। तो can beta be zero? Yes, beta can be zero, but it is highly unlikely. लेकिन जो रिस्क फ्री सिक्योरिटीज होती है, government securities, bank deposits, cash and cash equivalent, उनकी बीटा हमेशा हम जीरो मानते हैं क्योंकि उनका कोई तालमेल स्टॉक मार्केट के साथ नहीं बन पाता। फाइन सर, अब सवाल ये उठता है how to calculate beta of security. Sir beta of security को कैलकुलेट कैसे किया जाए? एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्ट 10 नंबर के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। How to calculate beta of security, how to calculate beta of security. We can calculate beta of security in following manner. हम बीटा ऑफ सिक्योरिटी को फॉलोइंग मैनर में कैलकुलेट कर सकते हैं। चार तरीके हैं बीटा ऑफ सिक्योरिटीज को कैलकुलेट करने के। ये चार तरीके आप पहले माइंड में बैठा लीजिए।
Percentage change formula, covariance formula, regression formula and correlation formula. ये चार आपके मेजर टॉपिक्स हैं जो अभी हम कवर करने वाले हैं। Percentage change formula, covariance formula, regression formula and correlation formula. Fine, no problem at all. आइए सबसे पहले हम समझते हैं percentage change formula. Fine sir, beta calculation using percentage change formula. तो बीटा ऑफ सिक्योरिटी क्या होगा? Simple, change in security return upon change in market return. Change in security return upon change in market return. आप खुद देख लीजिए, आपको मैंने एक एग्जांपल दिया है। जब मार्केट का रिटर्न 12% है तो ए लिमिटेड का जो रिटर्न है वो 16% हुआ। जब मार्केट का रिटर्न 13% है तो ए लिमिटेड का रिटर्न हुआ 18%। सो आप देखिए मार्केट 1% से बढ़ रहा है तो ए लिमिटेड 2% से बढ़ रहा है। तो आप खुद बना लीजिए ना कि भैया बीटा क्या होगा, यहां पर बीटा क्या होगा, 2 टाइम्स होगा। बीटा एक टाइम्स का मेजरमेंट है, तो हमेशा टाइम्स लिखा करें बीटा कैलकुलेट करते वक्त। तो यहां पर आपने क्या किया, change in security return, change in security return 18 minus 16 upon change in market return 13 minus 12। So ये आपका हुआ 2 times change in security return upon change in market return is known as beta. No problem at all. It means 2 times का मतलब क्या हुआ, इट मींस अगर मार्केट 1% बढ़ रहा है तो ए लिमिटेड 2% बढ़ रहा है, एंड वाइसी वर्सा ऑल्सो कि मार्केट अगर 1% गिर रहा है तो मेरा ए लिमिटेड 2% गिर रहा है। सो बीटा बहुत ही ज्यादा आसान। अगर दो डाटा दिया हो, अगर दो डाटा दिया हो तो आपको, आपको बीटा हमेशा चेंज से ही कैलकुलेट करना चाहिए, अदरवाइज और भी फॉर्मुलेज हैं लेकिन वो, वो लेंदी हो जाएगा। तो फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, change in security return upon change in market return, change in security return upon change in market return. Beta calculation with percentage change formula, change in security return upon change in market return. इसी तरह से बीटा यूजिंग कोवेरियंस, कोवेरियंस का क्या होगा? कोवेरियंस मैंने अभी अभी आपको कैलकुलेट करना सिखाया था बेसिक, जब मैंने स्टैटिस्टिक्स का जो आपको टेकअप करवाया था, क्वेश्चंस भी आपसे करवाया था। कोवेरियंस अपॉन वेरिएंस, कोवेरियंस का सिक्योरिटी विथ मार्केट, क्योंकि मैंने आपको बताया हमेशा मार्केट के साथ कैलकुलेट होता है बीटा।
Covariance security with market upon variance of market. Variance of market मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट का square. Covariance upon variance, covariance upon variance, beta of security. हमेशा ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपको बहुत इजी स्कोरिंग हो जाता है प्रोवाइडेड आपकी कैलकुलेशन सही हो। कैलकुलेशन सही होने से आपको एक नंबर भी यहां पर नहीं कटता। और यहां तो हमारे स्टूडेंट्स के 100 में 100 आते हैं एसएफएम में, सीए फाइनल में, सीएमए फाइनल में हमारे स्टूडेंट्स को 100%, 98%, 99% तक स्कोरिंग मिला है। Fine sir. Covariance upon variance, covariance security with market upon variance of market. Fine sir, no problem at all. Beta calculation using regression, regression के थ्रू भी हम बीटा कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन मैं कहता हूं कि आप इसको इग्नोर करो। आप ऐसा करो कि इस चीज को इग्नोर इसलिए करने के लिए बोल रहा हूं क्योंकि यहां पर जो इक्वेशन है वो नॉर्मली बच्चे याद करने में उनको दिक्कत होती है, ठीक है, उनको याद करने में दिक्कत होती है। आपको मैं रीड करवा दे रहा हूं, summation X Y minus N mean X mean Y upon summation X square minus N mean X square, where X is market return and Y is security return. तो आपको थोड़ा सा ध्यान करने में, याद करने में दिक्कत हो रही है, बिल्कुल हो रही है। सो, इसलिए मैंने कहा कि आप नॉर्मली वही वाला पहले वाला यूज करेंगे, covariance upon variance, covariance of security with market upon variance of market, ठीक है। ये वाला क्या है, summation X Y minus N mean X mean Y upon summation X square minus N mean X square, where X is market return and Y is security return. Fine, no problem at all, कोई दिक्कत नहीं। और अगर आप थोड़ा सा यहां पर बीटा कैलकुलेशन करना चाहें फटाफट, अगर आप वीडियो पॉज करके, तो मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूं, आप फटाफट वीडियो पॉज कर कर बीटा कैलकुलेट करिए, तो एक बार का क्या होगा, ये वाला भी एक बार प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि बच्चे स्टूडेंट्स एग्जाम हॉल में बैठकर बीटा कैलकुलेशन में मिस्टेक करते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन हाथ से चला जाता है। 10 नंबर का क्वेश्चन 100% मार्क्स सिक्योर करने वाला क्वेश्चन में भी आप कुछ ना कुछ गलत कर देते हैं। तो आइए मैं क्वेश्चन रिफ्लेक्ट कर रहा हूं, उसका बीटा आप कैलकुलेट करिए वीडियो पॉज करके। पहले मैं क्वेश्चन आपके सामने आपको पुटअप कर दे रहा हूं। अगर आप डेफिनेटली, अगर आप बिल्कुल इन्वॉल्व हैं इस लेक्चर में तो आपको डेफिनेटली करना चाहिए। रफ में कर लीजिए, ज्यादा टाइम लगाने की जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा फेयर वे में करने की जरूरत नहीं है, आप रफ में भी कर लेंगे तो काम हो जाएगा। तो ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, हम इस क्वेश्चन को करने के लिए तैयार हैं। तो मैं आपको यहां पर एक क्वेश्चन पुटअप करवा रहा हूं और आप इस क्वेश्चन को देखें और फटाफट शुरू करें इसको करना। क्वेश्चन आपके सामने है, ईयर 1, ईयर 2, ईयर 3, ईयर 4, ईयर 5 का एबीसी सिक्योरिटी का रिटर्न दिया हुआ है और मार्केट का रिटर्न दिया हुआ है। अब आप वीडियो पॉज कीजिए और बीटा निकालिए। फाइन, सो अब आप बीटा कैलकुलेट करने के बाद ये वीडियो देख रहे हैं, मेरा ही मानना है अगर आप बिल्कुल इन्वॉल्व होना चाहते हैं इस लेक्चर में तो ये तो आपको करना ही होगा, ठीक है। रफ में कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आइए देखते हैं किसका आंसर सही है। तो सबसे पहले आपका गिवन रिटर्न आपने निकाल लिख दिया होगा और मार्केट रिटर्न आपने लिख दिया होगा, ठीक है। फिर आपने क्या किया होगा, आपने एवरेज निकाला होगा, एवरेज निकाला होगा, इसका 10 आ रहा है और मार्केट का रिटर्न का एवरेज आ रहा है 12। फिर आपने डेविएशन एस किया होगा। डेविएशन मतलब क्या होता है, given return minus average return. आपने डेविएशन किया होगा क्योंकि पास्ट डाटा से है तो हमेशा जीरो आएगा। आपने डेविएशन ऑफ मार्केट किया होगा क्योंकि पास्ट डाटा से है तो हमेशा जीरो आएगा। फिर आपने डीएस इंटू डीएम किया और आपने टोटल कर दिया और डीएम स्क्वायर किया और आपने इसका टोटल कर दिया, ठीक है। फिर आपने किया कोवेरियंस सिक्योरिटी ऑफ मार्केट का क्या होता है, कोवेरियंस आपको पहले ही बता दिया गया है, summation DS into DM upon N, summation DS into DM आपको दिया गया था अपॉन एन, तो आपका ये आ गया। और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट मतलब वेरिएंस ऑफ मार्केट क्या है, वेरिएंस ऑफ मार्केट में अंडर रूट नहीं होता है, DM square upon N, so DM square upon N आपने डीएम स्क्वायर निकाल दिया है तो ये आपका 128 हो गया। सब कैलकुलेशन आपको पहले ही बता दिया गया है कोवेरियंस का, वेरिएंस का, और बीटा सिंपली क्या है, covariance upon variance. So covariance आपने निकाल दिया, वेरिएंस ऑफ मार्केट निकाल दिया, तो यहां बीटा आ रहा है 0.816 टाइम्स, 0.816 टाइम्स। सो ये एक से कम है या ज्यादा है, एक से कम है तो इसे लो बीटा स्टॉक कहेंगे। ये एक से कम है तो इसे लो बीटा स्टॉक कहा जाएगा। फाइन, एकदम नो प्रॉब्लम एट ऑल, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए सर आगे बढ़े, बढ़िए सर। आपका अगर आंसर सही होता है तो बहुत कॉन्फिडेंस बहुत इंक्रीज होता है, और डेफिनेटली अगर नहीं सही निकला तो आप फिर से एक बार देखिए कहां आप गलती कर रहे हैं, क्योंकि आगे बढ़ना मुश्किल है। आप जब इन सब चीजों पे ही अगर आप दिक्कत कर रहे हैं तो आगे बढ़ना कोई फायदा वाला बात नहीं है। आप पहले सब चीजों को अच्छे से पहले रिवाइज करिए एंड then आगे बढ़िए। मेरा तो ये मानना है, मेरा ये कहना है।
ठीक है, नहीं तो ऐसे तो पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ, कभी अंत ही नहीं है इसका। जो पढ़ रहे हो उसको अच्छे से पढ़ो और उसको खत्म करने की कोशिश करो, पेंडिंग मत करो। Ending is better than pending, ending is better than pending, ध्यान रखिएगा, नहीं तो जो काम अटक जाता है वो अटकता ही रहता है आगे तक। फाइन सर। और एक तरीका है बीटा यूजिंग कोरिलेशन। कोरिलेशन, अब कोरिलेशन का मतलब क्या होता है बताइए। कोरिलेशन आपको बता दिया गया है। कोरिलेशन सिक्योरिटी ऑफ मार्केट का क्या होता है? Covariance security of market upon standard deviation of security upon standard deviation of market, ये आपको बता दिया गया है। कोरिलेशन तो आपको समझा दिया गया है। Covariance upon standard deviation A into standard deviation B, वहां पर ए और बी होता था, यहां एस और एम है। और बीटा क्या होता है अभी भी बताया आपने, covariance upon variance of market, covariance upon variance of market beta होता है। अब इन दोनों को मिक्स करते हुए हम क्या कर सकते हैं? अच्छा, कोवेरियंस को हम क्या लिख सकते हैं? कोवेरियंस को हम लिख सकते हैं, कोवेरियंस को हम लिख सकते हैं R S M into standard deviation S into standard deviation M upon standard deviation market square. Variance of market मतलब क्या होता है? Standard deviation market square, market market cut हो गया तो फाइनल आंसर क्या बना? कोरिलेशन को यूज करते हुए बीटा क्या निकला? आर एस और M into standard deviation S upon standard deviation M. मैंने इसको पूरा डिराइव भी कर कर आपको दे दिया है, आराम से देख लीजिए। मैं थोड़ा सा पॉज कर देता हूं, आप इस चीज को देख लीजिए, तभी हम आगे बढ़ेंगे। सब कुछ पहले बता दिया, ये पहले बता दिया है, ये पहले बता दिया है। अब आपने बस बीटा को डिराइव कर दिया। Correlation S M into standard deviation S upon standard deviation M. Question में जैसा डाटा होगा वैसा ही हम आंसर निकालेंगे। फाइन सर, चले आगे, चलिए सर। अब आपका आ गया beta of portfolio. Beta of portfolio, beta of portfolio is weighted average beta. Beta of portfolio is weighted average beta. ठीक है, हमेशा ये लाइन ध्यान रखेंगे। रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो भी क्या होता है? Weighted average beta. अच्छा, जब आर प्लस वन होता है, जब आर प्लस वन होता है तो रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो क्या होता है? वेटेड एवरेज रिस्क। ठीक है, beta of portfolio is weighted average beta, return of portfolio is weighted average return. और अगर जब आर प्लस वन होता है तो रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो भी क्या होता है? Standard deviation A plus B क्या होता है? वेटेड एवरेज। मैंने आपको प्रूफ करके भी दे दिया है। Beta of portfolio is weighted average beta. Simple आप वेट्स लगा दीजिए, beta A into W A, beta B into W B. Simple आपका यहां पर क्या हो जाएगा? वेट्स लग जाएगा और आपका आराम से आंसर निकल जाएगा। ठीक है, आइए अगर मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं तो आप एक रफ पेज में एक क्वेश्चन करेंगे। ये क्वेश्चन आपके सामने बिल्कुल रफ में कैलकुलेटर में भी कर सकते हैं। मैं वीडियो पॉज कर दीजिए और आप मुझे पोर्टफोलियो बीटा निकाल कर दीजिए।
Fine, तो देखते हैं फाइनल आंसर आ रहा है आपका 1.31475 टाइम्स। आई होप काफी लोगों का यहां पर सही होगा। फाइनल आंसर आपका आ रहा है 1.31475, ठीक है। And very simple, beta of portfolio is weighted average beta. चलिए आगे बढ़ते हैं। Beta of market, beta of market हमेशा मानिएगा, हमेशा एज्यूम कीजिएगा 1। बीटा ऑफ मार्केट हमेशा क्या होता है, 1 होता है, हमेशा ये एज्यूम करेंगे beta of market is always equals to 1। Fine sir, अब आपको कुछ रिलेशंस बताना बहुत जरूरी है। अगर मैं आपको कहूं covariance of security with same security, अगर मैं कोवेरियंस सेम सिक्योरिटी का निकाल रहा हूं, मतलब कोवेरियंस ए और ए का, सो कोवेरियंस क्या होता है, summation DA into DA upon N, summation DA square upon N, और summation DA square upon N क्या हो गया, वेरिएंस ऑफ ए। ये क्या हो गया, वेरिएंस ऑफ ए। तो मैंने क्या कॉन्सेप्ट बनाया, covariance of same security, covariance of a security with same security will be variance, covariance of a security with same security will be variance. Fine, अगर कोवेरियंस में ए का ए के साथ निकाल रहा हूं तो इसका मतलब वो वेरिएंस है। चलिए सर एक और रिलेशन पढ़ते हैं, correlation of security with same security. अब कोरिलेशन की बात आ रही है, अभी पहले क्या बात आई थी, कोवेरियंस की बात, पहले कोवेरियंस की बात आई थी, अब कोरिलेशन की बात आ रही है। कोरिलेशन क्या होता है, आर ए और A, covariance A and A upon standard deviation A into standard deviation A. Correlation का इक्वेशन आपको पहले ही बता दिया गया है। तो कोवेरियंस ए और ए क्या होता है, अभी अभी आपने बताया कोवेरियंस ए और ए वेरिएंस ऑफ ए होता है, और स्टैंडर्ड डेविएशन ए स्क्वायर क्या होता है, वेरिएंस ऑफ ए, तो 1। So correlation of a security with same security will always be 1। ये सब प्रॉपर्टीज हैं जो ध्यान रखना है आपको। Correlation of a security with same security will always be 1।
Fine, no problem at all, कोई दिक्कत नहीं है। Correlation of same security will be 1। ये सब कोरिलेशन, ये सब रिलेशंस काम आएंगे आगे चलकर जब आप एग्जाम क्वेश्चंस करते हो तो। What is risk free security? Risk free security वह होते हैं जिसमें कोई रिस्क नहीं होता। नॉर्मली आप बैंक में जब पैसा जमा करते हैं तो नॉर्मली माना जाता है कि उसमें रिस्क नहीं होता है। गवर्नमेंट बॉन्ड्स में, ट्रेजरी बिल्स में, आरबीआई बॉन्ड्स में रिस्क नहीं होता है। तो हमेशा जब भी क्वेश्चन साइलेंट हो, हमेशा क्या मानना है, बीटा और standard deviation of risk free security will be zero. हमेशा ये मानना है कि अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो बीटा और standard deviation of risk free security to be zero. Fine sir. अब हाई बीटा और लो बीटा स्टॉक क्या होता है? अगर बीटा एक से ज्यादा है, अगर बीटा एक से ज्यादा है तो हम उसे हाई बीटा स्टॉक कहते हैं। बीटा एक से कम है तो हम उसे लो बीटा स्टॉक कहते हैं। बीटा अगर बराबर वन है तो हम उसे न्यूट्रल स्टॉक कहते हैं। बीटा अगर ज्यादा है एक से तो हाई बीटा स्टॉक, बीटा कम है एक से तो लो बीटा स्टॉक, बीटा बराबर वन है तो न्यूट्रल स्टॉक कहते हैं। ये आप हमेशा ध्यान रखेंगे। कभी-कभी एग्जाम में कंक्लूजन लिखने के लिए बोलता है कि आपने जो बीटा निकाला है उसका कंक्लूजन दीजिए, तो अगर एक से ज्यादा है तो वो हाई बीटा स्टॉक माना जाएगा, एग्रेसिव स्टॉक माना जाएगा। अगर एक से कम है तो उसे डिफेंसिव स्टॉक माना जाएगा, और बराबर एक है तो इसे न्यूट्रल स्टॉक माना जाएगा। Beta calculation using covariance when probability is given. So जब प्रोबेबिलिटी दिया जाता है तब भी हम बीटा निकाल सकते हैं। बीटा तो वही होगा, covariance of security with market upon variance of market, that is standard deviation square. Covariance क्या होता है? कोवेरियंस क्या होता है? जब प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है तो DS into DM into probability का समेशन, और स्टैंडर्ड डेविएशन मार्केट क्या होता है? डीएम स्क्वायर इंटू प्रोबेबिलिटी का समेशन। तो आपका ये स्टैंडर्ड डेविएशन स्क्वायर हो गया। आप चाहें तो इसके ऊपर भी एक आप बीटा कैलकुलेशन कर सकते हैं। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है। आपको मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूं यहां पर, आप वीडियो पॉज करते हुए इस क्वेश्चन का बीटा निकालिए, इस क्वेश्चन का बीटा निकालिए जहां पर P market है और F security. आपको बीटा निकालना और कुछ नहीं निकालना है, जो भी कुछ बोला हुआ है मत नहीं निकालना है, आपको बीटा निकालना है। आप समझ लीजिए आपको ये डाटा दिया हुआ है और आपको बीटा निकालना है, ठीक है, फाइन सर। आपको यहां पर इस डाटा का बीटा निकालना है, बस आप ये समझ लीजिए, ठीक है। और ये सब बहुत बेसिक चीजें हैं और यहां पर एग्जाम में पूछा जाता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में दो बार आया है, दो बार, और उसमें भी बच्चों ने गलती किया है। सिंपल बीटा कैलकुलेशन में बच्चे गलती कर रहे हैं। वीडियो पॉज कीजिए और बीटा कैलकुलेट करके दीजिए रफ में फटाफट। फाइन।
तो आई होप आपने बीटा निकाल दिया होगा, देखते किसका सही है। तो सबसे पहले आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल दीजिए। एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑलरेडी करवा दिया गया है, 17% आ रहा है सिक्योरिटी एफ का, और मार्केट का आ रहा है एक्सपेक्टेड रिटर्न 14%। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपको यहां पर बोला जा रहा है सिक्योरिटी एफ का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल दीजिए, जो कि अभी हमें जरूरत नहीं है। और फिर आपको बोला गया है मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल दीजिए, तो given return of market, expected return of market, deviation, deviation square, PDM square, तो आपका टोटल आ गया, तो आपका स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया 16.25%, मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया 16.25%। फाइन, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना हमने बहुत बार किया है। आपका मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया यहां पर 16.25%। उसके बाद आपका कोवेरियंस आ गया, प्रोबेबिलिटी आपका आ गया, डेविएशन एम आ गया, डेविएशन एफ, डेविएशन एफ कैसे आएगा? डेविएशन एफ भी बहुत सिंपल है, given return F security, expected return F security, तो आपका ये डेविएशन आ गया। फाइन, ये आपका डेविएशन आ गया। सो आपने यहां पर क्या किया, यहां पर आपने डेविएशन एम किया, डेविएशन एफ किया, deviation F into deviation M into probability किया, तो ये आपका आ गया कोवेरियंस। बीटा क्या होता है? Covariance upon variance of market. Covariance आपने निकाल दिया, वेरिएंस ऑफ मार्केट मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन मार्केट स्क्वायर, तो आपका बीटा यहां पर आया minus point six three six, minus point six three six. Fine, A to Z calculation हमने पहले बता दिया है, हमने कोवेरियंस निकालना आपको पहले सिखा दिया था, इसी लेक्चर में स्टार्टिंग में ही आपने कोवेरियंस किया, आपने स्टैंडर्ड डेविएशन किया। अब, अब हमें रिलेशन बनाना है, देखना है, रिकॉल करना है, रिटेन करना है और अपना आंसर देना है। ये सब बेसिक चीजें हैं पोर्टफोलियो की, ये सब बेसिक चीजों में आती है और ये इससे, इसी के ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और उनको भी पता है कि ये बेसिक चीजें ही बच्चे रिवाइज करके नहीं जा रहे हैं और बार-बार इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बार-बार आप गलती करते हैं। Fine sir, no problem at all. Calculation of portfolio return with the help of RM and beta of portfolio. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब मतलब आपको आरएम दिया हुआ है और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो दिया हुआ है और आपको क्या निकालना है, पोर्टफोलियो रिटर्न निकालना है। सो पोर्टफोलियो रिटर्न क्या होगा, RM into beta of portfolio, RM into beta of portfolio. Definitely आपको ये चीज समझ में नहीं आया है तो ऐसा करते हैं, आपको एक एग्जांपल देते हैं, ठीक है, आपको एक एग्जांपल देते हैं। ये आपके सामने एक एग्जांपल मैंने आपको दिया है, आप समझिए, ये आपको मैंने एग्जांपल दिया है, आप मुझे बताइए Portfolio रिटर्न क्या होगा। अगर इतना ही एग्जांपल मैंने दिया है, बीटा ऑफ Portfolio दिया हुआ है 1.5, मार्केट रिटर्न दिया हुआ है 10% और रिटर्न ऑफ Portfolio निकालना है। और आप ध्यान रखेंगे बीटा ऑफ मार्केट क्या होगा, 1। बीटा ऑफ मार्केट 1 होता है, ये ध्यान रखने वाली बात है, लिखने वाली या बताने वाली बात नहीं है, इसको तो आपको ध्यान रखना ही है कि मार्केट बीटा हमेशा 1 एज्यूम करते हैं। तो अब बताइए रिटर्न ऑफ Portfolio क्या होगा, Portfolio रिटर्न क्या होगा। बीटा Portfolio है 1.5, मार्केट रिटर्न है 10%, बीटा मार्केट है 1, तो रिटर्न ऑफ Portfolio क्या होगा। सो, आपने निकाल दिया होगा इसका आंसर, बहुत ही सिंपल है। एक बीटा पे, सुनिए, एक बीटा पे मार्केट रिटर्न 10% है तो डेढ़ बीटा पे क्या होगा मेरा Portfolio रिटर्न 15%। इसका आंसर क्या होगा, 15% होगा। तो बहुत सिंपल है, इसको फॉर्मूले में क्यों बांधा जाए, ऐसे ही लॉजिकली समझ में आ गया बात तो। Fine sir, no problem at all. Calculation of risk free rate, calculation of risk free rate, return का क्या फंडा होता है, what I received upon what I paid, what I received upon what I paid. तो आप बताइए रिस्क फ्री रिटर्न अगर आपको निकालना हो तो आप कैसे निकालेंगे। Risk free rate is equals to what I receive. जब भी मैं कहीं लगाता हूं तो मुझे मिलता क्या है, मुझे कूपन अमाउंट मिलता है, मुझे कूपन अमाउंट मतलब इंटरेस्ट अमाउंट मिलता है, और what I paid मैंने इन्वेस्टमेंट अमाउंट लगाया होगा into 100, what I receive upon what I paid. Coupon amount हमेशा किस पे कैलकुलेट होता है, फेस वैल्यू पे कैलकुलेट होता है। कूपन अमाउंट हमेशा किस पे कैलकुलेट होता है, फेस वैल्यू पे कूपन अमाउंट कैलकुलेट होता है। Fine, so coupon amount received upon investment amount into 100 मेरे को आएगा risk free rate. Fine, no problem at all, कोई दिक्कत नहीं। तो मैं आपको एक छोटा सा क्वेश्चन दे रहा हूं, आप मुझे सिर्फ इसमें रिस्क फ्री रेट निकाल के दीजिए। वीडियो पॉज कीजिए और मुझे इसमें रिस्क फ्री रेट निकाल कर दीजिए कि अगर मैं बोलूं इस क्वेश्चन में रिस्क फ्री रेट क्या होगा तो क्या आप निकालेंगे, जरा बताइए।
फाइन। तो इस क्वेश्चन में रिस्क फ्री रेट आपने निकाला 5%। What I received, हमेशा कूपन अमाउंट फेस वैल्यू पे लगता है, तो फेस वैल्यू यहां क्वेश्चन में नहीं दिया गया था, तो हमने क्या एज्यूम किया, 100 एज्यूम किया अपॉन what I invested. अभी 140 चल रहा है इसकी कीमत, तो 5% मेरा रिस्क फ्री रेट आएगा। आप सिर्फ रिस्क फ्री रेट पे कंसंट्रेट कीजिए और मेरे हिसाब से सभी का आंसर 5% जरूर आया होगा। नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है। चले आगे, चलिए सर। शार्पेज रेशियो, इसे रिवार्ड टू वेरिएबिलिटी रेशियो भी कहते हैं। शार्पेज रेशियो बहुत ही ज्यादा सिंपल है। यहां पर हम क्या करते हैं, excess return per unit of total risk. So Sharpe's ratio होता है रिटर्न जो भी आपका आ रहा है, रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो हो या रिटर्न ऑफ सिक्योरिटी हो, माइनस आर एफ, तो ये आपका क्या हो जाएगा, एक्सेस रिटर्न, ऊपर हो गया return divided by standard deviation of portfolio, standard deviation of portfolio या सिक्योरिटी, जैसा भी आपको डाटा दिया हुआ है क्वेश्चन में। तो शार्पेज रेशियो क्या हो गया, return of portfolio minus risk free return divided by standard deviation of portfolio. Sharpe's ratio क्या होता है, return per unit of risk, return per unit of risk. हर एक रिस्क पे कौन कितना रिटर्न दे रहा है, तो डेफिनेटली शार्पे रेशियो क्या होगा, हायर the better होगा। नॉर्मली डिनोमिनेटर में बच्चे कंफ्यूज करते हैं, S stand for Sharpe's and S stand for standard deviation, so आप कंफ्यूज मत होइएगा, शार्पेज रेशियो डिवाइडेड हमेशा यहां पर स्टैंडर्ड डेविएशन ही होगा। शार्पेज रेशियो इसी तरह से ट्रेनर्स रेशियो है, सेम न्यूमरेटर सेम रहेगा, रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो या रिटर्न ऑफ सिक्योरिटी जैसा भी क्वेश्चन में दिया होगा, माइनस आर एफ, सो ये मेरा एक्सेस रिटर्न हो गया divided by beta of portfolio beta of security, definitely higher the better. क्या होगा यहां पर, higher the better. Fine, no problem at all. RP और RS minus RF upon beta of portfolio, तो यहां पर बीटा है शार्पेज रेशियो में, स्टैंडर्ड डेविएशन है, यहां पर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। डेफिनेटली यहां पर भी रिटर्न क्योंकि न्यूमरेटर में है तो हायर the better होगा, excess return per unit of beta, excess return per unit of beta. Same third आ जाएगा आपका जेनसन्स मेजर, जेनसन्स मेजर। सो ये होगा actual return minus CAPM return. Actual return आपको अभी अभी थोड़ी देर पहले बताया, ये एक्सपेक्टेड रिटर्न भी हो सकता है या एवरेज रिटर्न भी हो सकता है।
एवरेज रिटर्न और एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालने का तरीका आपको अलग से बता दिया गया है। माइनस सीएपीएम रिटर्न क्या होता है, सीएपीएम रिटर्न भी बता दिया गया है। सीएपीएम रिटर्न होता है RF plus beta security, RM minus RF definitely positive होगा, हायर होगा तो बेटर होगा, higher and positive better the situation. हम आउट परफॉर्मेंस मानते हैं, अगर एक्चुअल रिटर्न ज्यादा हो सीएपीएम रिटर्न से तो हम कहते हैं आउट परफॉर्मेंस, ये बहुत अच्छा परफॉर्म किया है इस फंड ने। Fine sir. And lower and negative under performance मानते हैं। तो अभी बैक टू बैक हमने तीन रेशियोज किए, Sharpe's ratio, Treynor's ratio and Jensen's measure. एक क्वेश्चन कर लिया जाए इसके ऊपर वीडियो पॉज करके, ताकि इसमें भी आपको कोई दिक्कत ना हो। डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, कोई दिक्कत का सवाल ही नहीं होता है और आराम से स्टूडेंट्स क्वेश्चंस को कर लेते हैं। प्रोवाइडेड आप सारे इक्वेशंस आपको सही लगाने आ गए तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। शार्पेज रेशियो, ट्रेनर्स रेशियो और जेंसन्स मेजर आप एक बार फटाफट रिवाइज करिए, माइंड में रिवाइज कीजिए। शार्पेज रेशियो क्या होता है? शार्पेज रेशियो होता है excess return per unit of standard deviation. Treynor's ratio क्या होता है? Excess return per unit of beta. और जेंसन्स अल्फा क्या होता है? Actual return minus CAPM return. Video pause कीजिए और फटाफट सारे सिक्योरिटीज का आप मुझे शार्पेज रेशियो निकाल कर दीजिए, ट्रेनर्स रेशियो निकाल कर दीजिए और जेंसन्स मेजर निकाल कर दीजिए और सबको रैंक भी कीजिए। तीनों में ही क्या है, हायर the better है। तीनों में ध्यान रखने वाली बात यह है कि तीनों में ही हायर the better आपका निकल कर आएगा। तो वीडियो पॉज कीजिए और फटाफट रफ पेज में इसको कैलकुलेट करके दीजिए। Fine, no problem at all. Sharpe's ratio, तो चलिए शुरू करते हैं। I hope आपने आंसर बिल्कुल सही निकाला होगा। शार्पेज रेशियो क्या है? ये सारा रिटर्न दिया हुआ है, क्वेश्चन में दिया हुआ है, 19 दिया हुआ है, 15 दिया हुआ है, 15 दिया हुआ है, 17.5 दिया हुआ है और 17.1 दिया हुआ है। Minus nine, minus nine risk free rate भी दिया हुआ है अपॉन स्टैंडर्ड डेविएशन। तो शार्पेज रेशियो निकल गया, हायर the better, तो आपने रैंक कर दिया। सेम इसी तरह से ट्रेनर्स रेशियो आपका आएगा, न्यूमरेटर सेम होगा, न्यूमरेटर सेम होगा, आपने ट्रेनर्स रेशियो निकाल दिया, बीटा भी दिया हुआ है क्वेश्चन में, बीटा नहीं दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो आपको बीटा निकालना आता है। बीटा कैसे निकाला जाए आइए देखते हैं। बीटा निकलेगा आर Into standard deviation P upon standard deviation M. जैसा कि आपको कोरिलेशन का इक्वेशन अभी अभी समझाया था, कोरिलेशन दिया हुआ है, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ portfolio दिया हुआ है और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट दिया हुआ है, तो आराम से हर एक केस में बीटा निकल आएगा और बीटा को यूज करते हुए हम हर एक केस में हम ट्रेनर्स रेशियो निकाल सकते हैं। ये रहा ट्रेनर्स रेशियो 5.71, 6.67, 9.23, 6.80, 9 और शार्पेज रेशियो भी मैं रिपीट कर दूं 4, 3, 7.1, 4.25, 4.5, ठीक है। इसी तरह से जेंसन्स का क्या होगा, एक्चुअल, एक्चुअल तो दिया हुआ ही है, actual return minus CAPM. CAPM क्या होता है, RF plus beta into RM minus RF. तो आपका यहां पर जेंसन्स रेशियो भी आ गया। रैंकिंग कर दीजिए, जो सबसे अच्छा होगा सबसे ज्यादा होगा और रैंक 1 होगा, and accordingly higher the better. So इसका आंसर आ रहा है 1.25, 1.50, 2.75, 2.25 एंड 3.60। ये बेसिक सवाल है, एग्जाम का सवाल है और डेफिनेटली मेरा ये मानना है कि सभी स्टूडेंट ने इस सवाल को बिल्कुल सही किया होगा। Fine sir. Equation of straight line equation, थोड़ा स्ट्रेट लाइन को समझते हैं। स्ट्रेट लाइन इक्वेशन क्या होता है, y is equals to a plus b x. हमेशा ध्यान रखेंगे स्ट्रेट लाइन इक्वेशन होता है y is equals to a plus b x, जहां पर y और x वेरिएबल्स होते हैं। वेरिएबल्स मतलब they are subject to change. ये आगे बढ़ेगा तो ये कितना बढ़ेगा, ये नीचे जाएगा तो ये कितना नीचे जाएगा। A और b हमेशा कांस्टेंट रहेंगे, a और b चेंज नहीं होंगे, a और b हमेशा कांस्टेंट रहेंगे, they are not subject to change. तो b को क्या कहते हैं, b को हमारे स्टैट्स में स्लोप कहते हैं, b को हमारे स्टैट्स में स्लोप कहते हैं और a को हमारे स्टैट्स में इंटरसेप्ट पॉइंट कहते हैं, इंटरसेप्ट पॉइंट कहते हैं। B को और एक तरह से डिफाइन किया जा सकता है, स्लोप का डिफिनेशन है change in y axis upon change in x axis. B का एक डेफिनेशन है change in y axis upon change in x axis. तो ये आपका एक्स एक्सिस यहां हो गया, यहां पर वाई एक्सिस हो गया और यहां पर इंटरसेप्ट हो गया ए में, और डेफिनेटली यहां पर जो स्लोप है change in y upon change in x, इसको हम स्लोप कहते हैं। तो इक्वेशन क्या है ध्यान रखिएगा, y is equal to a plus b x. आगे चलकर बहुत सारे जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है उसी इसी इक्वेशन से बने हैं, जैसे कि security market line. Security market line कुछ भी नहीं है। अगर आप सीएपीएम को ध्यान से सुनेंगे, अगर आप सीएपीएम को ग्राफ में प्लॉट करेंगे, अगर आप सीएपीएम को ग्राफ में प्लॉट करेंगे तो आपको एक लाइन मिलेगा, उसको सिक्योरिटी मार्केट लाइन कहा जा रहा है। अगर आप सीएपीएम को ग्राफ में प्लॉट करेंगे तो आपको एक लाइन मिलेगा, उस लाइन को सिक्योरिटी मार्केट लाइन कहा जा रहा है। सिक्योरिटी मार्केट लाइन का इक्वेशन वही है, R F plus beta into R M minus R F. फिर से रिपीट करते हैं, अगर आप सीएपीएम को ग्राफ में प्लॉट करेंगे तो आएगा सिक्योरिटी मार्केट लाइन।
ठीक है, नो प्रॉब्लम एट ऑल, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, और अगर यहां पर आपको पूछा जा रहा है, अगर आपको यहां पर कुछ इस तरह से पूछा जा रहा है कि अगर कोई सिक्योरिटी, अगर कोई सिक्योरिटी, मान लीजिए ये है आपका सिक्योरिटी मार्केट लाइन, अगर कोई सिक्योरिटी यहां लाई करती है, यहां लाई करती है तो उसे ओवर वैल्यूड कहेंगे, अंडर वैल्यूड कहेंगे? अंडर वैल्यूड कहेंगे। यहां मैक्सिमम बच्चे गलती करते हैं, सीएफए लेवल पे भी ये सवाल पूछा जाता है, यहां वाले सिक्योरिटी को अंडर वैल्यूड कहेंगे। क्यों? क्योंकि होना यहां चाहिए था। आप ग्रीन सिग्नल में डॉट कीजिए, ये तो सीएपीएम रिटर्न है, ये सीएपीएम रिटर्न है और ये मान लीजिए एक्चुअल रिटर्न है, एक्चुअल रिटर्न है, तो ऑब्वियस ही बात है सीएपीएम रिटर्न अगर कम होता है तो हम अंडर वैल्यूड कहते हैं। तो इस सिक्योरिटी को यहां पर अंडर वैल्यूड डिनोट किया जाएगा। यहां पर हम बाई करेंगे क्योंकि सीएपीएम रिटर्न से ज्यादा हमें रिटर्न मिल रहा है, लेकिन इस डॉट पॉइंट को हम अंडर वैल्यूड की तरह डिनोट करेंगे। जैसे कि यहां पर आपको लिखवाया भी गया है, आप देख सकते हैं कि अगर कोई सिक्योरिटी, अगर कोई security lie below security market line, अगर कोई सिक्योरिटी की रिटर्न सिक्योरिटी मार्केट लाइन के बिलो लाई करती है तो उसे अंडर वैल्यूड नहीं बल्कि ओवर वैल्यूड कहिए। और अगर ये ऑन एसएमएल होती है तो उसे करेक्टली वैल्यूड कहेंगे। और एबव एसएमएल होती है, एबव एसएमएल अगर ज्यादा होता है एक्चुअल रिटर्न तो उसे अंडर वैल्यूड कहेंगे। मैंने ओवर वैल्यूड अंडर वैल्यूड का कॉन्सेप्ट ऑलरेडी आपको समझा दिया है। तो सर फाइनली क्या कहना चाहते हैं? कहना यही चाहते हैं कि सिक्योरिटी मार्केट लाइन का इक्वेशन क्या होता है, वही सीएपीएम वाला होता है। और कैपिटल मार्केट लाइन, एक और हमारा इक्वेशन आता है यहां पर capital market line. Capital market line का इक्वेशन है CML return, capital market line return RF plus beta होता था, बीटा नहीं है, अब यहां पे स्टैंडर्ड डेविएशन लग रहा है, आरएम माइनस आरएफ वही है, तो standard deviation of security upon standard deviation of market, standard deviation of security upon standard deviation of market, तो ये मेरा कैपिटल मार्केट लाइन का इक्वेशन हो जाएगा। आरएफ प्लस बीटा की जगह क्या हो जाएगा, standard deviation of security upon standard deviation of market into R M minus R F, तो ये मेरा कैपिटल मार्केट लाइन का इक्वेशन हो जाएगा। कैपिटल मार्केट लाइन किसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है? अगर हम स्टैंडर्ड डेविएशन और रिटर्न को ग्राफ में प्लॉट करेंगे तो मुझे एक लाइन मिलेगा, उस लाइन को मैं कैपिटल मार्केट लाइन कहता हूं। तो सिक्योरिटी मार्केट लाइन भी हो गया, कैपिटल मार्केट लाइन भी हो गया। एक हमारा होता है कैरेक्टरिस्टिक लाइन, आइए उसको भी समझते हैं कि वो क्या होता है। कैरेक्टरिस्टिक लाइन, कैरेक्टरिस्टिक लाइन क्या होता है? ये रिलेशन बताता है आरएम और आरएस का रिलेशन बताता है। इसका इक्वेशन होता है y is equals to A plus B X, तीनों इक्वेशन उसी से बना है। Y हो गया सिक्योरिटी रिटर्न, x हो गया market return, A plus B मेरा कांस्टेंट हो गया। A को यहां बोलते हैं अल्फा और B को यहां बोलते हैं बीटा।
तो कैरेक्टरिस्टिक लाइन का इक्वेशन हो गया आर एस, जो एवरेज हो गया R S bar is equal to alpha plus beta security into R M bar. So यहां पे हो गया मेरा ये कैरेक्टरिस्टिक लाइन का इक्वेशन, ठीक है। तो आइए एक बार मैं तीनों इक्वेशन को आपको अलग से बता दूं ताकि आपको ध्यान हो जाए। चलिए थोड़ा और पीछे से भी रिवाइज करते हैं। एक हो गया शार्पेज रेशियो, एक हो गया ट्रेनर रेशियो और एक हो गया आपका जेनसन्स रेशियो, ठीक है। ये क्या हो गया, actual return minus risk return, standard deviation of portfolio, actual return minus risk return upon beta of portfolio, actual return minus CAPM return, ठीक है। ये तो हो गया आपका तीन बैक टू बैक और इसमें आपका हो गया हायर द बेटर, यहां कोई दिक्कत नहीं है। आइए अब आपका हो गया यहां पर security market line, capital market line और कैरेक्टरिस्टिक लाइन। यहां पर क्या हो गया, सिक्योरिटी मार्केट लाइन का इक्वेशन हो क्या हो गया, R F plus R M minus R F. यहां पर ये तो होगा ही, यहां भी यही होगा R F plus R M minus R F, ठीक है। और यहां पर क्या होगा, y is equal to A plus B X. तो इसका आपका इक्वेशन बनेगा, इसका इक्वेशन बनेगा, अभी थोड़ी देर में बनाते हैं, पहले ये कर लें। ये हो गया beta of security upon beta of market. Beta of market क्या होता है, हमेशा वन होता है, तो ऑब्वियसली बात है हम कभी वन यूज ही नहीं करते हैं। ये हो गया standard deviation of security upon standard deviation of market, ठीक है। अब ये क्या हो गया, ये हो गया R S bar is equal to Y is equal to A, A को हमने अल्फा बोल लिया, प्लस बी, बी को हमने बीटा बोल लिया, इंटू आर एम बार, ठीक है। तो आपको तीनों इक्वेशन बैक टू बैक आ गया। तो एग्जाम में आपको इक्वेशन निकालने के लिए बोलेगा तो आप आराम से इक्वेशन निकाल सकते हैं। ये सीएपीएम रिटर्न का इक्वेशन है, सीएपीएम रिटर्न का ये इक्वेशन है, ये एसएमएल रिटर्न का इक्वेशन है, ठीक है, fine, no problem at all. तो ये आपका आ गया, तीनों केस में आपको इक्वेशन ड्रॉ करना आ गया। ये एसएमएल है, ये सीएमएल है और ये कैरेक्टरिस्टिक लाइन है। ये क्या रिलेशन बताता है, ये बीटा और सिक्योरिटी रिटर्न का रिलेशन बताता है, ये स्टैंडर्ड डेविएशन और सिक्योरिटी रिटर्न का रिलेशन बताता है, और ये मार्केट और आरएस का रिलेशन बताता है, ठीक है। ध्यान रहेगा हमेशा, आराम से एक बार माइंड में एकदम इसको फिट कर लीजिए। चलिए सर आगे बढ़ते हैं, बढ़िए सर।
अब यहाँ पर बात आता है स्लोप का, ठीक है। तो slope of security market line क्या होगा? R M minus R F divided by beta of market, ठीक है। Slope y is equal to A plus B X का फॉर्मूला हमने बनाया, b मतलब क्या होता है? स्लोप होता है। तो अगर आपको सिर्फ स्लोप पूछा गया कि भैया सिर्फ स्लोप बताओ, तो slope of security market line क्या होता है? R M minus R F upon beta of market. उसी तरह से slope of capital market line क्या होगा? R M minus R F upon standard deviation of market, ठीक है। न्यूमरेटर सेम है, R M minus R F, beta of market तो हमेशा इक्वल्स टू वन होता है, तो आप नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा। Slope of security market line आपको आ गया, slope of capital market line आ गया, and slope of characteristic line क्या होगा? That is beta only. Beta of security will be slope of characteristic line. Slope मतलब क्या हुआ? Y is equal to A plus B X. So B को हम यहाँ पे डिनोट कर रहे हैं, तो कैपिटल मार्केट लाइन में वो था R M minus R F upon standard deviation of market. Capital market line हो गया, सिक्योरिटी मार्केट लाइन में था R M minus R F upon beta of market, और कैरेक्टरिस्टिक लाइन में हो गया बीटा स्लोप। तो आपको अगर यहाँ पर स्लोप भी पूछा जा रहा है तो आप स्लोप भी निकाल देंगे। यहाँ पर अगर आपको एक स्लोप का हिंट दिया जा रहा है कि स्लोप निकालो, तो स्लोप हो गया यहाँ पर R M minus R F beta market, यहाँ स्लोप हो गया R M minus R F upon standard deviation market, और यहाँ पर स्लोप हो गया बीटा ऑफ सिक्योरिटी। तो capital market line, security market line और कैरेक्टरिस्टिक लाइन का हमने इक्वेशन बनाया और अकॉर्डिंगली हमने स्लोप लिखा। याद रखिएगा एक चीज और कि जब भी आपको इक्वेशन बोलने, बोल रहा है कि भाई इक्वेशन फॉर्म में लिखो, ठीक है, इक्वेशन फॉर्म में लिखो, आपको मान लीजिए बोला जा रहा है कि कैरेक्टरिस्टिक लाइन आप बनाओ, क्या कैरेक्टरिस्टिक लाइन होगा, ठीक है। सो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर हमने कैरेक्टरिस्टिक लाइन अगर एग्जाम में पूछा जा रहा है तो हमने सिर्फ ये इतना इक्वेशन लिखकर छोड़ देंगे, ये एग्जाम का सवाल है। तो आरएस और आरएम में हमने कोई वैल्यू पुट नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि ये वेरिएबल्स हैं, क्योंकि ये वेरिएबल्स है, अदरवाइज इक्वेशन फॉर्म में तो बन ही नहीं पाएगा। तो जब भी आपको इक्वेशन लिखने के लिए बोल रहा है, आपको दो वेरिएबल एज it is रखने हैं, उसमें कोई वैल्यू पुट नहीं करना है। जैसे कौन-कौन से होंगे वो, y और x होंगे, y और x होंगे। तो यहाँ पर जैसे आरएस में हमने कोई इक्वेशन पुट नहीं किया और हमने आरएम में कोई इक्वेशन, कोई भी वैल्यू पुट नहीं किया। इनफैक्ट हमने इसको ऐसे ही रखा जैसे मेन इक्वेशन में था, कोई हमने इस मैथमेटिकल एक्सप्रेशन नहीं दिया, क्योंकि अदरवाइज वो इक्वेशन फॉर्म में बन ही नहीं पाएगा। ए और बी में हमेशा वैल्यू आप डालेंगे, ए और बी में हमेशा वैल्यू डालेंगे और यहाँ पर इसे साइलेंट रहेंगे। आर एस बार और आर एम बार को हमेशा यहाँ पर एज it is रखेंगे, वेरिएबल्स हैं तो यहाँ पर इसमें कुछ पुट नहीं करेंगे। जो कांस्टेंट है, जो हर एक सिचुएशन में होगा, ए और बी कभी चेंज नहीं होगा, तो उसको तो आप अकॉर्डिंगली क्वांटिफाई करेंगे। फाइन सर, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, सो हमने बहुत सारी चीजें पढ़ ली अभी अभी में। हमने पढ़ लिया Treynor's ratio, Sharpe's ratio, Jensen's measure पढ़ा, हमने capital market line, security market line, characteristic line पढ़ा, हमने slope of capital market line, security market line और कैरेक्टरिस्टिक लाइन पढ़ा। ठीक है, बहुत छोटे-छोटे इक्वेशन है लेकिन काम के इक्वेशन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Calculation of beta when return figure is not directly given in question. Beta तो हमेशा रिटर्न फिगर से निकलता है। It may be noted that जब भी आप बीटा निकालेंगे आपको रिटर्न चाहिए, आरएस का रिटर्न चाहिए और आरएम का रिटर्न चाहिए। अगर क्वेश्चन में रिटर्न का फिगर नहीं दिया है तो घबराने की जरूरत नहीं है, आप इस इक्वेशन से आप रिटर्न का फिगर निकाल सकते हैं एंड then फिर अपना बीटा कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर क्वेश्चन में रिटर्न का फिगर नहीं दिया हुआ है तो ध्यान रखिएगा, पहले हमें रिटर्न का फिगर कैलकुलेट करना है एंड then फिर हम बीटा निकालेंगे। बीटा कैसे निकालते हैं हमने अभी सीखा, बहुत क्वेश्चंस आपको खुद मैंने वीडियो पॉज करके करवाया है। बीटा निकालना आता है, बीटा रिटर्न के फिगर से निकलता है, प्राइस दिया हुआ है तो प्राइस के फिगर से रिटर्न नहीं निकलता, उसको पहले हमें रिटर्न बनाना होगा, then फिर हम वहाँ पर बीटा निकालेंगे। ठीक है सर, फाइन। चलिए आगे बढ़ते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन में एक से ज्यादा रिस्क फ्री रेट दिया होता है, कभी-कभी क्वेश्चन में एक से ज्यादा रिस्क फ्री रेट दिया होता है, तो उस केस में हमें क्या करना चाहिए, हमें सिंपल एवरेज ले लेना चाहिए और हमें तो एक रिस्क फ्री रेट चाहिए। तो कभी-कभी क्वेश्चन में एक से ज्यादा रिस्क फ्री रेट दिया होता है तो हम सिंपल एवरेज लेकर फिर उसे सीएपीएम में यूज कर देंगे। जैसे इस क्वेश्चन में दो रिस्क फ्री रेट दिया हुआ था, 4.3 एंड 4.6, हमने एवरेज कर दिया और हमने एक रिस्क फ्री रेट लिया। जब भी क्वेश्चन में दो रिस्क फ्री रेट दिया होगा हमें एक रिस्क फ्री रेट से ही काम चलाना है, हम एवरेज कर कर हम जो रिस्क फ्री रेट रिक्वायर्ड होगा वो कैलकुलेट कर लेंगे। Fine sir. Calculation of expected MPS when probability is given. Expected MPS, expected word से आप बहुत फेमिलियर हैं। एक्सपेक्टेड, जब भी प्रोबेबिलिटी होता है एक्सपेक्टेड वर्ड यूज होता है, आप एक्सपेक्टेड वर्ड से बहुत ज्यादा फेमिलियर हैं। तो आइए ऐसा करते हैं, हम आपको एक एग्जांपल देते हैं, आप बताइए इस क्वेश्चन में एक्सपेक्टेड P1 क्या होगा, expected price per share year hence, एक साल बाद एक्सपेक्टेड प्राइस क्या होगा। एक्सपेक्टेड प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है, हर एक प्राइस के साथ उसकी प्रोबेबिलिटी दी हुई है।
तो I hope आपने इसका आंसर बिल्कुल सही निकाला है। एक्सपेक्टेड प्राइस निकालना आपको आ गया। हर एक प्राइस के साथ उसमें प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई कर दीजिए, कैलकुलेटर में सॉल्व हो जाएगा ये सारे क्वेश्चन। तो आपका एक्सपेक्टेड प्राइस आ गया 10.80, आपका एक्सपेक्टेड प्राइस आ गया 10.80। एक्सपेक्टेड प्राइस भी आपको निकालना आ गया है। Fine sir. Under valued and over valued using Jensen's measure. आप एक बात बताइए, अगर मान लीजिए यहां पर जेनसन्स मेजर पॉजिटिव निकला, अगर जेनसन्स मेजर पॉजिटिव निकला, इसका क्या मतलब है कि एक्चुअल ज्यादा है और सीएपीएम कम है, और सीएपीएम कम होता है तो हम क्या बोलते हैं, अंडर वैल्यूड बोलते हैं। तो अंडर वैल्यूड को हम क्या करते हैं, बाई करते हैं। आप हमेशा ध्यान रखिएगा, एक चीज हमेशा ध्यान रखिए, सीएपीएम कम तो अंडर वैल्यूड, सीएपीएम ज्यादा तो ओवर वैल्यूड, सीएपीएम बराबर तो करेक्टली वैल्यूड। इस चैप्टर में ओवर वैल्यूड अंडर वैल्यूड सीएपीएम को बेस मानकर हम कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए पॉजिटिव निकला, जेनसन्स मेजर जो अभी अभी हमने करा, अगर वो पॉजिटिव निकला तो इसका क्या मतलब है, सीएपीएम कम है और सीएपीएम कम होता है तो अंडर वैल्यूड बोलते हैं। सेम इसी तरह से नेगेटिव निकला तो इसका मतलब सीएपीएम ज्यादा है तो उसको ओवर वैल्यूड बोलेंगे, और ओवर वैल्यूड को हम सेल करते हैं, इसे हम अच्छा नहीं मानते हैं। और जीरो है तो करेक्टली वैल्यूड है, इसे होल्ड करेंगे। हम अच्छा क्यों नहीं मानेंगे, क्योंकि सीएपीएम रिटर्न ज्यादा है, हमें ज्यादा मिलना चाहिए, लेकिन एक्चुअल कम है। एक्चुअल हमेशा ज्यादा होना चाहिए, अगर एक्चुअल ज्यादा होगा तो हमेशा बाई करेंगे, ये डिसीजन गलत नहीं होना चाहिए। और सीएपीएम कम है तो अंडर वैल्यूड बोल दिया, सीएपीएम ज्यादा है तो ओवर वैल्यूड बोल दिया, अच्छी सिचुएशन है तो बाई करेंगे, अच्छी सिचुएशन नहीं है तो सेल करेंगे, बस सिंपल। बताइए, चले आगे, चलिए sir, fine. Confusion regarding the word alpha. So alpha यहां पर जो वर्ड है वो दो जगह यूज होता है। पहले आपको ध्यान होगा जो जेनसन्स हमने बोला था, तो जेनसन्स अल्फा भी बोलते हैं उसे, उसे क्या कहते हैं, actual return minus CAPM return, actual return minus CAPM return. और एक करेक्टरिस्टिक लाइन वाले को भी अल्फा कहते हैं, जहां पर हमने बोला था y is equal to a plus b x, तो a को हमने अल्फा डिफाइन किया था थोड़ी देर पहले। सो a is equal to क्या हो गया, R S bar minus beta security into R M bar. So ये हमेशा ध्यान रखेंगे, जिस तरह से क्वेश्चन आएगा उसी तरह से आपको आंसर देना है।
और जैसे जैसे आपको क्लास में कराया गया है वैसे ही करना चाहिए, मेरा मानना है। अगर फिर भी आपको लगता है कि कंफ्यूजन है तो दोनों ही कैलकुलेट करके आ जाइए। अगर क्वेश्चन में सिर्फ बोलता है कैलकुलेट अल्फा, तो डाउट ये होता है कि जेंसन अल्फा कैलकुलेट करना है या कैरेक्टरिस्टिक लाइन अल्फा कैलकुलेट करना है। सो, अगर कंफ्यूजन बरकरार रहे और अगर क्लास के क्वेश्चंस जो एकदम जो क्लास में जो एजम्पशन से कराए गए हैं वो नहीं आए तो आप दोनों ही करके आ जाइएगा। अदरवाइज जो क्लास में जिस तरह से एजम्पशंस लिया है आपको उसी तरह से करना चाहिए। Actual return minus CAPM return, और यहां पर हो गया y is equals to a plus bx, a is alpha here, so a is equals to RS bar minus beta security into RM bar. So Jensen's alpha भी हो गया और कैरेक्टरिस्टिक लाइन अल्फा भी हो गया, दोनों को ही इस चैप्टर में अल्फा बोला जाता है। ठीक है, fine sir, no problem at all. आइए Friends, अब हम एक नया कॉन्सेप्ट और करते हैं, arbitrage pricing theory. Arbitrage pricing theory CAPM जैसा ही होता है, बस यहां पर एक बीटा की जगह various various other other factors के बीटा होते हैं। सो आप देख सकते हैं हमारा सीएपीएम का इक्वेशन क्या होता था, RF plus beta into risk premium. So हमारा एपीटी का इक्वेशन क्या है, RF plus beta risk premium, लेकिन यहां पर risk premium of each factor, जितने भी फैक्टर्स क्वेश्चन में दिए रहेंगे उन सब का यहां पर लेकर हमें चलना है। Total return as per APT तभी आएगा। सर रिस्क प्रीमियम कैसे कैलकुलेट होगा? प्रीमियम मतलब क्या होता है, एक्स्ट्रा। सो इसका सिंपल इक्वेशन ये है, actual return minus expected return. So ये मेरे को प्रीमियम देगा, ये मुझे एक्स्ट्रा अमाउंट कैलकुलेट करके देगा, actual return minus expected return, actual return minus expected return, risk premium निकालने का सिंपल सा तरीका। सो आइए इसमें मैं आपको एक क्वेश्चन शो कर रहा हूं, उसका आप कैलकुलेटर में आंसर निकालने की कोशिश कीजिएगा या रफ पेज में निकालने की कोशिश कीजिएगा। 14A है हमारे बुक में ये क्वेश्चन और डेफिनेटली आपका ये एग्जाम का क्वेश्चन है और ये भी आपका आराम से हो जाएगा, मेरा मानना है। सो आप ये क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, वीडियो पॉज कीजिए और आंसर फिर क्रॉस चेक करिएगा। यहां पर हमें बहुत सारे बीटा दिए हुए हैं, बहुत सारे अलग-अलग फैक्टर्स के बीटा दिए हुए हैं और हमें एक्चुअल रिटर्न दिया हुआ है, एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया हुआ है, हमें रिटर्न निकालना है, रिस्क फ्री रेट दिया हुआ है R F plus beta into risk premium plus beta into risk premium plus beta into risk premium. Video pause कीजिए और आंसर निकालिए। 5 नंबर का ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है। Fine sir.
चलिए I hope आपने आंसर निकाल दिया होगा। So R F plus beta into risk premium, beta into risk premium, beta into risk premium, beta into risk premium, beta into risk premium. So आपका टोटल रिटर्न आ गया 19.0125, 19.0125। ये 5 नंबर का क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है। फाइन सर, बहुत ही सिंपल है और मेरे नॉलेज से सभी स्टूडेंट ने ये सही किया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। When return are required to be calculated for two financial year, जब दो फाइनेंशियल ईयर्स के डाटा दिए गए हों और रिटर्न निकालना हो तो कैसे निकालेंगे? तो मान लीजिए अगर फर्स्ट ईयर का डाटा दिया हुआ हो पी जीरो और पी वन, तो फर्स्ट ईयर का रिटर्न कैसे निकलेगा? 220 माइनस 200 अपॉन 200। और सेकेंड ईयर का कैसे निकलेगा? 253। सो जो सेकेंड ईयर के लिए फर्स्ट ईयर एंड मेरा बेस हो जाएगा 253। यहां पर हम 200 नहीं करेंगे, यहां पे 200 करेंगे तो गलत हो जाएगा। प्रीवियस ईयर का जो बेस है वो हम लेंगे यहां पर P zero upon P zero. So यहां पर आपका दोनों जगह रिटर्न आ गया। तो कॉन्सेप्ट का लाइन क्या है? In such case second year financial year, second financial year first year end should be taken as base. For second financial year first year end should be taken base. यहां पर हमने सेकेंड फाइनेंशियल ईयर कैलकुलेट करने के लिए जो फर्स्ट ईयर एंड का हमने डाटा लिया है 220 upon 220। Fine, no problem at all. चलिए सर, कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ते हैं। Beta in case of merger, merger का चैप्टर हमने ऑलरेडी रिवाइज करवा दिया है। अगर बीटा दो कंपनी का मर्जर और दोनों कंपनी का अगर हमें एक कंबाइंड बीटा निकालना है तो सिंपल सा एक लाइन ध्यान रखेंगे, beta of merged company will be weighted average beta, will be weighted average beta of individual company. Beta of merged company will be weighted average beta of individual company. So ये आपका इक्वेशन होगा, beta of A limited into weight of A limited, beta of B limited into weight of B limited. दो कंपनी का बीटा निकालना बड़ा आसान है। मर्जर के केस में आप सीधा वेटेड एवरेज ले लीजिए, दोनों कंपनी की बीटा दी गई होगी, आप वेटेड एवरेज कर कर बीटा ऑफ मर्ज्ड कंपनी आराम से निकाल सकते हैं। Fine sir. When price of equity is given cum dividend, जब price of equity cum dividend या कम डिबेंचर अगर दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे, उस केस में हम कम वाला जो अमाउंट है उसे हटाकर एक्स बेसिस पे सॉल्व करेंगे। मैंने आपको ये पहले भी बताया है, sometimes in question by mistake price of equity share is clubbed with price of any other security. Price of equity share is clubbed with price of any other security. So उस केस में हम क्या करेंगे, we should deduct और remove that price and solve our question accordingly. मतलब जैसा कि अगर मैं आपको एक क्वेश्चन शो करता हूं, मान लीजिए मैं यहां पर आपको एक क्वेश्चन शो करता हूं, यहां पर आपको लिखा हुआ है कि the existing price of an equity share is 106 which is cum debenture of rupees 6। तो इसका मतलब 106 रुपए में 6 रुपए डिबेंचर की वैल्यू मिली हुई है। तो हमें अपने कैलकुलेशन में क्या लेना चाहिए, हमें अपने कैलकुलेशन में सिर्फ 100 लेना चाहिए, 106 रुपए नहीं लेना चाहिए। तो यहां पर हमें अगर कम देकर कुछ भी लिखा हुआ है, अगर कोई भी अमाउंट इंक्लूड किया हुआ है इक्विटी शेयर में, तो उसको हटाकर ही वापस हम आगे का कैलकुलेशन करेंगे। Fine sir. Portfolio rebalancing, portfolio rebalancing मतलब क्या होता है कि हम पोर्टफोलियो को रीसफल भी कर सकते हैं। मान लीजिए हमारे पोर्टफोलियो में बहुत सारे सिक्योरिटीज हैं, हमें उन्हें रीसफल करना है, कोई बाई करना है, कोई सेल करना है, कुछ रिक्वायरमेंट क्वेश्चन में दिए होते हैं, जैसे कि वेट सेम रहना चाहिए। सो वेट सेम रहना चाहिए, तो अगर वेट सेम रखने के लिए या तो हमें जो हमारे पास ज़्यादा क्वांटिटी में कोई शेयर्स हैं तो उन्हें हमें बेचना होगा, और जो हमारे पास कम क्वांटिटी में शेयर्स हैं उन्हें खरीदना होगा। पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग एक तरह का बाइंग एंड सेलिंग एक्सरसाइज है जो कि डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए हम करते हैं। Fine sir. Can market return and risk free return of any two security be different? No, it can not be different. For any two security belonging to a particular economy, RM rate and RF rate will always be same. Fine. बहुत सारे क्वेश्चंस हमने करे हैं जहां पर आप ये पाएंगे कि आरएम और आरएफ दोनों सिक्योरिटी का सेम होता है। जैसे कि आपको सीएपीएम इक्वेशन पता होना चाहिए, RF plus beta security into RM minus RF. Fine. So अगर मैं टाटा लिमिटेड के लिए काम कर रहा हूं तब आरएफ और आरएम सेम रहेगा। मतलब अगर टाटा लिमिटेड के लिए आरएफ 10% है और आरएम 15% है, तो रिलायंस के लिए भी, रिलायंस लिमिटेड के लिए भी हमारा ये सेम रहेगा आरएफ और आरएम। फाइन, कोई दिक्कत नहीं है, उसके लिए भी 10% और 15% रहेगा। हाँ, बीटा अलग हो सकता है, मान लीजिए इसका बीटा 2 है और मान लीजिए इसका बीटा है 3, बीटा अलग हो सकता है, लेकिन कहने का मतलब यह है कि आरएम और आरएफ हमेशा सेम रहेगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, no problem at all.
Fine sir. CAPM versus APT, तो सीएपीएम में सिंपल है, एक बीटा होता है, मार्केट बीटा दिया होता है, और एपीटी में जो अभी अभी हमने किया आर्बिट्रेज प्राइसिंग थ्योरी, उसमें एक से ज्यादा बीटा होगा, अलग-अलग फैक्टर का अलग-अलग बीटा होगा। ठीक है, as already stated both CAPM and APT helps in calculating return, दोनों ही रिटर्न निकालने में मदद करता है। सीएपीएम सिर्फ मार्केट का बीटा कंसीडर करता है और APT all types of beta consider करता है, जैसे अभी हमने थोड़ी देर पहले ही क्वेश्चन किया था। तो सिंपल है, सीएपीएम में एक बीटा होगा, एपीटी में एक से ज्यादा बीटा होगा। Portfolio consisting of purchasing, selling and borrowing. So हमें ऐसा लगता है पोर्टफोलियो मतलब सिर्फ बाइंग ही बाइंग होता है, ऐसा नहीं है। पोर्टफोलियो में हम सेलिंग एक्टिविटी भी कर सकते हैं, बोरोइंग एक्टिविटी भी कर सकते हैं और परचेजिंग एक्टिविटी भी कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं यहां पे बात करूं कि मेरे पास एक लाख रुपए इन्वेस्ट करने का था, लेकिन मैंने डेढ़ लाख इन्वेस्ट किया। मेरे पास एक लाख रुपए इन्वेस्ट करने का था, लेकिन मैंने डेढ़ लाख इन्वेस्ट किया, तो पचास हजार कहां से आया? पचास हजार का मैंने सिक्योरिटी बी सेल किया। ठीक है, तो ये भी पोर्टफोलियो का ही पार्ट माना जाएगा। सेम इसी तरह से अगर मैं एक और बात बताऊं कि मेरे पास एक लाख का पैसा था इन्वेस्ट करने के लिए, लेकिन मैंने तीन लाख इन्वेस्ट कर दिया सिक्योरिटी ए में। मेरे पास एक लाख रुपए था इन्वेस्ट करने के लिए, लेकिन मैंने तीन लाख इन्वेस्ट कर दिया सिक्योरिटी ए में, तो बाकी के कहां से आए? एक लाख का मैंने सिक्योरिटी बी बेचा और एक लाख का मैंने बोरो किया, एक लाख का मैंने बोरो किया और एक लाख का सिक्योरिटी बेचा, तब जाके मेरे पास तीन लाख आए थे, तो मेरे पास एक लाख ही। Fine sir, no problem at all. Calculation of risk of investment portfolio relative to that of market. जब भी क्वेश्चन में ये वर्ड यूज किया गया हो, risk of investment portfolio relative to that of market, इसका मतलब हमें बीटा निकालना है। फिर से रिपीट कर रहे हैं, जब भी क्वेश्चन में ये वर्ड यूज किया गया है risk of investment portfolio relative to that of market, तो इसका मतलब हमें बीटा निकालना है। फाइन, यहां पर हम कमेंट भी करते हैं, तो यहां पर हम क्या करते हैं, पहला स्टेप में हम एक्चुअल बीटा निकाल देते हैं by using weighted average. Beta दिया होगा, एक्चुअल बीटा निकाल दीजिए। फिर हम क्या करेंगे, हम फेयर बीटा निकालेंगे सीएपीएम से यूज कर कर। एक्चुअल बीटा निकल गया, जो बीटा दिया हुआ है उसको वेटेड एवरेज कर दीजिए तो एक्चुअल बीटा निकल जाएगा। फिर हम फेयर बीटा निकालेंगे सीएपीएम यूज कर कर। अगर मेरा फेयर बीटा लेस होगा, अगर मेरा फेयर बीटा लेस होगा एक्चुअल बीटा से, तो इसका मतलब मेरी पोर्टफोलियो ज्यादा रिस्क ले रही है with respect to market.
अगर मेरी एक्चुअल बीटा है मान लीजिए दो और फेयर बीटा मान लीजिए पॉइंट फाइव है, अगर एक्चुअल बीटा है दो और फेयर बीटा पॉइंट फाइव है तो इसका मतलब मैं ज्यादा रिस्क ले रहा हूं। इसका मतलब मैं ज्यादा रिस्क, कमेंट लिखना है बस कि मैं ज्यादा रिस्क ले रहा हूं relative to that of market. Actual beta कैसे कैलकुलेट होगा, जैसे हमने पहले बताया था वेटेड एवरेज बीटा, और फेयर बीटा कैसे कैलकुलेट होगा बाय यूजिंग सीएपीएम। सीएपीएम में सारा डाटा पुट करिए और फेयर बीटा निकाल दीजिए। तो जब भी क्वेश्चन में ये वर्ड पूछा जा रहा है risk of investment portfolio relative to that of market, हमें बीटा कैलकुलेट करना है नंबर वन। नंबर टू, हमें कमेंट भी करने के लिए बोला जाएगा, तो हम एक्चुअल बीटा निकाल दे पहले, फेयर बीटा निकाल दे सीएपीएम यूज करके, और अगर फेयर बीटा मेरा कम है और एक्चुअल बीटा ज्यादा है तो इसका मतलब मैं ज्यादा रिस्क ले रहा हूं relative to that of market. Fine sir. Optimum weights, अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चंस किए होंगे, जितने भी कॉन्सेप्ट्स किए होंगे, वेट्स दिया हुआ होता था, लेकिन आपको क्वेश्चन में यह भी पूछ सकता है कि वैसा वेट्स बताइए, सच वेट्स बताइए जिसमें मेरा रिस्क सबसे कम हो। तो आपको इस केस में वेट्स निकालना होगा, डब्ल्यू ए और डब्ल्यू बी, डब्ल्यू ए और डब्ल्यू बी निकालना होगा, आपको वेट्स निकालना होगा। तो डब्ल्यू ए और डब्ल्यू बी, वेट्स हमेशा इक्वल्स टू वन होता है, तो डब्ल्यू बी तो हो जाएगा वन माइनस डब्ल्यू ए, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। डब्ल्यू बी हो जाएगा one minus W A. W A क्या होगा, W A is equals to, so weights आपका होगा, इसे रिटेन करने वाली बात है, W A is equals to standard deviation B square minus R A B into standard deviation A into standard deviation B upon standard deviation A square standard deviation B square minus two R A और B standard deviation A and standard deviation B. देखिए वेट्स तो आएगा ही नहीं इस पूरे फॉर्मूले में, वेट्स कहीं नहीं है इस फॉर्मूले में, क्योंकि वेट्स ही तो निकाल रहे हैं। नंबर वन बात याद रखने का तरीका। नंबर टू, जो एक बड़ा वाला फॉर्मूला था उसी से ये बनकर निकल रहा है, तो डब्ल्यू ए इधर ले गए और बाकी सबको इधर ले गए, एंड मिनिमम मैक्सिमा का कॉन्सेप्ट लगाकर ये पूरा डिराइव हुआ है। फाइन, तो definitely W A is equals to standard deviation B square, यहां पर बी है, माइनस ये वाला सेम पार्ट है, ये वाला सेम पार्ट है, ठीक है, और standard deviation A square stand plus standard deviation B square minus यहां पर टू होगा, यहां पर ध्यान रखेंगे यहां भी माइनस है और यहां भी माइनस है, ठीक है। I hope आप इसको रिटेन कर पाएंगे एग्जाम के लिए, because इससे भी डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। और W B is equal to one minus W A, ठीक है, फाइन। क्लास में तो हमने इसका पूरा डेरिवेशन और लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग दिया है, बाकी आप इसको इक्वेशन को तो आपको रिटेन करना ही पड़ेगा, नो प्रॉब्लम एट ऑल। फिर से एक बार मैं रिपीट कर दूं, W A is equals to standard deviation B square minus R A B into standard deviation A into standard deviation B upon standard deviation A square plus standard deviation B square minus minus two standard deviation A standard deviation B R A और B. Fine, and W B is equals to one minus W A.
अगर मेरा वेट्स फिर निकालने के बोला जा रहा है और आर अगर माइनस वन है, अगर आर माइनस वन है तो हम यहाँ पे एक शॉर्टकट यूज कर सकते हैं। आर माइनस वन है तो हम शॉर्टकट यूज कर सकते हैं। सबसे पहला अल्टरनेटिव है तो सेम एज एबव, पहला तो है सेम एज एबव, दूसरा है एक शॉर्टकट तरीका यूज कर सकते हैं, वो ये है W B is equals to standard deviation B upon standard deviation A plus standard deviation B. ये शॉर्टकट तरीका, इसमें थोड़ा कम याद करने की जरूरत है और कम यहाँ पे रिटेन करने की जरूरत है, लेकिन ये तभी लगेगा जब आर माइनस वन होगा, ये तभी लगेगा जब आर माइनस वन होगा, standard deviation B upon standard deviation A plus standard deviation B. Fine sir, ये वेट्स निकालने का तरीका है। ट्रीटमेंट ऑफ इन्फ्लेशन, जब भी इन्फ्लेशन रेट बढ़ेगा आपको क्या करना है, revised KE is equals to KE revise होगा, existing KE plus rise in inflation rate. और जब भी इन्फ्लेशन रेट गिरेगा रिवाइज्ड केई क्या होगा, existing KE minus fall in inflation rate. तो ध्यान रखेंगे, राइज होगा तो प्लस, फॉल होगा तो माइनस। एग्जिस्टिंग केई आपको क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा, आपको जो इन्फ्लेशन रेट से बढ़ रहा है उसमें ऐड कर देना है, जिस इन्फ्लेशन रेट से गिर रहा है उसमें लेस कर देना है। Fine sir, no problem at all. Calculation of beta using CAPM, तो सीएपीएम रिटर्न का इक्वेशन सबको पता है, CAPM return minus equals to RF plus beta into RM minus RF. CAPM return is equals to RF plus beta security into RM minus RF. So beta security क्या होगा, बीटा सिक्योरिटी को आप इधर ले आइए, बाकी सबको उधर ले जाइए, तो CAPM return minus RF upon RM minus RF. Beta security is equals to CAPM return minus RF upon RM minus RF. Fine, no problem at all. चलिए सर, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ते हैं। बढ़िए सर, तो ये छोटी-छोटी चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी होगी और ये सब एग्जाम में बहुत ज्यादा काम आएँगे। Fine sir. So Friends, कभी-कभी क्या होता है, एक्चुअल रिटर्न और सीएपीएम रिटर्न में कंफ्यूजन होता है। मैं फिर से आपको बता दूँ, एक्चुअल रिटर्न या तो क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा, या आप एवरेज रिटर्न जो आपने स्टार्टिंग में कैलकुलेट किया था, या एक्सपेक्टेड रिटर्न जो आपने स्टार्टिंग में कैलकुलेट किया था बाय यूजिंग प्रोबेबिलिटी, उसको एक्चुअल रिटर्न बोलेंगे। और सीएपीएम रिटर्न तो जाना पहचाना है, वो होगा RF plus beta security into RM minus RF. तो ध्यान से इन सब चीजों को देखिएगा और अपने क्वेश्चन को करिएगा। कोवेरियंस कैलकुलेशन यूजिंग बीटा, तो कोवेरियंस के अभी तक हमने कितने फॉर्मुलेस किए हैं? Covariance is equals to summation DA into DB upon N, अगर प्रोबेबिलिटी होगा तो एन नहीं होगा, probability into D A into D B summation. तो ये हमारा कोवेरियंस ए और बी का है। कोवेरियंस ए और बी एक तरह से और आ सकता है आर ए और B into standard deviation A into standard deviation B. R A और बी के फॉर्मूले से आया है। आर ए और बी क्या होता है? Covariance upon standard deviation A into standard deviation B. इसी तरह से कोवेरियंस ए और बी में हम क्या लिख सकते हैं? R A B into standard deviation A into standard deviation B. तो ये दोनों इक्वेशन जाना पहचाना है। आज मैं आपको एक और इक्वेशन दे, देता हूं कोवेरियंस का, वो ये है beta A into beta B into standard deviation market का स्क्वायर। फिर से रिपीट कर रहा हूं, beta A into beta B into standard deviation market का स्क्वायर। सो ये एक नया इक्वेशन है जो कि आप ले सकते हैं, beta A into beta B into standard deviation market square. याद रखिएगा ये इक्वेशन नॉर्मली जब सेम सिक्योरिटी का होगा तब नहीं लगेगा। मतलब क्या है कि अगर हम कोवेरियंस ऑफ ए का ए निकाल रहे हैं तब ये इक्वेशन नहीं लगेगा, क्योंकि क्वेश्चन में डाटा मिसमैच होते हैं। बाकी सब में ये इक्वेशन लग जाएगा। कोवेरियंस ए का ए के साथ क्या होता है, अभी भी थोड़ी देर पहले बताया था, कोवेरियंस ए का ए के साथ मतलब होता है variance of A, variance of A. ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, बाकी आप आराम से यूज कर सकते हैं। कोवेरियंस ए और बी क्या होता है, beta A into beta B into standard deviation market का स्क्वायर। तो कोवेरियंस निकालने के तीन इक्वेशन मैंने आपको बता दिए। चलिए sir, covariance calculation using R, जो अभी भी बताया था कि आर ए और बी क्या होता है, कोवेरियंस ए और B divided by standard deviation A into standard deviation B. तो कोवेरियंस ए और बी क्या हो गया, आर ए और B into standard deviation A into standard deviation B. So कुछ नहीं है, वहीं से निकल कर आ रहा और एक नए कॉन्सेप्ट का नाम दे दिया गया है। आपको घुमा फिरा के बात वही है कि जो बेसिक आपको कोरिलेशन निकालना आना चाहिए और कोवेरियंस निकालना आना चाहिए और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना आना चाहिए। ठीक है, कोवेरियंस ए और बी क्या हो गया, आर ए और B into standard deviation A into standard deviation B. Fine sir. Covariance matrix, कभी कभी कोवेरियंस निकालने के लिए बोलता है एक सिक्योरिटी का दूसरे सिक्योरिटी के साथ। कोवेरियंस मैट्रिक्स का बात करें कोवेरियंस, तो सबसे पहले मान लीजिए तीन सिक्योरिटी, तो ए बी सी लिख दीजिए, ए बी सी लिख दीजिए। अब हमें क्या करना है, कोवेरियंस ए का ए के साथ, कोवेरियंस ए का ए के साथ क्या होता है, वेरिएंस ही होता है, तो वेरिएंस लिख दीजिए। कोवेरियंस ए का बी के साथ, कोवेरियंस ए का सी के साथ, कोवेरियंस बी का ए के साथ, कोवेरियंस बी का बी के साथ, मतलब variance of B, covariance B का सी के साथ, कोवेरियंस सी का ए के साथ, कोवेरियंस सी का बी के साथ, कोवेरियंस सी का सी के साथ, मतलब वेरिएंस ऑफ सी। फाइन। और कोवेरियंस ए और बी निकालना आता है, बहुत सारे तरीके मैंने आपको बताए, तीन तरीके मैंने बताए कोवेरियंस को निकालने के। अभी अभी लेटेस्ट क्या बताया है, beta of A into beta of B into standard deviation market का स्क्वायर। तो ये आपका हो गया covariance matrix. Fine, no problem at all.
अब सवाल उठता है कि बीटा फिगर कैसे एक्सप्रेस किया जाता है, तो हमेशा ध्यान रखेंगे बीटा फिगर टाइम्स में एक्सप्रेस किया जाता है, हम परसेंटेज नहीं लगाते। बीटा मान लीजिए दो बीटा है तो, तो हम परसेंटेज नहीं लगाते, हम बीटा को हमेशा किस पे एक्सप्रेस करते हैं, बीटा को हमेशा टाइम्स में एक्सप्रेस करते हैं कि ये टाइम्स का मेजरमेंट है, ठीक है। जैसे पी रेशियो, पी रेशियो भी टाइम्स का मेजरमेंट है, ठीक है सर। अब सवाल ये उठता है कि हम टाइम्स को परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट करें। हम टाइम्स को परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए हमें मल्टीप्लाई करना होगा स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट के साथ। अगर हम टाइम्स को परसेंटेज में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हमें टोटल रिस्क ऑफ मार्केट के साथ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब जाकर टाइम्स परसेंटेज में बदल जाएगा। सर आप ये क्यों कह रहे हैं? नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के लिए मैं ये बात कह रहा हूं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में आपको निकालने बोल रहा है सिस्टमेटिक रिस्क। अब सिस्टमेटिक रिस्क निकालने बोला है तो कैसे निकालेंगे? याद रखिएगा जब भी क्वेश्चन में सिस्टमेटिक रिस्क निकालने बोलेगा हम इन टर्म्स ऑफ वेरिएंस ही बात करेंगे। वेरिएंस मतलब होता है square form, standard deviation square, variance मतलब होता है इन स्क्वायर फॉर्म, ठीक है। चलिए, तो अगर हमें बोला है फॉर सिक्योरिटी का निकालना, अगर मैं सिस्टमेटिक रिस्क बोला है सिक्योरिटी का निकालना, तो मैंने क्या कहा था, beta is a measure of systematic risk, और इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए। परसेंटेज में निकालने के लिए हम क्या निकाल रहे हैं, परसेंटेज में तो निकाल रहे हैं। सिस्टमेटिक रिस्क किसमें निकलता है? सिस्टमेटिक रिस्क निकलता है परसेंटेज में, सिस्टमेटिक रिस्क निकलता है परसेंटेज में, क्योंकि स्क्वायर फॉर्म में है तो हमें स्क्वायर करना होगा। Portfolio की जगह पी हो जाएगा, बाकी स्क्वायर फॉर्म में है तो हमें स्क्वायर करना होगा। सर फिर से एक बार बता दीजिए, फिर से बता दे रहे हैं। अगर मान लीजिए टोटल रिस्क निकालने के लिए बोला है तो टोटल रिस्क क्या होता है, परसेंटेज में होता है। टोटल रिस्क दो प्रकार का होता है, systematic risk plus unsystematic risk, ये भी बता दिया गया है। सिस्टमेटिक रिस्क क्या होता है, बीटा होता है, लेकिन बीटा क्या है, टाइम्स का मेजरमेंट, तो इसको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मार्केट से, क्योंकि यहां पर हम इन टर्म्स ऑफ वेरिएंस बात कर रहे हैं तो यहां पर भी इन टर्म्स ऑफ वेरिएंस बात करेंगे, मतलब इन टर्म्स ऑफ स्क्वायर रहेगा। और अनसिस्टमेटिक रिस्क क्या होता है, total risk minus systematic risk, total risk minus systematic risk. Fine, no problem at all, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए सर, सो हमें सिस्टमेटिक रिस्क निकालना आ गया। अब हम अनसिस्टमेटिक रिस्क निकालना सीखते हैं। हमें सिस्टमेटिक रिस्क निकालना आ गया, अब हम अनसिस्टमेटिक रिस्क निकालना सीखते हैं। अनसिस्टमेटिक रिस्क अभी अभी आपने बताया, total risk minus systematic risk, total risk minus systematic risk, और ये हो गया सिक्योरिटी का। अगर Portfolio है तो कोई दिक्कत नहीं है, total risk of portfolio minus systematic risk of portfolio. Unsystematic risk को रेसिडुअल, रेसिडुअल मतलब बचा कुचा, रेसिडुअल रिस्क भी बोलते हैं इसको, रैंडम एरर भी बोला जाता है। रेसिडुअल रिस्क मतलब जो बच गया, Total risk minus systematic risk. Fine, कोई दिक्कत नहीं है। अल्टरनेटिव टू, अल्टरनेटिव टू एक तरह का और तरीका है अनसिस्टमेटिक रिस्क ऑफ portfolio निकालने का। आप unsystematic risk A square into weight A square, unsystematic risk B square into weight B square. आप इस तरह से भी, इस तरह से भी आप अनसिस्टमेटिक रिस्क निकाल सकते हैं। Unsystematic risk A square into W A square plus unsystematic risk B square into W B square. अगर अनसिस्टमेटिक रिस्क किसी किसी क्वेश्चन में ऑलरेडी स्क्वायर फॉर्म में रहता है, ऑलरेडी स्क्वायर फॉर्म में रहता है तो बार बार इसको स्क्वायर करने की जरूरत नहीं है। अगर ये स्क्वायर फॉर्म में नहीं है तो स्क्वायर करने की जरूरत है। ये इस तरह के क्वेश्चंस आपने जरूर किए होंगे, ठीक है। अनसिस्टमेटिक रिस्क ऑफ portfolio निकालने के दो तरीके, unsystematic risk A square into W A square, unsystematic risk B square into W B square. Fine, एक बार हम पूरा रिकैप कर देते हैं। चलिए, तो टोटल रिस्क दो प्रकार का होता है, total risk in terms of variance of security, ठीक है। तो यहां पर सिस्टमेटिक रिस्क ऑफ सिक्योरिटी और unsystematic risk of security. Systematic risk क्या होता है? बीटा ऑफ सिक्योरिटी, ये टाइम्स में है, इसको कन्वर्ट करने के लिए मल्टीप्लाई करना होगा स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट के साथ, क्योंकि स्क्वायर फॉर्म है तो स्क्वायर। अनसिस्टमेटिक रिस्क क्या होगा? Total risk minus systematic risk. ये तो हो गया सिक्योरिटी का। Portfolio का unsystematic risk P square, portfolio में एक से ज्यादा कॉम्बिनेशन को portfolio कहते हैं। इसका सिस्टमेटिक रिस्क ऑफ portfolio क्या होगा? Beta P square into standard deviation market square. और इसका अनसिस्टमेटिक रिस्क पी क्या होगा? Total risk P minus systematic risk P. लेकिन इसका एक और तरीका है, इसका एक और तरीका है, वो क्या है? Unsystematic risk A square W A square plus unsystematic risk B square W B square. Fine. तो ये सिस्टमेटिक और अनसिस्टमेटिक डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में और डायरेक्ट आपको यहां पर मार्क्स मिलते हैं। सो, यहां पर हमने एक पूरा चार्ट बनाया है और बहुत ज्यादा हमने डिराइव किया था क्लास में, जो जिसका अब जरूरत नहीं है। आप सिर्फ इक्वेशन को समझिए, एग्जाम में यही काम आएगा आपको। तो standard deviation A plus B, standard deviation P square के कितने वेरिएंस हो गए, कितने प्रकार से हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। एक तो जो आपने class 10, 11, 12 foundation CPT basic education में पढ़ा था, given return P minus average return P square summation upon N, under root नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमें वेरिएंस में ही चाहिए। तो एक तो इस, हम इस तरह से निकाल सकते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ portfolio. एक कैसे निकाल सकते हैं? Standard deviation A square W A square, standard deviation B square W B square plus two standard deviation A standard deviation B W A W B R A और बी का।
एक और तरीका हो सकता है standard deviation A square W A square, standard deviation B square W square, two W A W B, R A और बी, और स्टैंडर्ड डेविएशन ए बी क्या होता है, कोवेरियंस होता है। अभी अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया गया है कि कोवेरियंस ए और बी क्या होता है, स्टैंडर्ड डेविएशन ए बी और आर ए और बी, यही होता है। अच्छा, और आगे देखिए, standard deviation A square W A square, standard deviation B square W B square, two W A W B, और कोवेरियंस क्या होता है, अभी अभी आपने बताया beta A into beta B into standard deviation market square, तो इसका भी और टुकड़ा हो सकता है। अच्छा, और आपने क्या बताया, टोटल रिस्क क्या होता है, systematic risk plus unsystematic risk. हम क्या निकाल रहे हैं, टोटल रिस्क निकाल रहे हैं। अच्छा, सिस्टमेटिक रिस्क अभी अभी आपने क्या बताया, beta P square into standard deviation market square, और अनसिस्टमेटिक रिस्क क्या बोला, unsystematic risk A square into W A square plus unsystematic risk B square into W B square. Fine sir. और एक तरीका होता है, ये हम थोड़ी देर बाद समझेंगे। तो इतने प्रकार से हम टोटल रिस्क निकाल सकते हैं। टोटल रिस्क निकालने का इतना सबसे आंसर सेम आएगा, प्रोवाइडेड डाटा क्वेश्चन में सही दिए हों। फाइन सर। एक आर स्क्वायर से भी हम सिस्टमेटिक और अनसिस्टमेटिक रिस्क कैलकुलेट कर सकते हैं। आर स्क्वायर मतलब क्या होता है, कोफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन। आर मतलब तो आपको पता है कोरिलेशन, इतने समय से यही कर रहे हैं। अब अगर हम आर स्क्वायर कर देंगे तो स्टैट्स में उसे कोफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन कहा जाता है। तो सिस्टमेटिक रिस्क कैसे निकलता है, R square into standard deviation S square, ठीक है। और अनसिस्टमेटिक रिस्क कैसे निकलेगा, one minus R square into standard deviation S square, ठीक है। इसका भी हमने पूरा डिराइव किया हुआ है, हालाँकि अभी डिराइव डेरिवेशन की जरूरत नहीं है, आप समझ लीजिएगा बस कि आर स्क्वायर दिया हुआ है तो सिस्टमेटिक रिस्क का यह इक्वेशन है, R square into standard deviation square, one minus R square into standard deviation S square, ठीक है। अब क्वेश्चन का डाटा देखना होगा, क्वेश्चन किस तरह से दिया हुआ है, क्वेश्चन का डाटा किस तरह से दिया हुआ है, जिस तरह से क्वेश्चन का डाटा दिया होगा उसी तरह से हमें क्वेश्चन करना है, इक्वेशन यूज करना है। Fine sir, no problem at all. अच्छा, स्टैटिस्टिक्स में आर स्क्वायर को कोफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, स्टैटिस्टिक्स में आर स्क्वायर को कोफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन कहा जाता है। सिस्टमेटिक रिस्क को क्या कहा जाता है, एक्सप्लेन्ड वेरिएंस।
सिस्टमेटिक रिस्क को कहा जाता है एक्सप्लेन्ड वेरिएंस और अनसिस्टमेटिक रिस्क को कहा जाता है अनएक्सप्लेन्ड वेरिएंस। ठीक है, ध्यान रखेंगे, explained variance and unexplained variance. Systematic risk को एक्सप्लेन्ड वेरिएंस कहा जाता है और अनसिस्टमेटिक रिस्क को अनएक्सप्लेन्ड वेरिएंस कहा जाता है। तो अभी अभी आपने क्या कहा, systematic risk is equal to R square into standard deviation S square. तो ये आपका क्या हुआ, टोटल वेरिएंस, ये तो टोटल रिस्क हुआ, और ये क्या हुआ, एक्सप्लेन्ड वेरिएंस। अभी अभी आपने बताया सिस्टमेटिक रिस्क को हम एक्सप्लेन्ड वेरिएंस कहते हैं, तो आर स्क्वायर का एक इक्वेशन और बन जाएगा, explained variance upon total variance, explained variance upon total variance. बहुत सिंपल है, बस आपको रिकॉल करना है, Portfolio में टर्म्स रिकॉग्नाइज करने हैं, और अदरवाइज ये चैप्टर बहुत ही ज्यादा सिंपल है, डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं इसके ऊपर। टोटल वेरिएंस और एक्सप्लेन्ड वेरिएंस, ठीक है, तो आर स्क्वायर हो गया explained variance upon total variance. चलिए sir, calculation of weights using straight line equation. कभी-कभी क्वेश्चन में वेट्स मिसिंग होता है, तो स्ट्रेट लाइन इक्वेशन जो कि ये है y is equal to A plus B x, उसको हम यूज करके हम वेट्स निकाल देते हैं। जैसे मान लीजिए डब्ल्यू ए यहां लिख दिया, डब्ल्यू बी यहां लिख दिया, इस तरह से दो चार इक्वेशन फॉर्म कर दिए और हम वेट्स निकाल लिए डब्ल्यू और डब्ल्यू बी का। ए और बी तो कांस्टेंट रहेगा और डब्ल्यू ए और डब्ल्यू बी का हमने वेट्स निकाल लिया। तो कभी-कभी वेट्स निकालने के लिए स्ट्रेट लाइन इक्वेशन का सहारा लेना पड़ता है, जैसे y is equal to A plus B x. Fine sir. Beta of cash, हमेशा ध्यान रखिएगा, बीटा ऑफ कैश हमेशा इक्वल्स टू जीरो होता है। बीटा ऑफ कैश हमेशा इक्वल्स टू जीरो होता है। Beta of cash and cash equivalent is always assume to be zero. सुना हुआ भी रहेगा, ध्यान आ जाएगा एग्जाम में, कहां एक दो नंबर के ऊपर फायदा हो जाएगा और कहां छह महीना बच जाएगा। एक एक नंबर के ऊपर बच्चा का छह महीना का नुकसान हो जाता है। एक नंबर कम तो सीए फेल, एक नंबर ज्यादा तो सीए पास। तो एक एक नंबर का बहुत फाइट रहेगा एग्जाम टाइम में। छोटी छोटी बातें लेकिन काम की बातें। Beta of cash and cash equivalent will always be assumed to be zero. Fine sir. Calculation of correct market return. तो हमेशा जब भी करेक्ट मार्केट रिटर्न पूछा जाएगा, जो भी सीएपीएम से निकल कर आएगा, सीएपीएम इक्वेशन यूज कर कर जो भी मार्केट रिटर्न निकल कर आएगा उसे हम करेक्ट मार्केट रिटर्न का नाम देंगे, उसे हम करेक्ट मार्केट रिटर्न बोलेंगे। फाइन सर, ठीक है, चलिए सर आगे बढ़े, बढ़िए sir. Can security beta be one? Yes, security beta can be one. अगर सिक्योरिटी बीटा वन है तो इसका क्या मतलब निकल कर आएगा कि मेरी जो मूवमेंट है शेयर प्राइस की और मार्केट की जो मूवमेंट है वो एग्जैक्टली सेम है, तो सिक्योरिटी बीटा डेफिनेटली वन हो सकता है। Fine sir, no problem at all.
Range of covariance, covariance का रेंज क्या होता है? बहुत स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर आर का रेंज तो आपने बता दिया minus one two plus one, लेकिन कोवेरियंस का रेंज क्या होता है? तो कोवेरियंस का रेंज होता है minus infinity to plus infinity. बोलने का मतलब यह है कि रेंज कुछ भी हो सकता है, कोवेरियंस का कोई लिमिट नहीं हो सकता। कोवेरियंस 20 भी हो सकता है, माइनस फोर्टी भी हो सकता है, माइनस टू थाउजेंड भी हो सकता है, प्लस फाइव थाउजेंड भी हो सकता है। तो covariance can be any number, ये बांधा नहीं जा सकता किसी भी लिमिट में। जैसे आर को मैंने बांध दिया था minus one two plus one के इर्द गिर्द ही आर रहेगा, वो एक रेंज फिक्स हो गया है। आर टू नहीं हो सकता, आर टू पॉइंट फाइव नहीं हो सकता, R minus one two plus one के बीच में ही होगा, पॉइंट फाइव हो सकता है, पॉइंट थ्री हो सकता है, जीरो हो सकता है, लेकिन इससे बाहर नहीं जाएगा। ठीक है सर, लेकिन कोवेरियंस जा सकता है, इसका कोई लिमिट नहीं होता, can be any number. Sharpe index model and Harry Markowitz model. तो शार्पे इंडेक्स मॉडल और हैरी मार्कोविच मॉडल हम लोगों को रिस्क कैलकुलेट करना सिखाता है। हालांकि टेक्निकली दोनों से आंसर सेम ही आना चाहिए, लेकिन कभी-कभी क्वेश्चन के डाटा के हिसाब से आंसर अलग-अलग आ सकता है। तो शार्पे इंडेक्स मॉडल अगर आपको बोलेगा तो आप टोटल रिस्क निकालेंगे, systematic risk plus unsystematic risk, ये पूरा बात आपको पहले ही बता दिया गया है सिस्टमेटिक रिस्क और अनसिस्टमेटिक रिस्क का। और हैरी मार्कोविच मॉडल बोलेगा तो ये भी बता दिया गया है, standard deviation A square W A square, standard deviation B square W B square, two standard deviation A standard deviation B W A W B R A और बी का, ठीक है। और यहां पर क्या है, beta P square into standard deviation market square, unsystematic risk A square into W A square, unsystematic risk B square into W B square. No problem at all, कोई दिक्कत नहीं है। Total risk, systematic risk plus unsystematic risk, अगर शार्पे इंडेक्स मॉडल बोला तो इस तरह से करेंगे, हैरी मार्कोविच मॉडल बोला तो इस तरह से करेंगे, किसी तरह से नहीं बोला तो जिस तरह से डाटा दिया होगा उसी तरह से करेंगे, ठीक है। चलिए sir, valuation of security chapter application PM chapter. कभी-कभी valuation of security chapter equity का भी एप्लीकेशन यहां लग जाता है, जैसे कि आप यहां देख सकते हैं, यहां पर हमने ग्रोथ मॉडल लगाया है। अब ग्रोथ मॉडल आपने कहां पढ़ा था? ग्रोथ मॉडल पढ़ा था आपने valuation of security equity chapter में। तो ग्रोथ मॉडल केई कहां पढ़ा? केई को निकालने का तरीका सीएपीएम एक्चुअल में हम लोगों का पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का कॉन्सेप्ट है। तो आप देख सकते हैं portfolio management plus valuation of security mix question भी एग्जाम में आ सकते हैं। ग्रोथ मॉडल का इक्वेशन है D zero one plus G upon K E minus G.
Mutual fund chapter application in PM chapter, कभी-कभी PORTFOLIO MANAGEMENT CHAPTER में म्यूचुअल फंड चैप्टर का भी एप्लीकेशन आ जाता है। म्यूचुअल फंड मतलब एनएवी, नेट एसेट वैल्यू, पूरा म्यूचुअल फंड चैप्टर आपको रिवाइज करके दिया है, तो ऑब्वियस बात है उस केस में भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि किसी भी चैप्टर का कहीं पे भी एप्लीकेशन आ सकता है, आप एक चैप्टर भी छोड़कर एग्जाम में नहीं जा सकते। मान लीजिए यहां पर एनएवी दिया हुआ है और क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि 99% एनएवी मेरा इक्विटी में लग रहा है, तो 99% करिए तो बैलेंस मेरा किसमें लगेगा, कैश में लगेगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। सो अब आपका आगे चलकर पोर्टफोलियो का एप्लीकेशन लगेगा। आप देख सकते हैं शार्पेज रेशियो एंड ऑल लग रहा है, क्वेश्चन में ही लग रहा है, तो क्वेश्चन में एनएवी भी लग रहा है और पोर्टफोलियो भी लग रहा है, म्यूचुअल फंड भी लग रहा है, पोर्टफोलियो भी लग रहा है। कोई भी एक चैप्टर आप एग्जाम में छोड़कर नहीं जा सकते। ठीक है sir. Long term rate versus short term risk free rate, कौन सा ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा? लॉन्ग टर्म रेट को ज्यादा इंपॉर्टेंस देना चाहिए कि short term risk free rate को ज्यादा इंपॉर्टेंस देना चाहिए? Definitely long term risk free rate को ज्यादा इंपॉर्टेंस देना चाहिए, क्योंकि short term risk free rate are highly volatile and keeps on changing. Short term risk free rates are highly volatile and keeps on changing. Fine. So long term risk free rate को हमें ज्यादा इंपॉर्टेंस देना चाहिए। Concept of degree of elimination of unsystematic risk. कभी-कभी क्या होता है कि अनसिस्टमेटिक रिस्क का डिग्री ऑफ एलिमिनेशन क्वेश्चन में दिया रहता है। अनसिस्टमेटिक रिस्क मतलब residual risk, lockouts, strike and all. So आप एक चीज ध्यान रखिएगा, अगर क्वेश्चन में ये लिखा हुआ है कि degree of elimination of unsystematic risk is complete, अगर अनसिस्टमेटिक रिस्क पूरा एलिमिनेट हो चुका है, अनसिस्टमेटिक रिस्क को तो हम कम कर सकते हैं ना। अगर क्वेश्चन में ये लिखा हुआ है कि अनसिस्टमेटिक रिस्क की एलिमिनेशन कंप्लीट है तो हमें क्या इक्वेशन यूज करना चाहिए, और अगर पार्शियल है तो हमें क्या इक्वेशन यूज करना चाहिए। क्वेश्चन समझ में आ गया? अगर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि भैया मेरे जो अनसिस्टमेटिक रिस्क है वो कंप्लीट एलिमिनेशन हो चुका है, उसकी एलिमिनेशन कंप्लीट है, तो हमें क्या इक्वेशन यूज करना चाहिए, और कहता है कि अभी पार्शियल है तो क्या इक्वेशन यूज करना चाहिए। तो सुन लीजिए अच्छे से, अगर कंप्लीट बोल रहा है, अगर बोल रहा है कि कंप्लीट है तो हमें capital market line equation use करना चाहिए, और अगर कह रहा पार्शियल है तो हमें security market line equation use करना चाहिए। ठीक है, बाकी सारा लॉजिक वगैरह आपको बता दिया गया क्लास में। आप एग्जाम के लिए बस इतना ही ध्यान रखिएगा कि अगर degree of elimination of unsystematic risk अगर क्वेश्चन कहता है कंप्लीट है तो आप capital market line equation use करिए, और कहता है पार्शियल है तो आप सीएपीएम इक्वेशन जो कि सिक्योरिटी मार्केट लाइन इक्वेशन है उसे यूज कीजिए और आपको ये इक्वेशन आता है R F plus R M minus R F, R F plus R M minus R F, ये तो कॉमन है दोनों में, और standard deviation of security upon standard deviation of market, beta of security. Fine, कोई दिक्कत नहीं है। सिक्योरिटी मार्केट लाइन आपको अलग से करा दिया गया है, कैपिटल मार्केट लाइन इक्वेशन आपको अलग से बता दिया गया है। फाइन सर, चले आगे, चलिए सर कॉन्सेप्ट नंबर नेक्स्ट। अगर क्वेश्चन में आपको कहता है मार्केट एटीट्यूड टुवर्ड्स रिस्क निकालिए, अगर क्वेश्चन में कहता है मार्केट एटीट्यूड टुवर्ड्स रिस्क निकालिए, मार्केट, एक तो मार्केट वर्ड ध्यान रखेंगे, या आपको कहता है मार्केट का risk return trade off, market का रिस्क रिटर्न ट्रेड ऑफ या मार्केट एटीट्यूड टुवर्ड्स रिस्क, तो इसका क्या इक्वेशन बनेगा, R M minus R F upon standard deviation of market. इसका क्या मतलब हुआ, हर एक यूनिट ऑफ मार्केट रिस्क में मार्केट मुझे कितना रिटर्न दे रहा है, हर एक यूनिट ऑफ मार्केट रिस्क में मार्केट मुझे कितना रिटर्न दे रहा है, ये हुआ मार्केट एटीट्यूड टुवर्ड्स रिस्क या market risk return trade off. Definitely higher the better, जितना ज्यादा होगा उतना अच्छा। न्यूमरेटर में क्या है, न्यूमरेटर में आपका रिटर्न का फिगर दिया हुआ है, excess return of market per unit of market risk. So अगर क्वेश्चन कहता है मार्केट एटीट्यूड टुवर्ड्स रिस्क या market risk return trade off, तो क्या होगा, R M minus R F upon standard deviation of market, R M minus R F upon standard deviation of market. Fine sir. How to select best manager, how to select best manager, manager who will give the highest excess return will be considered best. Simple सा फंडा है, जो मैनेजर मुझे सबसे ज्यादा रिटर्न देगा उसी को मैं बेस्ट मानूँगा। कैसे निकलता है excess return, actual return minus fair return upon fair return into hundred. फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो मैनेजर मुझे हाईएस्ट एक्सेस रिटर्न देगा उसे मैं बेस्ट मानूँगा। और कैसे निकलता है एक्सेस रिटर्न, यहां पर actual return minus fair return upon fair return, no problem at all. Fair return मतलब क्या होता है, सीएपीएम रिटर्न। फेयर रिटर्न मतलब क्या होता है, सीएपीएम रिटर्न। तो जो भी मैनेजर मुझे सबसे अच्छा रिटर्न देगा उसे मैं अच्छा मानूँगा। एक्सेस रिटर्न कैसे निकलेगा, actual minus fair upon fair. Actual return will be given in the question, fair return means CAPM return. Fine sir. Coefficient of determination, coefficient of determination मतलब होता है आर स्क्वायर। मैंने पहले बता दिया है, कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन को स्क्वायर कर देंगे तो आएगा coefficient of determination. No problem at all, इसके बारे में ऑलरेडी हमने चर्चा कर ली है। R square, fine sir.
SD of portfolio when portfolio is fully diversified, जब portfolio पूरा डाइवर्सिफाई हो गया है, मतलब portfolio में कोई भी अब रिस्क कम नहीं हो सकता, हमने जितना रिस्क था हमने सारा कम कर दिया है, तो इसका मतलब कम क्या हो सकता था, अनसिस्टमेटिक रिस्क कम हो सकता है। फाइन, मतलब हमने सारा अनसिस्टमेटिक रिस्क गायब कर दिया है। तो उसका एक और इक्वेशन होता है एचडी ऑफ portfolio. अगर आपको एचडी ऑफ portfolio निकालने बोलता है तो एचडी ऑफ portfolio होगा beta P square into standard deviation market square, मतलब सिस्टमेटिक रिस्क ओनली, मतलब अनसिस्टमेटिक रिस्क रहेगा ही नहीं। अगर क्वेश्चन में ये वर्ड यूज होता है when portfolio is fully diversified, इसका मतलब कोई अनसिस्टमेटिक रिस्क नहीं है, इसका मतलब सिर्फ सिस्टमेटिक रिस्क है। और सिस्टमेटिक रिस्क क्या होता है, अभी अभी मैंने आपको बताया, beta P square into standard deviation market square, SD of portfolio is equals to beta P square into standard deviation market का square. Fine sir, no problem at all. कभी-कभी PORTFOLIO MANAGEMENT में पूरे कॉन्सेप्ट्स भी लग जाते हैं, मतलब sometimes question may not focus on one और two concept but number of concept may be link to a single question. So definitely आपने बहुत सारे क्वेश्चंस किए होंगे। अगर आप एक क्वेश्चन ट्राई करना चाहते हो तो जरूर आप अपने होमवर्क में ट्राई करिएगा और मुझे उसका आंसर दीजिएगा, या अगर आपके पास टाइम है, आप आराम से बैठे हुए हैं, आपके पास टाइम है पूरा, तो आपको मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूं, आप डेफिनेटली ट्राई करने की कोशिश कीजिएगा। इसमें सारे कॉन्सेप्ट इंक्लूड हैं। अगर आपने ये क्वेश्चन कर लिया तो इसका मतलब आप PORTFOLIO MANAGEMENT में चैंपियन हो गए। आइए वो क्वेश्चन मैं शो करता हूं। क्वेश्चन आपके सामने है, आप देख सकते हैं क्वेश्चन, आप इसको का इमेज ले सकते हैं। आप डेफिनेटली इसको जरूर सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन है, तो इसका हो सके तो मैं इसका सॉल्यूशन भी आपको दे दूंगा, या आपने ये क्वेश्चन जरूर किया होगा। आप डेफिनेटली इसको ट्राई कीजिए और इसका जरूर आंसर देने की कोशिश कीजिए ताकि हम लोग चेक करके बता सके कि आप सही हैं कि नहीं हैं। और अगर आपने मेरे क्लास को किया है तो आपने ये क्वेश्चन जरूर क्लास में सॉल्व किया होगा, आप क्लास के सॉल्यूशन के ही आंसर से टैली कर सकते हैं अपना सॉल्यूशन। फाइन सर, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आपका पूरा क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व है, ठीक है। आप कभी भी आपको टाइम मिले तो आप इसमें चेक कर लीजिएगा।
फाइन सर, आगे बढ़ते हैं, बढ़िए sir. What is tracking error? Tracking error क्या होता है? कभी-कभी हमारा एक बेंचमार्क होता है, मान लीजिए मैंने निफ्टी को अपना एक बेंचमार्क माना है कि निफ्टी जो रिटर्न देगा वही मैं रिटर्न दूँगा, लेकिन कभी-कभी क्या होता है वो रिटर्न वैसा नहीं मिलता है, कभी या तो कम मिलता है तो ज्यादा भी मिल जाता है। हमें निफ्टी के जैसा अपना रिटर्न चाहिए। तो ट्रैकिंग एरर क्या बताता है? ट्रैकिंग एरर यह बताता है कि आपने कितना परसेंट वेरिएट किया, कितना डेविएट किया, कितना आपका एरर रहा निफ्टी के रिटर्न से। मतलब निफ्टी और मेरा रिटर्न सही नहीं है, इसका कितना परसेंटेज वेरिएशन है, कितना परसेंटेज एरर है। तो इसका इक्वेशन होता है D minus D bar summation upon n minus one under root standard deviation, where D is difference between portfolio return and benchmark return. D is difference between portfolio return and benchmark return. तो ऐसा करते मैं एक क्वेश्चन आपको पुट अप करता हूं, आप ट्रैकिंग एरर निकालने की कोशिश कीजिए। ये आपके सामने क्वेश्चन है, मैं आपको वीडियो पॉज कीजिए और ट्रैकिंग एरर निकालने की कोशिश कीजिए। ट्रैकिंग एरर क्या है? Difference minus difference bar divided by n minus one under root. ठीक है, जो यहां पर आपको जिस तरह से दिखाया गया था आप देख सकते हैं। सो फटाफट आप इसका आंसर निकालेंगे। वही स्टैंडर्ड डेविएशन की तरह d minus D bar upon n minus one. Video pause कीजिए और आंसर निकालें। तो देखते हैं किसका आंसर सही है। सबसे पहले तो आप डिफरेंस ले लीजिए, दोनों के बीच में जो डिफरेंस था वो ले लीजिए, फिर वही सारी कहानी है। फिर एवरेज आप ले लीजिए, एवरेज डिफरेंस आपने निकाल दिया यहाँ पर, d minus D, D minus D square, deviation square आपने कर दिया, डेविएशन स्क्वायर को आपने divide by n minus one कर दिया, अंडर रूट कर दिया, तो आपका ट्रैकिंग एरर आ गया 2.79%। ट्रैकिंग एरर आ गया 2.79%। Very simple, no problem at all. Hopefully सबका आंसर यहाँ पे सही होगा। वही स्टैंडर्ड डेविएशन का ही फॉर्मूला है, बस यहाँ डिफरेंस जो है उसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल रहे हैं, डिफरेंस का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल रहे हैं कि पता करने की कोशिश कर रहे हैं कितना परसेंट मेरा डिविएट किया है। Fine sir. Concept of joint probability. Joint probability means product of two probabilities. दो प्रोबेबिलिटीज के प्रोडक्ट को ज्वाइंट प्रोबेबिलिटी कहते हैं। Sum of the joint probability will always be equals to 1। Joint probability के टोटल हमेशा 1 होगा। दो प्रोडक्ट, दो प्रोबेबिलिटी की प्रोडक्ट को ज्वाइंट प्रोबेबिलिटी कहा जाता है। सिंपल सा फंडा है ज्वाइंट प्रोबेबिलिटी का।
Fine sir. Risk and return when prices are given. जब प्राइस दिया रहता है तो मैंने आपको पहले बताया था, पहले मुझे उसे रिटर्न के फिगर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो रिटर्न के फिगर में कन्वर्ट करने का तरीका क्या है? P1 minus P zero plus D one upon P zero, P one minus P zero plus D one upon P zero, और उसके बाद आप रिस्क और रिटर्न निकालिए। जैसे आप निकालते हैं, इतने सारे क्वेश्चन हमने किए हैं, स्टार्टिंग के क्वेश्चंस मैंने आपको खुद करवाए हैं। क्वेश्चन वन ए और टू ए जो क्वेश्चन जो स्टार्टिंग में थे पास्ट डाटा और प्रोबेबिलिटी के, वो क्वेश्चन आप करेंगे तो आपको यहाँ पर भी बहुत ही ज्यादा आसान लगेगा। प्राइजेस को पहले रिटर्न में बदलिए एंड then फिर आप रिस्क और रिटर्न का जो फॉर्मुलेस हैं, जो भी मैंने आपको क्लास में बताया अभी तक, आप उसे लगाइएगा। ठीक है sir. Calculation of A and B and B and A are same. इसका मतलब क्या है कि अगर मैं कहता हूं covariance of A and B, तो इस, और अगर मैं कहता हूं covariance of B and A, तो दोनों सेम है। अगर मैं कहता हूं summation D A into D B upon N या कहता हूं summation D B into D A upon N, ये सेम है। अगर मैं कहता हूं आर ए और बी और कहता हूं आर बी और ए, तो ये भी सेम है। अगर मैं कहता हूं कोवेरियंस ए और बी या कोवेरियंस बी और ए, ये भी सेम है। Standard A into standard B या standard B into standard A, ये भी सेम है। स्टैंडर्ड ए प्लस बी या स्टैंडर्ड बी प्लस ए, ये भी सेम है। मतलब कहने का मतलब ये है कि ये सब मल्टीप्लाई हो रहे हैं और टोटल हो रहे हैं तो सेम ही होगा। आर ए और बी या आर बी और ए, ये भी सेम है। तो कहने का क्या मतलब है सर? कहने का मतलब ये है कि अगर हम दो सिक्योरिटी के बीच में कोई भी कैलकुलेशन कर रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है, चाहे आप ए बी के करिए या बी का ए से करिए, दोनों से आंसर सेम आएगा। आप चाहे तो क्रॉस चेक कर सकते हैं, फॉर्मूले से ही पता चल चुका होगा। ये प्लस है तो यहां इसको लिखे या यहां इसको लिखे, बात बराबर है। ये भी प्लस है तो यहां इसको लिखे या यहां इसको लिखे, बात बराबर। ये मल्टीप्लाई है, कौन सा कहां लिखेंगे, बात बराबर है, सब कुछ सेम ही आना है। तो हमेशा ध्यान रखेंगे ये चीज कि भैया कोवेरियंस ए और बी और कोवेरियंस बी और ए एक है, इसी तरह से आर, इसी तरह से रिस्क, इसी तरह से रिटर्न, सब सेम होंगे, इसका आपको ध्यान रखना है। Fine sir, no problem at all. So बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हमने कर लिए, अब आपके ऊपर है कि आप कितना इसको रिकॉल कर सकते हैं, इस पूरे कॉन्सेप्ट को कितना आप रिकॉल कर सकते हैं। जितना आप राइट करेंगे इन सब चीजों को उतना अच्छा रहेगा। अगर आपने बीच-बीच में क्वेश्चंस को पार्टिसिपेट भी किया, आपने क्वेश्चंस खुद किया और क्रॉस चेक किया, तो उससे बेहतर तो कुछ हो ही नहीं सकता। I hope आपने इस क्लास को ऑप्टिमम यूज किया होगा। I hope आपको इस क्लास को करने के बाद एक एग्जाम का जो फियर होता है वो हट चुका होगा। एग्जाम से पहले जरूर इस वीडियो को देख के जाइए ताकि आपका एक कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी और नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाए और एग्जाम के क्वेश्चंस आपसे फटाफट हो जाए, कोई भी आपको दिक्कत ना आए।
आपके फीडबैक का हमेशा इंतजार रहेगा, मैं डेफिनेटली वेट करूंगा। और जो ये हमने सीरीज शुरू किया है डेफिनेटली ये बहुत स्टूडेंट्स के लिए गेम चेंजर साबित होगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स एसएफएम बहुत पहले ले लेते हैं और लास्ट मोमेंट में आकर उनको एक रिवीजन चाहिए होता है। मेरे ख्याल से ये रिवीजन बेस्ट रिवीजन है। बाकी तो और जितना एलोबोरेट करेंगे उतना ज़्यादा टाइम लगेगा, फिर धीरे-धीरे करके फिर वो रेगुलर बैच बन जाएगा, वो तो आप ऑलरेडी कर ही चुके हैं। तो कोशिश करिएगा कि जितना मैंने कराया एटलीस्ट उतना आप रिकॉल कर पाएँ और लास्ट मोमेंट में आपको ये किस कितना फायदा लगा इस रिवीजन का जरूर बताइएगा। मैं आपके फीडबैक का हमेशा इंतजार करूंगा। फाइन सर, बाकी और भी रिविजनरी वीडियोस आने वाले हैं, डेफिनेटली आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी आपको ये इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आए एग्जाम से रिलेटेड तो आप सबसे पहले आपको ये पता चल जाए, ताकि एग्जाम के टाइम ऐसा ना हो कि कोई इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिस हो गया है और आप अनअवेयर होकर एग्जाम में बैठे और आप डेफिनेटली बाद में आपको लगा कि नहीं शायद अगर मैं इस रिवीजन क्लास को कर लेता तो मैं और अच्छा स्कोर कर सकता था। फाइन सर, जाते जाते इतना ही कहूंगा कि पतझड़ हुए बिना पेड़ों में नए पत्ते नहीं आते और कठिनाइयां और संघर्ष सहे बिना अच्छे दिन नहीं आते, अच्छे दिन नहीं आते। मुझे मालूम है कि आप लोग बहुत पेन से गुजर रहे हैं, बहुत संघर्ष कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आप लोग प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं, लेकिन याद रखिएगा कि जितना कठिन संघर्ष होगा जीत उतनी ही शानदार होगी, जीत उतनी ही शानदार होगी। आपके सफलता की कामना करते हुए मैं आदित्य जैन आज की क्लास यहीं ऑफ करता हूं। Thank you so much. दो मिनट है आपके पास? पता है दो मिनट में जिंदगी नहीं बदलती, पर दो मिनट में लिया हुआ फैसला आपकी जिंदगी जरूर बदल सकता है। और जब सवाल 100% मार्क्स विथ टारगेट करोड़ प्लस सैलरी इन फाइनेंस हो तो दो मिनट देना तो बिल्कुल बनता है। जिस तरह से बिना पेट्रोल के कार नहीं चल सकती, उसी तरह से बिना फाइनेंस के कंपनी का चलना नामुमकिन है। एक अच्छी फाइनेंशियल मैनेजमेंट हो तो कंपनी फर्श से अर्श तक पहुंच जाती है, और अगर फाइनेंशियल मैनेजमेंट बुरी निकली तो कंपनी अर्श से फर्श तक आ जाती है। तो हो जाइए तैयार आप भी उन लाखों स्टूडेंट में से जिन्होंने वर्ल्ड के one of the toughest course CA में 100% मार्क्स सिक्योर किया इन सीए फाइनल एसएफएम। जहां स्टूडेंट्स को सीए पास होने की फिक्र होती है, वहीं हमारे स्टूडेंट्स कई बार ऑल इंडिया रैंक 1 लेकर आए। जहां स्टूडेंट्स को आर्टिकलशिप में 50,000 per month stipend with Saturday Sunday off मिलता है इन इन्वेस्टमेंट बैंकिंग फर्म। जहां सीए क्लियर करने के बाद हमारे स्टूडेंट्स वर्ल्ड की one of the best companies में रिक्रूट किए जाते हैं।
हमारे स्टूडेंट्स को यह पता होता है how to trade in stock market, how to attend annual general meeting, voting power का कैसे यूज किया जाए, डिविडेंड कैसे रिसीव होता है और निफ्टी और सेंसेक्स किस तरह से फ्लैक्चुएट करता है, प्राइस क्यों अप एंड डाउन होते हैं, इन सारे नॉलेज हमारे स्टूडेंट्स को होती है। तो ये सब जानने और समझने के लिए आप भी उन लाखों स्टूडेंट्स में हो जाइए शामिल। With most extensive path breaking coverage of more than 1000 concepts, with live stock market practical knowledge, with 0% doubt aim. तो अगर आपको फाइनेंस से प्यार है और स्टॉक मार्केट आपका पैशन है तो ये सुनहरा मौका हाथ से जाने मत दीजिए। मैं आदित्य जैन अपने 15 साल के टीचिंग एक्सपीरियंस के साथ आपको पढ़ाने आ रहा हूं with motto of learn more earn more. The more you learn the more you earn. तो याद रखिएगा, वक्त सबका आता है, कोई बिखर जाता है, कोई निखर जाता है। आज पसीना नहीं बहाया तो कल आंसू बहाने पड़ेंगे। Make the rest of your life best of your life. जितना कठिन संघर्ष होगा, जीत उतनी ही शानदार होगी। तो आपके इस वैल्यूएबल समय के लिए thank you so much. याद रखिएगा, सफलता एक दिन में नहीं मिलती, मगर ठान लो तो एक दिन जरूर मिलती है। तो आदित्य जैन डॉट कॉम में जाइए और वहां से अपने फाइनेंस करियर की शुरुआत कीजिए। Wish you all the best. Thank you so much.
Best faculty of SFM Aditya Jain sir.
Aditya Jain.
Aditya Jain sir.
Sir is best.
Aditya Jain.
Aditya Jain sir.
Aditya Jain.
Aditya Jain sir.
Aditya Jain sir.
Aditya Jain sir.
Aditya Jain.
Your classes are really very awesome.
He is the best teacher.
और टेक्निक्स तो सर की ऑसम है।
सर कॉन्सेप्ट वाइज बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, मतलब अगर उनकी एक दिन की क्लास भी मिस हो जाए तो you guys won't have to remember everything. वो कॉन्सेप्ट इतने अच्छे से लिखवाते हैं कि, अ, आपको मतलब कॉन्सेप्ट रीड करके ही सब कुछ समझ में आ जाएगा।
And in the last, India's number one faculty is CA, CS, CMA is Aditya Jain.
Sir.
Concept wise sir की एकदम फुल क्लैरिटी है, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी सर शेयर करते हैं, फुल नॉलेज मिलेगी स्टॉक मार्केट भी की, और रिवीजन के टाइम पर बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती, एक एक चीज मतलब डेरिवेशन, लॉजिक सब कुछ लिखवाते हैं।
पर सबसे पहले अपने गोल को पाना है और हाँ, यहाँ सभी को 100 में 100 लाना है।
His unique teaching style.
सबसे ज़्यादा अच्छी बात मुझे, अ, सर की ये लगती है कि हमें हर चीज़, हर क्वेश्चन में एक नया कॉन्सेप्ट सीखने को मिलता है।
I took classes from C. Aditya Jain sir and, uh, it was so far my best decision of my life. सब कुछ प्रैक्टिकल कराया सर ने, ट्रेडिंग से लेके हर एक एक चीज़, हर एक एक कॉन्सेप्ट प्रैक्टिकली लिंक करा के बताया, ये नहीं कि बुकिश लैंग्वेज कुछ पढ़ाई हो।
और एसएफएम में आप गेस करिए इनके कितने मार्क्स होंगे। डेफिनेटली हम क्लास में तो बोलते हैं 90 प्लस का हम टारगेट देते हैं, बच्चों के 95 भी आए हुए हैं, 99 भी आए हुए हैं, 98 भी आए हुए हैं। And Aditya Mittal scored 100 out of 100 in SFM. Give a big clap for him.